Og Mandino, the greatest salesman in the world के बेस्ट सेलिंग लेखक, Duniya Ka Sabse Mahan chamtkar. करोड़ों लोगों ने ऑग मेंडिनो के classic the greatest salesman in the world की प्रशंसा की है। मेंडिनो की इस नई पुस्तक में ईश्वर का संदेश है, आपके नाम। कहानी आसान परंतु दमदार है। यह आपके विचारों और कार्यों को प्रभावित करेगी, शुरू से आखिरी तक आपके दिल को छू लेगी और लंबे समय तक आपको याद रहेगी। आप कभी नहीं भूलेंगे। चार आसान नियमों को जो आपको बताएँगे कि आप अपने जीवन में किस तरह चमत्कार कर सकते हैं। कांच के जेरेनियम को जो आपका दिल तोड़ देगा। कूड़े घर में बने पार्किंग स्थल को जहाँ मेंडिनो का जीवन और आपका जीवन दोबारा शुरू होता है। उस रैग पिकर को जो इंसानों को तब तक बचाता है जब तक उन्होंने बचने की उम्मीद छोड़ दी है। इस रहस्य को कि आप अपना खोया हुआ आत्मगौरव को हासिल कर सकते हैं। Duniya Ka Sabse Mahan chamtkar. ऑग मेंडिनो आज दुनिया में सबसे अधिक पढ़े जाने वाले प्रेरणादायक और सेल्फ हेल्प लेखकों में से एक हैं। उनकी चौदह पुस्तकों की अट्ठारह भाषाओं में ढाई करोड़ से अधिक प्रतियाँ बिक चुकी हैं। हजारों लोगों ने ऑग मेंडिनो को इस बात का श्रेय दिया है कि उन्होंने अपने जादुई शब्दों से उनके जीवन में चमत्कार कर दिया और उनकी जिंदगी बदल गई। नॉर्मन विंसेंट पील ने कहा है, एक पुस्तक जो हर पढ़ने वाले के दिल और दिमाग को बुलंदियों तक ले जाएगी। Duniya Ka Sabse Mahan chamtkar. महान प्रेरणादायक लेखक आपको अपनी महानतम कहानी सुनाते हैं, एक अद्भुत कहानी जो आपको बांधे रखती है। यह आपको सुख और सफलता के रोमांचक नए रहस्य बताती है। Duniya Ka Sabse Mahan chamtkar. लेसन वन। पहली बार मैंने उसे कब देखा? जब वो कबूतरों को दाना डाल रहा था। वैसे देखा जाए तो परोपकार के इस साधारण से काम में कुछ भी असाधारण नहीं था। बहुत से बूढ़े लोग सैन फ्रांसिस्को के घाट पर या बॉस्टन में कॉमन में या टाइम स्क्वायर के फुटपाथ पर और हर शहर के दर्शनीय स्थानों पर कबूतरों को दाना डाला करते हैं। परंतु यह बूढ़ा आदमी ऐसा उस समय कर रहा था जबकि बर्फ का तूफान कहर ढा रहा था। अपनी कार के रेडियो पर मैंने मौसम विभाग की यह रिपोर्ट सुनी कि शिकागो और उसके आसपास के इलाकों में रिकॉर्ड तोड़ 26 इंच बर्फ गिर चुकी है। मैंने उसे पहली बार तब देखा जब मैं अपनी कार के डगमगाते हुए पिछले पहिए के साथ पार्किंग स्थल की तरफ जाने की कोशिश कर रहा था, जो मेरे ऑफिस के पिछवाड़े में था। वह तूफानी बर्फ में ऐसे खड़ा हुआ था जैसे उसे खबर ही ना हो। वह बड़ी तन्मयता के साथ अपने भूरे थैले में से ब्रेड के टुकड़े निकालकर चिड़ियों के झुंड के सामने डाल रहा था। चिड़ियों का झुंड उसके घुटनों तक के फौजी ओवरकोट के चारों तरफ मंडरा रहा था।
मैंने उसे आवाज़ करते विंडशील्ड वाइपर्स के बीच से देखा, जब मैंने अपनी ठुड्डी को स्टीयरिंग व्हील पर टिका लिया। मैं उस समय अपनी कार का दरवाज़ा खोलने की हिम्मत जुटा रहा था, क्योंकि बाहर बर्फ़ का जोरदार तूफ़ान था। पार्किंग का गेट खोलने के लिए मुझे नीचे उतरना ही था। उस बूढ़े आदमी को देखकर मुझे सेंट फ्रांसिस की मूर्तियाँ याद आ गई, जो अक्सर दुकानों में रखी रहती है। बर्फ़ उसके कंधों तक के बालों को पूरी तरह ढक चुकी थी और उसकी दाढ़ी में भी घुस चुकी थी। उसकी भौहों में भी बर्फ़ के टुकड़े फंसे हुए थे, जिसकी वजह से उसके सांवले नैन नक्श को और भी उभर रहे थे। उसके गले के चारों तरफ़ एक चमड़े की रस्सी थी और इससे लटकता हुआ एक लकड़ी का क्रॉस था। जब वो चिड़ियों को दाना डालता था तो उसका क्रॉस इधर से उधर झूलता था। उसकी बाईं कलाई में एक कपड़े की रस्सी बंधी थी, जिसका दूसरा छोर उसके बूढ़े कुत्ते के गले में बंधा था। बर्फ़ कल दोपहर से गिर रही थी। जब मैंने बूढ़े आदमी को देखा तो उसके चेहरे पर मुस्कान खिल गई और वह चिड़ियों से बातें करने लगा। मैंने मौन सहानुभूति से अपना सिर हिलाया और दरवाजे के हैंडल की तरफ़ अपना हाथ बढ़ाया। घर से ऑफ़िस तक की 26 मील लंबी यात्रा में मुझे तीन घंटे लग गए थे। मेरी कार का आधा पेट्रोल खाली हो गया था और मेरा धैर्य तो पूरी तरह चूक गया था। मेरी वफादार 240 जेड कार ने एक टूटी फूटी सड़क पर अनगिनत रुके हुए ट्रकों और कारों को पार करते हुए आखिरकार मुझे विंथ्रॉप स्ट्रीट तक पहुँचा ही दिया। यह पागलपन ही था कि मैं ऐसी सुबह को भी अपने काम पर जाने की कोशिश करूँ, परंतु पिछले तीन सप्ताह से मैं अमेरिका का टूर कर रहा था और अपनी पुस्तक the greatest salesman in the world को प्रमोट कर रहा था। इसके अलावा मैंने रेडियो और टेलीविज़न के उनचास कार्यक्रमों में तथा दो दर्जन अखबार वालों को दिए इंटरव्यू में लोगों को बताया था कि लगन सफलता के सबसे महत्वपूर्ण रहस्यों में से एक है। इसी वजह से मैंने ठान लिया था कि मैं प्रकृति के क्रोध के सामने भी हार नहीं मानूँगा। यही नहीं, आने वाले शुक्रवार को बोर्ड ऑफ़ डायरेक्टर्स की मीटिंग भी थी। सक्सेस अनलिमिटेड मैगजीन के प्रेसिडेंट होने के नाते मुझे इस सोमवार और इस सप्ताह के हर अपने पिछले साल का लेखा जोखा तैयार करना था और हर डिपार्टमेंट के प्रमुख के साथ मिलकर अगले साल के प्रोजेक्शन तैयार करने थे। मैं तैयार रहना चाहता था, जैसे कि मेरी आदत थी, ताकि जब मैं बोर्ड रूम की लंबी टेबल पर बैठा हूँ तो कोई भी अप्रत्याशित सवाल मुझे परेशानी में न डाल सके। पार्किंग स्थल एक उजड़ी हुई जगह पर था और इसका हुलिया हर 24 घंटे में दो बार बदलता था। शाम और रात को यहाँ पर ऐसी गाड़ियाँ आती थी जिन्हें कोई भी समझदार सेकेंड हैंड कार डीलर तत्काल बेच देता।
इन कारों के मालिक स्थानीय अपार्टमेंट में रहते थे और उनके पास इस सकरी सड़क पर पार्किंग की कोई दूसरी जगह नहीं थी। हर सुबह यह सभी कारें एक साथ बाहर निकलती और स्थानीय और आसपास की फैक्ट्रियों की तरफ़ चल पड़ती थी। उनकी जगह पर मर्सिडीज, कैडिलैक, कॉर्वेट्स और बीएमडब्ल्यू जैसी शानदार कारें आ जाती थी, जिनमें वकील, डॉक्टर और लॉयल यूनिवर्सिटी के विद्यार्थी इस शहर में अपने बिज़नेस के लिए आते थे। सच कहा जाए तो यह पार्किंग स्थल एक बदनुमा दाग था, जो उस इलाके में रहने वाले हर नागरिक के मुँह पर तमाचे की तरह था। मैं पिछले कई सालों से वहाँ अपनी गाड़ी पार्क कर रहा था, परंतु मैंने कभी नहीं देखा कि किसी पड़ोसी ने यहाँ का कचरा साफ़ करने की पहल की हो। यहाँ पर पड़े रद्दी अखबार, टीन के डिब्बे और खाली शराब की बोतलों के ढेर सारी बीमारी के छोटे पहाड़ों की तरह बढ़ रहे थे। सिर्फ़ एक वजह से यह पार्किंग स्थल काम का था, इसलिए क्योंकि इसके आसपास दस ब्लॉक दूर तक दूसरा कोई सार्वजनिक पार्किंग स्थल नहीं था। परंतु आज यह उतना बुरा नहीं लग रहा था। आज पार्किंग स्थल के सारे पाप तीन फुट बर्फ़ के नीचे दफन हो गए थे और इसे देखकर मुझे कैलिफ़ोर्निया का पैसिफिक ग्रोव बीच याद आ गया, जहाँ कल तक जो कारें कहलाती थी, आज वे बर्फीले टापुओं की तरह दिख रही थी। ज़ाहिर था आज इस इलाके का कोई भी आदमी नौकरी करने के लिए नहीं गया था। शायद वे यहाँ आए होंगे और उन्होंने अपनी दफन हुई कारों को देखा होगा और इसके बाद या तो वे बस से अपने काम पर गए होंगे या फिर वे वापस बिस्तर में घुस गए होंगे। पार्किंग स्थल का प्रवेश द्वार दो खंभों के बीच था, जो एक दूसरे से नौ फुट की दूरी पर थे। द्वार पर एक बड़ा सा लोहे का बार गेट रखा हुआ था। पार्किंग स्थल पर जाकर अपनी कार पार्क करने के लिए आपको इस गेट को उठाना होता था और इस गेट को उठाने के लिए आपको सफ़ेद धातु के बक्से में दो क्वार्टर के सिक्के डालने पड़ते थे। सिक्कों के अंदर पहुँचते ही गेट अपने आप उठ जाता था और आप अंदर दाखिल हो जाते थे। फिर कार के पहिए के गुजरते समय किसी तरह का यांत्रिक संदेश मशीन तक पहुँचता था और गेट अपने आप बंद हो जाता था। पार्किंग स्थल से निकलते समय भी आपको दो और क्वार्टर की ज़रूरत पड़ती थी। यदि आप रोज चार क्वार्टर डालने के झंझट से बचना चाहते थे तो आपको 20 डॉलर प्रति माह पर एक विशेष चाबी मिल जाती थी। इस चाबी को एक पीले बक्से में डाल, डाल लगाते ही गेट खुल जाता था। कबूतरों को दाना खिलाने वाले वृद्ध आदमी की तरफ़ से ध्यान हटाने के बाद मैंने ग्लव कंपार्टमेंट से अपनी गेट की निकाली। बर्फ़ मेरी कार के दरवाजे के निचले हिस्से से ऊपर तक आ चुकी थी, इसलिए मैंने जमी हुई बर्फ़ को धक्का दिया और अनमने ढंग से बाहर निकला। तत्काल मुझे इस बात का एहसास हो गया कि मैं मूर्ख था, क्योंकि ऐसे बुरे मौसम में भी मैंने लो कट वाले खुले जूते पहने थे।
बूढ़े आदमी ने दाना खिलाने के काम को थोड़ी देर रोककर मेरी तरफ़ देखा और फिर हाथ हिला दिया। कुत्ता भी एक बार भौंका और फिर अपने मालिक के समझ में न आने वाले शब्दों को सुनकर खामोश हो गया। मैंने उसकी तरफ़ सिर हिलाया और एक थके हुई मुस्कुराहट दी। बर्फ़ गिरने के शोर में मेरी गुड मॉर्निंग अजीब सी लग रही थी। बदले में मैंने जो आवाज़ सुनी, वह अब तक की मेरी सुनी हुई सबसे गहरी और दमदार आवाज़ थी। ऐसा लग रहा था जैसे वह आवाज़ आसपास की इमारतों से गूंज कर वापस लौट रही हो। एक बार जब Danny Thomas radio commentator Paul Harvey से मिले तो डैनी ने कहा था, आपको ईश्वर की तरह होना ही चाहिए, क्योंकि आपकी आवाज़ ईश्वर जैसी लगती है। इस आवाज़ को सुनकर मुझे अपने मित्र पॉल की आवाज़ कोरस में गाने वाले किसी बच्चे की आवाज़ की तरह लगी। इस सुंदर दिन में मैं आपका अभिवादन करता हूँ। उसके शब्दों को काटने की न तो मुझमें शक्ति थी, न ही इच्छा। मैंने पीले बक्से में अपनी चाबी घुमाई, जब तक कि मशीन चालू नहीं हो गई। इसके बाद मैं आधा सोता और आधा जागता हुआ अपनी कार की तरफ़ बढ़ा। मेरे पीछे मैंने सुना कि हज़ारों सुबह की तरह गेट के खुलने की आवाज़ आ रही थी, ताकि मेरी कार अंदर दाखिल हो सके। परंतु जब मैं अपनी कार में बैठा और गियर बदलकर पार्किंग स्थल में जमी गहरी बर्फ़ में गाड़ी अंदर ले जाने की कोशिश की तो गेट तेज आवाज़ के साथ वापस बंद हो चुका था। मैंने कुंठा के साथ आह भरी, अपनी कार को फिर पीछे किया और कार का दरवाज़ा एक बार फिर खोलकर ठंडी बर्फ़ में एक बार फिर पीले बक्से की तरफ़ गया और अपनी चाबी को फिर से घुमाया। गेट एक बार फिर उठा, परंतु आधा उठकर ही वह फिर से गिर गया। अधीर होकर मैंने एक बार फिर चाबी घुमाई, इतनी तेज़ी से कि वह लगभग टूट ही गई, परंतु फिर वही हुआ। ऐसा लग रहा था जैसे बर्फ़ गिरने की नमी से कोई वायर शॉर्ट हो गया था। अब मैं अपनी कार को पार्किंग स्थल तक नहीं ले जा सकता था, और अगर मैं इसे सड़क पर ही खड़ी रहने देता तो यह तय था कि ट्रैफ़िक पुलिस वाले इसे उठाकर ले जाते। मैं वहीं खड़ा रहा। मेरे घुटने तक बर्फ़ थी और मैं अपनी आँखों से बर्फ़ के टुकड़े को साफ़ करते हुए इस मूर्खतापूर्ण यात्रा के लिए खुद को कोस रहा था। इस समय मैं लगन के महत्व के बारे में अपनी लिखी और कही तमाम बातों पर शंका कर रहा था। तभी कबूतरों को दाना डालने वाला अजनबी ने मेरे आत्मदया के विचारों में बाधा डाली। मैं आपकी मदद कर सकता हूँ? इस आवाज़ में कुछ अजीब सी बात थी। इसमें सच्चे दिल से मदद का प्रस्ताव भी था और एक तरह का आदेश भी छुपा हुआ था। वह मेरे करीब आया और मैंने उसके चेहरे को गौर से देखा। उसका चेहरा दुबला था। चेहरे पर समय की रेखाएँ साफ़ झलक रही थी और उसकी आँखें बड़ी और भूरी थी। वह लगभग सात फुट लंबा होगा, क्योंकि मेरी लंबाई भी कम नहीं है। मैं मुस्कुराया और अब्राहम लिंकन की तरह दिखने वाले इस आदमी की तरफ़ देखकर अपने कंधे उचका दिए।
धन्यवाद, पर मुझे नहीं लगता कि हम कुछ कर सकते हैं। उसकी आँखों और चेहरे पर एक गर्म और नम्र मुस्कान आ गई, जैसे कि मैंने किसी इंसान के चेहरे पर आज तक नहीं देखी थी। फिर उसने जिद्दी गेट की तरफ़ इशारा करते हुए कहा, यह कठिन नहीं होगा। आप एक बार फिर से चाबी को बक्से में घुमाइए। जब गेट उठेगा तो मैं इसके नीचे पहुँच जाऊँगा। इसके बाद मैं इसे अपने हाथों से पकड़ लूँगा और तब तक पकड़े रहूँगा जब तक कि आपकी कार ना गुजर जाए। फिर मैं इसे नीचे रख दूँगा। यह गेट बहुत भारी है। उसकी हँसी पूरे पार्किंग स्थल में गूंज गई। मैं बूढ़ा ज़रूर हूँ, परंतु मुझमें अभी बहुत जान बाकी है। और वैसे भी आपकी समस्या को हल करने के लिए हमें अपनी तरफ़ से पूरी कोशिश करना चाहिए। कार्लाइल ने लिखा है कि हर महान काम पहले असंभव नज़र आता है। कार्लायल? हाँ, कार्लायल, थॉमस कार्लायल, 19वीं सदी के अंग्रेज़ी साहित्य के निबंधकार। मुझे यकीन नहीं हो रहा था। मैं बर्फीले तूफ़ान में खड़ा था। बर्फीली हवाएँ मेरे चेहरे को चीरती हुई जा रही थी। मेरे पैर बर्फ़ से धसे हुए थे और लगभग जम से गए थे। मेरा पूरा हुलिया किसी हिम पुरुष की तरह हो रहा था, जबकि सत्तर साल का लंबे बालों वाला हिप्पी मुझे अंग्रेज़ी साहित्य पर लेक्चर दे रहा था। मेरे पास दूसरा कोई चारा भी नहीं था। मैं अपने विकल्पों पर चिंतन करने का बहुत बड़ा पक्षधर हूँ, परंतु मैंने यह भी सीखा है कि कई बार और कई परिस्थितियों में आपके पास विकल्प होते ही नहीं हैं। मैंने धीमे से धन्यवाद दिया और इंतज़ार किया। बूढ़ा आदमी फेंस के पास गया और अपने कुत्ते को वहाँ पर बाँध दिया। फिर वह मेरे पास लौटा और सिर हिलाकर मुझे इशारा किया। लगभग सम्मोहित होकर मैंने उसके मौन आदेश का पालन किया और अपनी चाबी को बॉक्स में घुमाया। गेट बार आवाज़ करती हुई ऊपर की तरफ़ चल पड़ी। इसी समय बूढ़ा आदमी इसके नीचे पहुँच गया और जैसे ही गेट बार नीचे की तरफ़ आने लगी, उसने इसे कसकर पकड़ लिया। अगले कुछ मिनटों में क्या हुआ, इस बारे में मुझे ठीक से पता नहीं है। हालाँकि मैंने अक्सर याद करने की कोशिश की है। शायद मैं जल्दबाजी में किए गए हल्के नाश्ते और लंबी यात्रा की कीमत चुका रहा था। मुझे चक्कर से आ रहे थे और मेरी आँखें चकरा रही थी, जैसे किसी ने मेरे पढ़ने के चश्मे के ऊपर वैसलीन की परत लगा दी हो। हर चीज़ धुंधली नज़र आ रही थी। जब मैं अपने सामने खड़े अजनबी पर नज़रें जमाने की कोशिश कर रहा था तो मेरे शरीर में एक अजीब सा कंपन हुआ। गिरती हुई बर्फ़ के बीच से मैं उसके सीने पर झूल रहे लकड़ी के क्रॉस को देख सकता था और शायद इसी से यह भ्रम पैदा हुआ। लंबे बाल, दाढ़ी, सिर के ऊपर 45 डिग्री पर फैले हुए हाथ, गेट बार, क्रॉस बार।
अपनी सलीब को अपने ही हाथ में उठाकर गोलगाथ की तरफ़ बढ़ रहा मुजरिम। उसकी आवाज़ ने जिसमें अब जल्दबाजी की झलक थी, मेरी कल्पना की उड़ान को एक ही झटके में ज़मीन पर ला दिया। जल्दी करो, कार अंदर लो, कार अंदर लो। मैं अपनी कार में घुसा, गियर लगाए और एक्सेलरेटर पर धीमे धीमे दबाव डाला। कार के टायर घूमे और मैं धीरे धीरे अजनबी को पार करता हुआ बार के नीचे से घुसकर गेट पार कर गया। मैंने कार को आहिस्ता से एक निचली जगह पर पार किया और इग्निशन लॉक किया। मेरे हाथ काँप रहे थे। फिर मैंने हाथ बढ़ाकर अपनी अटैची उठाई, दरवाज़ा खोला और बर्फ़ में सिर के बल गिर गया। मैं उठा, अपने कपड़ों पर से बर्फ़ झाड़ी और कार को लॉक किया। मैं बूढ़े आदमी को धन्यवाद देने के लिए गेट की तरफ़ मुड़ा। पार्किंग स्थल में मेरी मदद करने वाला कहीं भी नज़र नहीं आ रहा था। लेसन टू, वो मुझे वसंत ऋतु तक दोबारा नहीं दिखा। यह शुक्रवार की बात थी, जो इतने लंबे होते हैं कि खत्म होने का नाम ही नहीं लेते। मासिक पत्रिका के प्रकाशन संबंधी मेरी समस्याएँ बढ़ रही थी। यही वजह थी कि रात की बत्तियाँ बुझ जाने के बाद जब सभी अपने अपने घर चले गए थे, मैं ऑफ़िस में अकेला और हारा हुआ बैठा था, शारीरिक रूप से भी और मानसिक रूप से भी। मैं बैठा हुआ मेज पर रखी घड़ी की टिक टिक सुन रहा था। मैं घर तक की यात्रा में मिलने वाले ट्रैफ़िक से डर रहा था। इस वक्त भी इडेंस एक्सप्रेसवे में रास्ता जाम होगा। एक बार फिर वही परेशान करने वाले सवाल मेरे दिमाग में कौंधने लगे। तुम इतनी ज़्यादा मेहनत क्यों कर रहे हो? क्या तुम्हें लगता था कि नंबर वन पर पहुँचने के बाद तुम्हारी ज़िंदगी आसान हो जाएगी? तुम इस्तीफा क्यों नहीं दे देते? पुस्तक से मिलने वाली रॉयल्टी तुम्हारी तनख्वाह से चार गुना ज़्यादा है। अब तुम क्या यह साबित करने की कोशिश कर रहे हो कि यह पत्रिका सफल है? तुम किसी ऐसी जगह क्यों नहीं चले जाते जहाँ शांति हो और वहाँ तुम बैठकर वे तमाम पुस्तकें लिख सको जिनको लिखने की प्रबल इच्छा तुम्हारे मन में है? इन सवालों का तार्किक उत्तर केवल यह था कि अपनी आदत और अपने आत्मगौरव की वजह से मैं यह कर रहा था। मैंने सक्सेस अनलिमिटेड मैगजीन को 4000 के मासिक सर्कुलेशन और तीन कर्मचारियों से संभाला था। आज की तारीख में इसका सर्कुलेशन दो लाख था और इसका स्टाफ चौंतीस हो गया था। परंतु मैं जानता था कि अब भी हमारे देश में 12 करोड़ संभावित ग्राहक थे और उन्हें अपना ग्राहक बनाने की चुनौती अब भी मेरे सामने थी। फिर मैंने यह याद करने की कोशिश की कि किसी ने लिखा था, घमंड की शुरुआत स्वर्ग में होती है, घमंड धरती पर जारी रहता है, घमंड का अंत नर्क में होता है। मुझे याद नहीं आया, मेरी याददाश्त खराब थी।
मैंने अपने पढ़ने वाले चश्मे को अपनी अटैची में डाला, अपनी जैकेट और टॉप कोट उठाया, लाइट बंद की और ऑफ़िस में ताला लगाया। ब्रॉडवे और डेवन के कोने पर जलती स्ट्रीट लाइट को छोड़कर हर तरफ़ अंधेरा था। मैं धीमे से रूट फोटोग्राफर्स की खिड़की के पास से गुजरा और अपनी बिल्डिंग के पीछे बने पार्किंग स्थल पर पहुँच गया, जहाँ पीले और नारंगी रंग के अक्षर चमक रहे थे। अपनी कार पार्क कीजिए, सिर्फ़ पाँच सेंट में। पार्किंग स्थल में अब आसपास की कारें पूरी तरह कब्जा कर चुकी थी। मैं पार्किंग स्थल में अभी आधी दूर तक गया हूँगा कि तभी मैंने उसे देखा। पार्क किए हुए एक पैनल ट्रक के पीछे उसका लंबा शरीर धीमे से हिला और अंधेरे के बावजूद मैंने उसे पहचान लिया। मुझे उसका कुत्ता बाद में दिखा। मैं मुड़ा और उसकी तरफ़ बढ़ा। गुड इवनिंग, उसने गहरी आवाज़ में कहा। मैं इस सुंदर शाम को आपका अभिवादन करता हूँ। उस बर्फीले दिन में आपने मेरी जो मदद की थी, उसके लिए धन्यवाद देने का मुझे मौका ही नहीं मिला। कोई बात नहीं, हम यहाँ पर एक दूसरे की मदद करने के लिए ही तो हैं। मैं उसके कुत्ते को थपथपाने के लिए झुका, जो अब मेरी पैंट पर मुँह लगाए हुए था। फिर मैंने बूढ़े आदमी की तरफ़ हाथ बढ़ाया। मेरा नाम मेंडिनो है, ऑग मेंडिनो। उसकी बड़ी उंगलियाँ मेरी उंगलियों के चारों तरफ़ जकड़ गई। मुझे आपसे मिलकर खुशी हुई, मिस्टर मैंडिनो। मेरा नाम साइमन पॉटर है और इस चार पैरों वाले मेरे साथी का नाम लेजारस है। लेजारस? हाँ, यह इतना अधिक सोता है कि मुझे पता नहीं होता कि यह ज़िंदा है या मुर्दा। मैं हंसा। आप मुझे माफ़ करना, मिस्टर मैंडिनो। परंतु आपका पहला नाम यह थोड़ा हटकर है। आग आग। आप इसे कैसे लिखते हैं? ओ जी। आपका यह नाम बचपन से है? मैं हंसा। नहीं, मेरा असली नाम ऑगस्टिन है। हाई स्कूल में मुझे अपने स्कूल के अखबार के लिए एक कॉलम लिखना था और एक बार मैंने अपने लेख के नीचे अपने हस्ताक्षर ए यू जी लिखकर किए थे। इसके बाद मैंने फैसला किया कि मैं अपना नाम बदल लूँ और मैंने इसे फोनेटिक्स के हिसाब से ओ जी कर लिया। तब से मेरा यही नाम चल पड़ा। यह दुर्लभ नाम है। इस दुनिया में ऑग नाम के ज़्यादा लोग नहीं होंगे। मुझे बताया गया है कि दुनिया ऑग नाम के लोगों से भरी पड़ी है। क्या आप अब भी लिखते हैं? हाँ। आप किस तरह की चीज़ें लिखते हैं? पुस्तकें, लेख। आपकी पुस्तकें छप चुकी हैं? हाँ, पाँच पुस्तकें। यह तो अद्भुत है। कौन सोच सकता है कि खाली शराब की बोतलों के पास वह किसी लेखक से मिल सकता है?
मुझे लगता है कि ऐसी ही जगह पर आप बहुत से लेखकों से मिल सकते हैं, साइमन। हाँ मेरे मित्र, यह दुखद है, परंतु सच है। मैं भी थोड़ा बहुत लिखता हूँ, परंतु केवल समय काटने के लिए और आत्मसंतुष्टि के लिए। बूढ़ा आदमी मेरे करीब आ गया, जैसे वह मेरे चेहरे को गौर से देखना चाहता हो। आप थके हुए लग रहे हैं, मिस्टर मैंडिनो, या मुझे लगता है मैं आपको मिस्टर ऑक कहकर पुकारूं। मैं थका हुआ हूँ, लंबा दिन था, लंबा सप्ताह, और आपको घर पहुँचने से पहले लंबी यात्रा भी करना है। हाँ, छब्बीस मील। साइमन पॉटर मुड़ा और उसने अपनी लंबी बांह से पार्किंग स्थल के सामने वाली भूरी ईंट के चार मंजिले अपार्टमेंट की तरफ़ इशारा करते हुए कहा, मैं वहाँ रहता हूँ, दूसरी मंजिल पर। लंबी यात्रा पर जाने से पहले क्यों ना आप मेरे साथ चलें और एक गिलास सेरी पी लें? इससे आपकी थकान दूर हो जाएगी। मैं अपना सिर ना में हिलाने लगा, परंतु उस बर्फीले दिन की तरह आज भी मैंने यह महसूस किया कि मुझे उसका आदेश मानना ही होगा। मैंने अपनी कार का दरवाज़ा खोला, उसमें अपना टॉप कोट और केस डाला, कार के दरवाजे को ताला लगाया और लेजारस के पीछे पीछे चल पड़ा। हम लॉबी से गुजरे जहाँ झाड़ू नहीं लगी थी। हम मेल बॉक्स के पास से निकले जहाँ पीले प्लास्टिक पर लोगों के नाम लिखे हुए थे। इसके बाद हम टूटी फूटी सीढ़ियों पर चढ़ने लगे। सैमन ने अपनी जेब से चाबी निकाली और इसे लकड़ी के दरवाजे में लगाया, जिसके ऊपर लाल अक्षरों में 21 लिखा हुआ था। उसने दरवाज़ा खोला और मुझे अंदर आने का इशारा किया। उसने लाइट का स्विच चालू किया और कहा, माफ़ कीजिएगा, मेरा गरीब खाना बड़ा बेतरतीब है। लेजारस को छोड़ दिया जाए तो मैं बिल्कुल अकेला रहता हूँ और घर संभालना मेरी योग्यताओं में शामिल नहीं है। उसे माफ़ी मांगने की कोई ज़रूरत नहीं थी। लिविंग रूम छोटा ज़रूर था, परंतु उसमें कहीं कोई कमी नज़र नहीं आ रही थी। कहीं पर धूल या मकड़ी के जाले नहीं थे। लगभग तत्काल ही मेरी नज़र किताबों पर गई, जो सैकड़ों की तादाद में दो बड़े बुककेसों में जमी हुई थी और बुककेसों की लंबाई उनके मालिक जितनी ही थी। मैंने साइमन को अजीब निगाहों से देखा। उसने अपने कंधे उचकाए और अपनी मुस्कुराहट से कमरे में गर्माहट भर दी। एक बूढ़ा आदमी पढ़ने और सोचने के सिवा कर ही क्या सकता है। आराम से बैठिए, मैं अभी आपकी सीरी लेकर आता हूँ। जब साइमन किचन में गया तो मैं उसकी किताबों की तरफ़ बढ़ा और उनके टाइटल देखने लगा। मुझे आशा थी कि ऐसा करने से मुझे इस रहस्यमय आदमी के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हासिल हो सकती है। मैंने अपने सिर को झुकाया और अपनी आँखों को किताबों पर जमाते हुए देखा। बिल ड्यूरा की सीजर एंड क्राइस्ट, जिब्रान की द प्रॉफिट, प्लूटार्क की lives of great man, Fulton की physiology of the nervous system.
गोल्डस्टीन की द ऑर्गेनिज्म, एस्ले की द अनएक्सपेक्टेड यूनिवर्स, सर्वेंटिस की डॉन क्विक्सोट, अरस्तु के वर्क्स, फ्रैंकलिन की ऑटोबायोग्राफी, मैनिंजर की द ह्यूमन माइंड, कैंपिस की the imitation of Christ, the Talmud, कई बाइबलें। साइमन मेरे पास आया और उसने मेरे शराब के गिलास को मेरी तरफ़ बढ़ा दिया। मैंने गिलास लेकर उसके गिलास के पास ही रख दिया। दोनों गिलासों के टकराने की हल्की आवाज़ उस शांत कमरे में गूंज गई। साइमन बोला, हमारी दोस्ती के नाम। ईश्वर करे यह लंबी समय तक चले और अच्छी साबित हो। आमीन, मैंने जवाब दिया। उसने अपने गिलास से अपनी पुस्तकों की तरफ़ इशारा किया। मेरी लाइब्रेरी के बारे में आपके क्या विचार हैं? यह बहुत बढ़िया कलेक्शन है। काश कि मेरे पास यह सारी पुस्तकें होती। आपकी रुचि का दायरा बहुत व्यापक है। सच पूछा जाए तो ऐसी बात नहीं है। यह सब तो सेकेंड हैंड बुक स्टोर्स में वर्षों तक घंटों गुजारने का नतीजा है। इन सभी में कोई साझी बात है जिससे हर पुस्तक बहुत खास बन जाती है। खास? हाँ, इनमें से हर पुस्तक किसी न किसी तरह से विश्व के महानतम चमत्कार के किसी न किसी पहलू को उजागर करती है और इसलिए मैंने उनका नाम ईश्वर के हाथ की पुस्तकें रखा है। ईश्वर के हाथ की पुस्तकें? इसे शब्दों में समझाना मेरे लिए मुश्किल होगा। बहरहाल, मेरा मानना है कि कई संगीत रचनाएँ, कई कलाकृतियाँ, कई पुस्तकें और कई नाटक ऐसे होते हैं जिनकी रचना किसी संगीतकार, कलाकार, लेखक या नाटककार ने नहीं बल्कि ईश्वर ने की है। इनकी रचना करने वाले लोग तो निमित्त मात्र होते हैं जो ईश्वर के आदेशानुसार रचना कर रहे थे ताकि वह अपनी बात हम तक पहुँचा सके। क्या हुआ मिस्टर रॉग? शायद मैं उसके शब्दों को सुनकर उछल गया था। दो सप्ताह पहले ही मैंने न्यूयॉर्क सिटी में लोकप्रिय रेडियो होस्ट बैरी फावर के मुँह से ठीक यही वाक्यांश ईश्वर का हाथ सुना था। तब जब उसने मुझ पर केंद्रित अपने कार्यक्रम में जनता के सामने मेरी पुस्तक की तारीफ़ की थी। यानी आपको विश्वास है कि ईश्वर आज भी हम लोगों के साथ संवाद करता है, जिस तरह की वह पुराने यहूदी प्रॉफिट के साथ करता था? मुझे पूरा विश्वास है। हज़ारों सालों से इस दुनिया में अनगिनत प्रॉफिट आए हैं जो ईश्वर की इच्छा को व्यक्त कर चुके हैं। एलिजाह, एमोस, मोजेस, एक्लीज, जसासाह, जेरेमिया, सैम्यूल और बहुत से अद्भुत संदेशवाहक, और इसके बाद जीसस और पॉल और फिर कोई नहीं। मुझे यकीन नहीं होता, हालाँकि हमने प्रॉफिट की हँसी उड़ाई, उन्हें यातना दी, उन्हें परेशान किया, जहाँ तक कि उन्हें मौत के घाट उतार दिया, परंतु मैं यह मानने को तैयार नहीं कि ईश्वर ने हमारी तरफ़ से आखिरकार हार मान ली और वह हमारी जरूरतों को नजरअंदाज करने लगा। इस वजह से हम में से कुछ को यह ज़रूर लगा जैसे वह मर चुका हो, क्योंकि हमने उसकी आवाज़ इतने लंबे समय से नहीं सुनी।
इसके बजाय मुझे सचमुच विश्वास है कि उसने हर पीढ़ी में कुछ खास लोग, प्रतिभाशाली लोग, चमत्कारी लोग भेजे हैं, जो किसी न किसी तरह का संदेश लेकर आए हैं। यह संदेश कि हर मनुष्य विश्व का महानतम चमत्कार करने में सक्षम है। यह इंसान की सबसे दुखद भूल है कि वह इस संदेश को समझ नहीं पाया, क्योंकि सभ्यता के कचरे ने उसे अंधा कर दिया है। दुनिया का ऐसा कौन सा महानतम चमत्कार है जो हम कर सकते हैं? पहले तो मिस्टर ऑग, आप मुझे बताइए कि चमत्कार का अर्थ क्या होता है। मेरी नज़र में चमत्कार वह है जो प्रकृति या विज्ञान के नियमों के विरुद्ध हो। इनके किसी नियम का कुछ समय के लिए ठहराव। आपने बहुत सटीक और सही जवाब दिया, मिस्टर ऑग। अब आप मुझे बताएँ, क्या आपको यकीन है कि आप चमत्कार करने में सक्षम हैं? क्या आप प्रकृति या विज्ञान के नियमों को कुछ देर के लिए रोक सकते हैं? मैं हंसा और मैंने अपना सिर हिलाया। बूढ़ा आदमी उठा। उसने कॉफ़ी टेबल से कांच का छोटा पेपरवेट उठाया और इसे लेकर मेरे पास आया। अगर मैं इसे छोड़ दूँ तो यह फर्श पर गिर जाएगा, है ना? मैंने हामी भरी। कौन सा नियम कहता है कि यह धरती पर गिर जाएगा? गुरुत्वाकर्षण का नियम। बिल्कुल ठीक। फिर बिना किसी चेतावनी के उसने अपने हाथों से पेपर वेट को फिसल जाने दिया। फिर बिना कुछ सोचे विचारे तत्काल मैंने अपना हाथ बढ़ाया और पेपर वेट को फर्श पर पहुँचने से पहले ही लपक लिया। साइमन ने अपनी बाहें मोड़ ली और मेरी तरफ़ मुस्कुराते हुए देखकर कहा, क्या आपको इस बात का एहसास है कि अभी आपने क्या किया? मिस्टर ऑग, मैंने आपके पेपर वेट को कैच किया है। आपने इससे बड़ा काम किया है। आपने गुरुत्वाकर्षण के नियम को कुछ देर के लिए ठहरा दिया है। चमत्कार की किसी भी परिभाषा के हिसाब से आपने एक चमत्कार अभी हाल कर दिखाया है। अब आप मुझे बताएँ कि आपको इस दुनिया में होने वाला महानतम चमत्कार कौन सा लगता है? मैंने कई मिनट तक सोचा, शायद वे मामले जिनमें मुर्दा लोग एक बार फिर ज़िंदा हो जाते हैं। मैं सहमत हूँ और दुनिया के ज़्यादातर लोग आपके विचारों से सहमत होंगे, परंतु आप किस तरह इस बात को अपनी किताबों से जोड़ते हैं जिन्हें आपने इकट्ठा कर रखा है? निश्चित रूप से इन किताबों में वो ऐसा कोई गोपनीय तरीका नहीं बताया गया है कि मुर्दा लोगों को किस तरह ज़िंदा किया जाए। बताया हुआ है मिस्टर ऑग, बताया हुआ है। ज़्यादातर इंसान मुर्दों की तरह जी रहे हैं। फ़र्क सिर्फ़ यह है कि कुछ कम मुर्दा है और कुछ ज़्यादा मुर्दा। किसी न किसी तरीके से इन सभी ने अपने सपने, अपनी महत्वाकांक्षाएँ, अपनी बेहतर जीवन की इच्छा खो दी है।
आत्मसम्मान की लड़ाई में उन्होंने घुटने टिककर समर्पण कर दिया है। उन्होंने अपनी महान क्षमता के साथ समझौता कर लिया है। उन्होंने औसत दर्जे के जीवन से समझौता कर लिया है। वे निराशा भरे दिनों और आँसू भरी रातों से समझौता कर चुके हैं। वे ऐसे मुर्दा लोग हैं जो अपने मनपसंद कब्रिस्तान में ज़िंदा ही दफन हो चुके हैं। परंतु ज़रूरी नहीं है कि वे लोग इसी स्थिति में रहें। उन्हें इनकी दुखद स्थिति से बाहर निकालना होगा हमें। एक बार फिर ज़िंदा किया जा सकता है। उनमें से हर एक में यह काबिलियत है कि वह विश्व का महानतम चमत्कार कर सके। उनमें से हर एक मौत के बाद वापस लौट सकता है और इन पुस्तकों में वे आसान रहस्य, तकनीकें और उपाय दिए गए हैं जिन्हें अपनाकर वे लोग जो चाहे बन सकते हैं और जीवन की सच्ची दौलत हासिल कर सकते हैं। मुझे समझ में नहीं आया कि क्या कहूँ, या इस पर क्या प्रतिक्रिया दूँ। मैं बैठा रहा, उसे घूरता रहा, जब तक कि उसने खामोशी नहीं तोड़ी। क्या आप मानते हैं कि लोग अपने जीवन में इस तरह का चमत्कार कर सकते हैं, मिस्टर रॉग? हाँ, मैं मानता हूँ। क्या आपने कभी अपनी पुस्तकों में ऐसे चमत्कारों के बारे में लिखा है? कभी कभार। मैं आपकी लिखी हुई पुस्तक पढ़ना चाहूँगा। मैं आपको अपनी पहली पुस्तक की एक प्रति ला दूँगा। उस पुस्तक में चमत्कार है। जब आपने उसे लिखा तो क्या आपको ईश्वर के हाथ का अनुभव हुआ? मैं नहीं जानता, साइमन। मुझे लगता है कि मुझे ऐसा महसूस नहीं हुआ था। शायद मैं उसे पढ़ने के बाद आपको बता पाऊँ, मिस्टर रॉग। इसके बाद हम लोग शांतिपूर्ण माहौल में बैठे रहे। किसी ट्रक या बस के आने जाने की आवाज़ से ही इस शांति में व्यवधान पड़ता था। मैंने सेरी की चुस्कियाँ ली और मैं काफ़ी रिलैक्स्ड महसूस कर रहा था। पिछले कई महीनों में पहली बार मैं दुनिया में इतनी शांति महसूस कर रहा था। आखिरकार मैंने अपने गिलास को पॉलिश की हुई छोटी सी मेज पर रख दिया, जो मेरी कुर्सी के बगल में रखी हुई थी। मैंने वहाँ पर दो तस्वीरें देखी, जो छोटे कासे के फ्रेम में फिट फिट थी। एक तस्वीर किसी बहुत आकर्षक महिला की थी, जबकि दूसरी तस्वीर मिलिट्री यूनिफॉर्म पहने एक युवक की थी। मैंने साइमन की तरफ़ देखा और मेरे पूछने से पहले ही उसने मेरे प्रश्न को समझ लिया। मेरी पत्नी, मेरा पुत्र। मैंने सिर हिलाया। उसकी आवाज़ इतनी धीमी थी कि मैं काफ़ी कोशिशों के बाद उसकी आवाज़ सुन पाया। उसकी आवाज़ उस छोटे से कमरे में तैरकर मुझ तक पहुँच रही थी। दोनों ही मर चुके हैं। मैंने अपनी आँखें बंद कर ली और एक बार फिर सिर हिलाया। उसके अगले शब्द फुसफुसाहट के रूप में निकले। डेस्यू उन्नीस सौ उनचालीस।
जब मैंने अपनी आँखें खोली तो बूढ़े आदमी का सिर झुका हुआ था। उसने अपने दोनों विशालकाय कंधे इकट्ठे भींच कर अपने माथे पर रख लिए थे। तभी उसे इस बात का एहसास हुआ कि उसने किसी अजनबी के सामने अपने दुख को उजागर कर दिया है। वह तनकर बैठ गया और झेप कर मुस्कुराया। मैंने विषय बदल दिया। आप करते क्या हैं, साइमन? क्या आप कोई नौकरी करते हैं? बूढ़ा आदमी कुछ पल झिझका। इसके बाद वह एक बार फिर मुस्कुराया और अपने हाथ को फैलाते हुए उसने जवाब दिया, मैं एक रैग पिकर या कचरा बीनने वाला हूँ, मिस्टर रॉग। मैं सोचता था कि कचरा बीनने वाले सभी लोग सूप किचन के साथ ही चले गए हैं। मुझे लगता था कि 1930 की भूखी रैलियों के बाद से कचरा बीनने वाले लोग गायब हो चुके हैं। साइमन ने अपना हाथ बढ़ाकर मेरे कंधे पर रख दिया और उसे हल्के से दबाया। मिस्टर ऑग, परिभाषा के अनुसार रैग पिकर वह होता है जो आजीविका के लिए चीथड़े और बाकी कचरा सड़कों और कचरा घरों से उठाता है। मेरा अनुमान है कि इस तरह के रैग पिकर अमेरिका में नहीं होंगे, क्योंकि इस देश में हर आदमी के पास रोज़गार के साधन हैं। परंतु अगर परिस्थितियाँ बदलती हैं तो हम एक बार फिर उन्हें देख सकते हैं। मुझे नहीं लगता हमारी अपराध की दर बताती है कि हमने जल्दी पैसा कमाने के ज़्यादा तेज और आसान रास्ते खोज लिए हैं, जैसे अपहरण, सशस्त्र डकैती और चोरी। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मिस्टर रॉग। फिर भी कागज़ और धातुओं की ऊँची कीमतों को देखते हुए मुझे लगता है कि रैग पिकर या कचरा बीनने वाले की रोजी रोटी अच्छी तरह चल जाएगी। बहरहाल, मैं उस तरह का रैग पिकर नहीं हूँ। मैं रद्दी अखबारों और एल्यूमिनियम के बियर कैन से ज़्यादा कीमती सामान बीनता हूँ। मैं इंसानों का कचरा बीनता हूँ, उन लोगों को जिन्हें बाकी लोगों ने नकार दिया है, अपने से दूर छिटक दिया है या जिन्होंने खुद को बेकार समझ लिया है, उन लोगों को जिनमें महान संभावनाएँ छुपी हुई हैं, परंतु उनका आत्मसम्मान जा चुका है और बेहतर ज़िंदगी की आशा भी जिनका साथ छूट चुकी है। जब मुझे ऐसे लोग मिलते हैं तो मैं उनके जीवन को बेहतर बनाने की कोशिश करता हूँ, उन्हें आशा की नई किरण और दिशा देता हूँ और उन्हें जीवित मौत के मुँह से वापस खींच कर लाता हूँ, जो मेरे लिए विश्व का महानतम चमत्कार है। और हाँ, जो ज्ञान मैंने ईश्वर के हाथ से लिखी पुस्तकों से हासिल किया है, उसे मुझे मेरे, मैं इसे क्या नाम दूँ, व्यवसाय में बहुत मदद मिली है। इस लकड़ी के क्रॉस को देखें जिसे मैं अक्सर पहनता हूँ। यह एक युवक ने बनाया था जो कभी एक शिपिंग क्लर्क हुआ करता था। एक रात विल्सन एवेन्यू में उससे मेरी मुलाकात हुई, या यूँ कहूँ कि उसकी मुलाकात मुझसे हुई। वह नशे में था। मैं उसे यहाँ ले आया।
ब्लैक कॉफ़ी के कई कप, ठंडे स्नान और थोड़े बहुत भोजन के बाद हमारी बातचीत हुई। वह सचमुच हिम्मत हार चुका था। वह अपने आप को पूरी तरह असमर्थ और अयोग्य समझ रहा था। उसे लग रहा था कि वह अपनी पत्नी और अपने दो छोटे बच्चों को सहारा नहीं दे पाएगा। वह दो नौकरियाँ कर रहा था। वह तीन साल से हर दिन सत्रह घंटे काम कर रहा था और अब वह टूटने की कगार पर पहुँच चुका था। जब वो मुझे मिला तो वह पूरी तरह बोतल में डूब चुका था। उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वह इस जीवित मृत्यु का सामना कर सके। उसकी अंतरात्मा उसे कचोट रही थी कि वह इतने अच्छे परिवार का मुखिया होने के काबिल नहीं था। मैंने उसे विश्वास दिलाया कि उसकी स्थिति आम है और उसे निराश होने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद वह रात वाली नौकरी पर जाने से पहले हर रोज मेरे पास आने लगा। इकट्ठे हमने सुख और सफलता के कई पुराने और आधुनिक रहस्यों को खोजा और उन पर चर्चा की। मुझे लगता है कि मैंने सोलोमन से लेकर इमर्सन तक और जिब्रान तक हर बुद्धिमान व्यक्ति का उल्लेख किया और उसने मेरी बातें ध्यान से सुनी। और इसके बाद उसके साथ क्या हुआ? जब उसने एक हज़ार डॉलर बचा लिए तो उसने अपनी दोनों नौकरियाँ छोड़ दी। वह अपने परिवार को अपनी पुरानी प्लाईमाउथ कार में लेकर एरिजोना चला गया। अब स्कॉट्सडेल के ठीक बाहर उसका अपना छोटा सा रोड साइड स्टैंड है। वहाँ पर अब उसे अपनी लकड़ी की नक्काशी की काफ़ी अच्छी कीमतें मिल रही हैं। कभी कभार वह मुझे पत्र लिखता रहता है और मुझे धन्यवाद देता है कि मैंने उस समय उसे हिम्मत दी, जब उसकी अपनी हिम्मत जवाब दे चुकी थी। वह कहता है कि मैंने उसकी ज़िंदगी बदल दी। यह क्रॉस उसकी पहली नक्काशियों में से एक था। वह अब सुखी और संतुष्ट व्यक्ति है। ज़्यादा अमीर तो नहीं, परंतु ज़्यादा सुखी। देखिए मिस्टर ऑग, हम में से ज़्यादातर लोग अपने लिए कैदखाने बना लेते हैं और जब हम कुछ समय तक उनमें रह लेते हैं तो हमें उनकी दीवारों की आदत पड़ जाती है। हम अपने मन में यह गलतफहमी पाल लेते हैं कि हमें जीवन भर इसी कैदखाने में रहना पड़ेगा। जब हमें यह विश्वास हो जाता है तो हमारी यह आशा खत्म हो जाती है कि हमारी ज़िंदगी बदल सकती है। हमारे सपने सच हो सकते हैं। हम कठपुतलियाँ बन जाते हैं और ज़िंदा रहते हुए भी मुर्दों की तरह हो जाते हैं। यह तारीफ़ के काबिल हो सकता है कि आप किसी महान काम या बिज़नेस या दूसरे के सुख के लिए अपने जीवन का बलिदान कर दें। परंतु यदि आप अपनी जीवन शैली के कारण दुखी और असंतुष्ट हैं तो आपको इस बात का एहसास है तो इस तरह रहना एक पाखंड है, एक झूठ होगा और उस अवस्था को नकारना होगा जो आपके रचयिता ने आपके भीतर स्थापित की थी। साइमन, माफ़ कीजिएगा, परंतु क्या आपको नहीं लगता कि आप दूसरे लोगों के जीवन में अनावश्यक दखल दे रहे हैं और आपको ऐसा करने का कोई हक नहीं है? आखिर वे तो आपको ढूंढ नहीं रहे हैं ना?
आपको उन्हें ढूंढना पड़ता है और उन्हें विश्वास दिलाना पड़ता है कि अगर वे कोशिश करें तो वे नए सिरे से ज़िंदगी शुरू कर सकते हैं। क्या आप ईश्वर की भूमिका निभाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं? मेरी नासमझी और नादानी की वजह से बूढ़े आदमी के चेहरे पर सहानुभूति और करुणा की झलक आ गई, परंतु उसका जवाब संक्षिप्त था और उसमें क्षमा का भाव भी था। मिस्टर ऑग, मैं ईश्वर की भूमिका निभाने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ। कभी न कभी आप यह समझ जाएँगे कि अक्सर ईश्वर इंसान की भूमिका निभाता है। ईश्वर बिना इंसान के कभी कुछ नहीं करता और जब भी उसे चमत्कार करना होता है, वह हमेशा इंसान के माध्यम से ही चमत्कार करता है। वह उठा जैसे वह हमारी चर्चा को अचानक खत्म करना चाहता हो। यह एक ऐसी तकनीक है जिसे मैं अपने आपके ऑफ़िस में चर्चा खत्म करने के लिए अक्सर इस्तेमाल करता हूँ। जब मैं बाहर निकलने लगा तो मैंने उससे हाथ मिलाते हुए कहा, मेहमान नवाजी और सेरी के लिए शुक्रिया। इससे मुझे खुशी मिली, मिस्टर रॉग। जब आपको मौका मिले तो आप कृपया अपनी पुस्तक की एक प्रति मुझे दे देना। घर की तरफ़ जाते हुए लंबी यात्रा में मेरे विचारों में एक सवाल बार बार कौनता रहा। अगर वो बुद्धिमान बूढ़ा रैग पिकर मानवीय कचरे को बचाने का विशेषज्ञ था तो वह मुझ पर अपना समय क्यों बर्बाद कर रहा था? मैं तो एक संपन्न और सफल कंपनी प्रेसिडेंट था, जो 50 प्रतिशत टैक्स की रेंज में आता था और जिसने अभी हाल एक नेशनल best seller पुस्तक लिखी थी। लेसन फोर। वह मुझे एक महीने तक नहीं दिखा। ऑफ़िस बंद होने का समय गुजर चुका था। मैं अकेला ऑफ़िस में बैठा हुआ था। मैं उस डाक से जूझ रहा था जो मेरी अनुपस्थिति में इकट्ठी हो गई थी। मैंने ऑफ़िस के बाहरी दरवाजे के खुलने की आवाज़ सुनी और मैं तनकर बैठ गया। जो भी आदमी अंत में बाहर गया था, उसने गेट लॉक करने का कष्ट नहीं किया था। इस इलाके में इन दिनों डकैतियाँ बहुत हो रही थी। तभी लेजारस मेरे ऑफ़िस के दरवाजे से अंदर आता हुआ दिखा। वह कई हरकतें एक साथ कर रहा था। उसकी पूंछ हिल रही थी, कान उठ और गिर रहे थे, दुखी आँखें रो रही थी, जीभ बाहर निकल रही थी। वह उस रस्सी को खींच रहा था जो उसके मालिक ने थाम रखी थी। बूढ़े आदमी ने मुझे गले लगाया। मिस्टर ऑग, आप आ गए? यह बहुत अच्छा रहा। लेजारस और मैं दोनों ही आपको लेकर चिंतित थे। मैं किताब के सिलसिले में बाहर गया था, साइमन। मुझे लगता है कि कोई मेरी ज़िंदगी बदलने की कोशिश कर रहा है। क्या ऐसा भले के लिए हो रहा है? मैं नहीं जानता। शायद आप मुझे यह बता पाए। मैं जानता था कि आप शहर में नहीं हैं, मिस्टर ऑग।
हर दिन मैं खिड़की से झाँक कर आपकी छोटी भूरी कार को तलाश करता था। न कार नज़र आती थी, न मिस्टर ऑग नज़र आते थे। और इस सुबह मुझे कार दिख गई। मैं इतना खुश हुआ। मैं आपसे मिलना चाहता था और मैं आपको परेशान भी नहीं करना चाहता था। मैंने पूरे दिन अपने भीतर हिम्मत जुटाई, तब कहीं जाकर मैंने आपसे यहाँ आकर मिलने की गुस्ताखी की। मुझे खुशी है कि आपने ऐसा किया। मैं आपसे खुद ही मिलने आया होता, क्योंकि मैं आपको अपनी पुस्तक के बारे में एक खबर देना चाहता था। अच्छी खबर? मुझे अब भी विश्वास नहीं है कि यह मेरे साथ हो रहा है। बूढ़े आदमी ने सिर हिलाया और गर्व से मेरे कंधे को थपथपाया। फिर वह लेजारस को मेरे कोट रैक तक ले गया और वहाँ पर उसे रस्सी से बाँध दिया। कुत्ते ने अपनी नाक को भारी गलीचे में घुसा दिया और अपनी आँखें बंद कर ली। आप बहुत शानदार दिख रहे हैं, साइमन। मैंने इससे पहले आपको कभी सूट और टाई में नहीं देखा। मेरे आगंतुक ने शर्म से अपनी लंबी उंगलियाँ अपने सिलवटों भरे जैकेट पर मलते हुए और कंधे उचकाते हुए कहा, मैं किसी कंपनी, मैं किसी कंपनी प्रेसिडेंट से मिलने के लिए फटेहाल कपड़ों में तो नहीं आ सकता, है ना? क्यों नहीं? मुझे लगता है कि आप रैग पिकर लोग हर तरह के वेश में काम करते हैं और शायद सीआईए के तुलना में आपकी घुसपैठ जीवन के ज़्यादा क्षेत्रों में है। आप लोग बिना डिपार्टमेंट वाले देवदूत हैं। उसके चेहरे पर मुस्कान आना शुरू हुई थी कि मेरे देवदूत कहते ही वह गायब हो गई। उसने अपने आप को संभाला और थोड़ा मुँह बनाकर कहा, केवल एक लेख ही इतनी मर्म स्पर्शी बात कह सकता है। बहरहाल, हम रैग पिकर्स का हाल बुरा है। मानवता के कचरा घर में जनसंख्या विस्फोट हो रहा है और हम अपने काम को ठीक से नहीं कर पा रहे हैं। कभी कभी मैं सोचता हूँ कि शायद आपकी मैगजीन का प्रकाशक डब्ल्यू क्लेमेंट स्टोन भी एक रैग पिकर है। हम दोनों बॉस के पोर्ट्रेट की तरफ़ देखने लगे। पोर्ट्रेट मेरी डेस्क के दाहिनी तरफ़ दीवार पर लगा हुआ था और मेरे बॉस मेरी तरफ़ देखकर मुस्कुरा रहे थे। मुझे लगता है कि यह सही है, साइमन। उन्होंने मुझे सोलह साल पहले कचरे के ढेर से उठाया था। मैं उस समय निराश था, अकेला था और बोतल में अक्सर डूबा रहता था। बड़ी अजीब बात है, परंतु आप रैग पिकर्स लोग अपने अच्छे काम का प्रचार नहीं करते। क्योंकि मैं उनके बहुत करीब हूँ, इसलिए मैं जानता हूँ कि मिस्टर स्टोन ने कितने सारे लोगों की मदद की है और उनके परोपकारी कामों का बहुत थोड़ा सा हिस्सा ही अखबारों में छपा है। साइमन ने सिर हिलाया। ऐसा इसलिए है क्योंकि हम रैग पिकर्स बाइबल के उस आज्ञा का पालन करते हैं जो लॉयड डगलस ने अपनी पुस्तक मैग्निफिसेंट ऑब्सेशन में लिखी है, यानी कि भलाई करो और अपना मुँह बंद रखो। उसकी जोरदार हँसी मेरे ऑफ़िस में भर गई। मेरा यही मतलब था, परंतु मैंने कभी इस बात को इस तरह से नहीं सुना।
मुझे लगता है कि मैं अब भी मैथ्यू के लिखे ईसा मसीह के सिद्धांत को ही प्राथमिकता दूँगा। सैमन, क्या आप जानते हैं कि जब मैग्निफिसेंट ऑब्सेशन पुस्तक छपी थी तो पूरे संसार में बाइबल की बिक्री बढ़ गई थी? ऐसा क्यों मिस्टर ऑग? क्योंकि हर आदमी बाइबल के उस अंश को ढूंढना चाहता था जो कि इस पुस्तक की थीम था। डगलस ने बुद्धिमानी का परिचय देते हुए पूरी पुस्तक में कहीं भी उसका उल्लेख नहीं किया था। लगभग एक साल या इससे भी अधिक समय तक यह पूरे देश का सबसे लोकप्रिय मनोरंजन था कि लोग बाइबल में उस अंश को ढूंढते थे। इस वजह से मैग्निफिसेंट ऑब्सेशन best seller बन गई। जिन लोगों को वह वाक्य मिल गया, उन्होंने उस अध्याय और पंक्ति को अपने तक ही रखा। मानो यह कोई नायाब रहस्य हो, जिसे हर आदमी को खुद ही खोजना पड़ता हो। हम उस तरह के खेल को आज भी शुरू कर सकते हैं, मिस्टर रॉग। हाँ, हम ऐसा कर सकते हैं। क्या आपको वह अंश मालूम है, साइमन? बूढ़ा आदमी मुस्कुराया। वह पूरी तरह तनकर अपनी पूरी ऊंचाई तक खड़ा हुआ। मेरी डेस्क के पार से मेरी तरफ़ देखा और अपने दाहिने हाथ की मुट्ठी इस तरह बनाई कि केवल उसकी अनामिका उंगली मेरी तरफ़ इशारा कर रही थी और उसकी बातें सुनकर मैं सिहर गया। ध्यान रखो कि तुम दूसरों के सामने दान मत दो, ताकि वे देख न सके, वरना तुम्हें परमपिता की तरफ़ से कोई पुरस्कार नहीं मिलेगा, जो स्वर्ग में बैठा हुआ यह देख रहा है। इसलिए जब तुम दान दो तो अपने दान का बिगुल मत बजाओ, जैसा कि पाखंडी लोग सिनेगॉग में और सड़कों पर इसलिए करते हैं ताकि लोग उनकी तारीफ़ करें। यह मैं तुमसे सच कहता हूँ कि उन्हें उनका पुरस्कार मिल जाता है। इसके बजाय जब तुम दान दो तो तुम्हारे बाएँ हाथ को भी पता नहीं होना चाहिए कि तुम्हारे दाएँ हाथ ने दान दिया है। तुम्हारा दान गोपनीय होना चाहिए और परमपिता जो इसको गोपनीय तरीके से देखता है, वह तुम्हें इसके बदले में खुले हाथों से पुरस्कार देगा। मुझे पूरा विश्वास है कि इन वाक्यों को किसी और ने बेहतर तरीके से नहीं कहा होगा। पहाड़ पर दिए प्रवचन को छोड़कर, जो 2000 साल पहले दिया गया था। मैंने अपने मित्र के लिए कॉफ़ी का कप भरा और हमने इधर उधर की चर्चा की। वह इस दौरान कप हाथ में लिए मेरे ऑफ़िस में चहलकदमी कर रहा था। वह दीवार के पास ठहरा, जिस पर ऑटोग्राफ किए हुए फोटोग्राफ्स रखे थे। अपने नामों को ज़ोर से पढ़ा। हर नाम को पढ़ने के साथ उसकी आवाज़ के पिच बढ़ जाती थी और इस तरह वह यह जताना चाहता था कि वह कितना प्रभावित हुआ है। वह बूढ़ा चालाक आदमी मुझे चिढ़ा रहा था और मुझे यह अच्छा लग रहा था।
Rudy Vallée, Art Linkletter, John F Kennedy, Charles Percy, Harland Hughes, Frank Gifford, James Stewart, Robert Cummins, Robert Redford, Barbra Streisand, Ben Hogan, Norman Vincent Peale, यह लोग आपके दोस्त हैं? इनमें से कुछ हैं। बाकी लोगों ने सोचा होगा कि हमने उन पर जो लेख लिखा है, उस पर वे अपनी कृतज्ञता दिखा दें। मैं जेम्स स्टीवर्ट को पसंद करता हूँ। उनकी सभी फ़िल्में अच्छी है। क्या आप उन्हें जानते हैं? मैं उन्हें कई साल पहले जानता था। मैं द्वितीय विश्व युद्ध में उनके बी ट्वेंटी फोर समूह में बमबारी किया करता था। क्या वे बहादुर थे? बहुत बहादुर। उन्होंने उस समय अपने युद्ध को पूरा कर लिया, जब हमारे बम फेंकने वाले को पूरी सुरक्षा उपलब्ध नहीं थी और वे हम सबसे ज़्यादा पी भी सकते थे। अच्छा साइमन मेरे ऑफ़िस का जायजा लेता रहा। शायद वो इसकी तुलना अपने पुराने दमिश्क वाले ऑफ़िस से कर रहा था। उसके सूट में से कपूर की हल्की सी गंध आ रही थी और सूट पुराना होने के बावजूद उसने इस शैली और गरिमा के साथ पहना पहना हुआ था कि यह कल्पना करना आसान था कि वह उस बड़ी सी मेज के पीछे बैठकर आवश्यकता अनुसार कर्मचारियों को सलाह देता होगा और ज़रूरत पड़ने पर अपने कर्मचारियों को डांटने फटकारने से परहेज नहीं करता होगा। आखिरकार उसने अपना कॉफ़ी का कप रख दिया और कहा, मैं अब और इंतज़ार नहीं कर सकता। आपकी अच्छी खबर क्या है, मिस्टर ऑग? मुझे पूरा विश्वास है, साइमन, कि मेरी ज़िंदगी में आपके आते ही मेरी किस्मत खुल गई। आपके रैग बिकर के वेश के नीचे शायद देवदूत छुपा हुआ है। आपके घर पर हमारी आखिरी मुलाकात को याद करें, जब हमने मेरी पुस्तक के हीरो और आप में अद्भुत समानताएँ खोजी थी। मैं वह बात कैसे भूल सकता हूँ? अच्छा जब मैं घर पहुँचा तो मुझे अपने प्रकाशक फ्रेडरिक फेल का संदेश मिला। उन्होंने बताया कि एक बड़ी पेपर बैग कंपनी सोमवार को उनसे वाइस प्रेसिडेंट चार्ल्स ननबर्ग और मुझसे मिलना चाहती थी, ताकि इस पुस्तक के रिप्रिंट अधिकार खरीदने की संभावना पर चर्चा की जा सके। इसलिए रविवार की रात मैं न्यूयॉर्क की तरफ़ रवाना हो गया। क्या आप नर्वस या चिंतित थे? ज़्यादा नहीं। कम से कम उस रात तो नहीं, परंतु अगली सुबह न्यूयॉर्क में मैं सुबह छह बजे उठ गया। एक बजे की मीटिंग का इंतज़ार करते हुए मैंने बहुत सारे सिगरेट और एक टन कॉफ़ी पी होगी। इसके बावजूद मैं फिफ्थ एवेन्यू पर प्रकाशक के बिल्डिंग में एक घंटे जल्दी पहुँच गया। इसलिए मैंने ऐसा कुछ किया जो मैंने बहुत लंबे समय से नहीं किया था। सामने ही एक चर्च थी। मुझे उसका नाम याद नहीं, परंतु वह खुला था और मैं उसके अंदर चला गया। और आपने क्या किया? मैंने प्रार्थना की। मैं वेदी के पास गया, अपने सिर को झुकाया और प्रार्थना की।
आपने प्रार्थना किस तरह की? उसी इकलौते तरीके से जो मुझे आता है। मैंने कोई चीज़ नहीं मांगी। मैंने सिर्फ़ ईश्वर से सही मार्गदर्शन मांगा और यह कहा कि वह मुझे आने वाली स्थिति का सामना करने का साहस दे। मुझे ऐसा लगा जैसे कोई आवाज़ कह रही हो, तुम इतने समय से कहाँ थे ऑग? और मुझे पता ही नहीं चला कि मैं कब रोने लगा। सौभाग्य से आसपास कोई नहीं था। फिर भी मुझे महसूस हुआ कि मेरा व्यवहार कितना मूर्खतापूर्ण था। क्या आपको पता है आप क्यों रो रहे थे? मुझे लगता है कि चर्च में जाते ही मुझे बचपन में अपनी माँ के साथ वहाँ बीते रविवार याद आ गए। मेरे हाई स्कूल से निकलने के बाद जब मेरी माँ की मौत हार्ट अटैक से हुई तो मेरी दुनिया जैसे थम गई। मेरे लिए वे बहुत खास थी। जब मैं ग्रेड स्कूल में था, तभी उन्होंने मुझे यह विश्वास दिला दिया था कि मैं एक लेखक बनने जा रहा हूँ। मुझे अब भी याद है कि वे मेरे उन लेखों की समीक्षा किया करती थी, जिन्हें लेकर मैं घर आता था। हमारा रिश्ता इतना बढ़िया था कि वे मेरे लेखन की रचनात्मक आलोचना किया करती थी और मैं हमेशा इसे स्वीकार करता था। उनकी आलोचना से प्रेरित होकर मैं अधिक मेहनत करने का संकल्प करता था। जब मैं अपने हाई स्कूल के पेपर का न्यूज़ एडिटर बना तो उन्हें इतना गर्व हुआ जैसे मैं न्यूयॉर्क टाइम्स का एडिटर बन गया हूँ। वे चाहते थे कि मैं कॉलेज जाऊँ, परंतु 1940 में हम बहुत संकट में थे। फिर उनकी मौत हो गई और मैं एयरफोर्स में शामिल हो गया। आप कभी कॉलेज नहीं गए, मिस्टर ऑग? नहीं। बूढ़े आदमी ने मेरे ऑफ़िस को एक बार फिर देखा और अपना सिर हिलाया। अद्भुत! उस चर्च में और क्या हुआ? और कुछ भी नहीं। आखिरकार मैंने खुद पर काबू पा लिया और तब तक अपॉइंटमेंट का समय हो चुका था। इसलिए मैं चर्च से निकला, सड़क पार की और प्रकाशक की लॉबी में पहुँच गया। जब मैं लिफ्ट से छब्बीसवीं मंजिल पर पहुँचा तो मैंने अपने आप को एक लंबे हॉल में पाया, जहाँ दुनिया के सबसे प्रसिद्ध लेखकों के पोस्टर लगे हुए थे, जिनकी पुस्तकें इस फर्म ने प्रकाशित की थी। मेरे दिमाग में सिर्फ़ यही विचार आया, माँ, हम सफल हो गए। हम यहाँ पर सर्वश्रेष्ठ लोगों के बीच पहुँच चुके हैं। और पब्लिशिंग एग्जीक्यूटिव के साथ आपकी मीटिंग कैसी रही? रोमांचक, लंबी मेज थी, लंबा कमरा, कई लोग, कई चेहरे। जैसा हमें बाद में बताया गया कि वे लोग पेपर बैक राइट्स लेने का फैसला पहले ही कर चुके थे। वे सिर्फ़ यह जानना चाहते थे कि क्या वे पुस्तक के साथ मुझे भी प्रमोट कर सकते हैं। बालजॉक, डिकेंस, टॉलस्टॉय, ये लोग उस इंटरव्यू में फील हो गए होते। शायद आप सही हैं। बहरहाल, मैंने उनसे दस मिनट तक चर्चा की। उन्हें बताया कि यह पुस्तक किस तरह लिखी गई और मुझे लगता है कि मेरा इंप्रेशन ठीक ठाक रहा। बूढ़ा आदमी मेरे शानदार प्रदर्शन के वर्णन का आनंद ले रहा था। वह रोमांचित होकर आगे की तरफ़ झुका और दोनों हाथों से मेरी तरफ़ इशारा किया कि मैं अपनी बात आगे जारी रखूँ।
आखिरकार बोर्ड के चेयरमैन ने मेरे प्रकाशक फ्रेड फेल की तरफ़ देखा और पूछा कि पेपरबैक राइट्स के लिए हम कितना धन चाहते थे। मिस्टर फेल ने अपनी शानदार आवाज़ में बताया कि उन्हें उतने ही डॉलर चाहिए जितनी इस पुस्तक की हार्ड कवर कॉपी बिकी है। और उस वक्त, और उस वक्त तक हम लोग तीन लाख पचास हज़ार हार्ड कवर प्रतियाँ बेच चुके थे। टेबल पर लोगों के मुँह खुले के खुले रह गए और चेयरमैन ने कहा कि उन्हें इतनी ऊँची मांग की उम्मीद नहीं थी। फिर उन्होंने थोड़ा समय मांगा और अपने वाइस प्रेसिडेंट के साथ कमरे से बाहर चले गए। मुझे लगता है कि वे केवल कुछ मिनट में ही लौट आए। जब वे वापस आए तो चेयरमैन मिस्टर फेल के पास आए। उन्होंने अपना हाथ बढ़ाया और दोनों ने हाथ मिलाए। इस तरह सौदा हो गया। यह इतनी आसानी से हो गया। हाँ। मिस्टर ऑग, अब तो आप मालामाल हो गए। उतना ही नहीं, जितना कि आप समझते हैं। मिस्टर फेल को इसमें से आधा मिलेगा और फिर हम दोनों को ही इनकम टैक्स में बहुत सा पैसा देना पड़ेगा। परंतु मिस्टर ऑग, आपको हार्ड कवर सेल्स से पहले ही बहुत सी रॉयल्टी मिल चुकी है। है ना? हाँ। क्या आप जानते हैं कि एफ़ स्कॉट फिट्जेराल्ड को द ग्रेट गैट्सबी के छपने के तीन साल बाद रॉयल्टी में सिर्फ़ पाँच डॉलर और पंद्रह सेंट मिले थे? और जब उसकी मौत हुई तो यह अद्भुत पुस्तक आउट ऑफ़ प्रिंट हो चुकी थी। नहीं, मुझे मालूम नहीं था साइमन, और गलत मत समझना, ऐसा नहीं है कि मैं कृतज्ञ नहीं हूँ। दरअसल मैं यकीन नहीं कर पा रहा हूँ कि यह सब मेरे साथ हुआ है। शायद यह चर्च में मेरी प्रार्थना की वजह से हुआ। और मेरे दोस्त, शायद आपकी माँ की प्रार्थनाओं की वजह से भी। अब आप बताएँ कि बाकी महीने भर आप कहाँ रहे? चूँकि पेपरबैक संस्करण अगले वसंत तक नहीं आएगा, इसलिए फेल ने फैसला किया कि वह हार्ड कवर पुस्तक का इस गर्मी में बहुत प्रचार करेगा। इसलिए मैं तीन सप्ताह तक रेडियो, टेलीविज़न और अखबारों में प्रमोशन टूर पर चला गया। मैं चौदह शहरों में गया, नब्बे से ज़्यादा इंटरव्यू दिए और मुझे इसमें बहुत मज़ा आया। यहाँ तक कि किताब की दुकानों में ऑटोग्राफ देने के काम में भी। मैं बहुत खुश हूँ और मुझे आप पर गर्व है, मिस्टर रॉग। हम कुछ देर दो दोस्तों की तरह अपनी जीत की खुशियाँ मनाते रहे। इधर उधर की बातों के बाद मैंने यह पूछने की हिम्मत जुटा ही ली, साइमन, क्या आपने मेरी पुस्तक पढ़ने का मन बनाया? हाँ, जिस रात आप मुझे दे गए थे, उसी रात मैंने पुस्तक पढ़ डाली। यह बहुत सुंदर पुस्तक है। पेपरबैक में तो यह लाखों करोड़ों की संख्या में बिकेगी। दुनिया को आपकी पुस्तक की ज़रूरत है, मिस्टर रॉग। यह मेरे लिए पर्याप्त था। दुनिया अपनी पुस्तक समीक्षाओं में इस पुस्तक की चाहे जितनी तारीफ़ कर ले, मेरे लिए यह सबसे बड़ी तारीफ़ थी। साइमन उठा और कहा, आइए, हमें जश्न मनाना चाहिए। आपकी खुशकिस्मती के नाम पर एक सेरी। मैं उसके साथ चला गया।
जब हम लोग अपनी कुर्सियों पर बैठे और साइमन ने गिलास में सीरी डाली तो साइमन ने ऑफ़िस में हो रही चर्चा को आगे बढ़ाया। मिस्टर रॉग, आपके महान salesman और मेरे जीवन की समानताओं ने मुझे कई रातों तक सोने नहीं दिया और इतने संयोगों के बाद यह संयोग तो बहुत बड़ा था कि हाफिज की पत्नी और मेरी पत्नी का नाम भी लीशा ही था। कोई कंप्यूटर भी इस तरह का संयोग नहीं ढूंढ सकता था। मैंने बहुत कोशिश की कि मैं इसे अपने दिमाग से निकाल दूँ, साइमन। मुझे लगता है कि इस तरह के संयोग को कई लोग पूर्वाभास की संज्ञा देते हैं, या शायद ऐसा न भी हो। मैंने यह पुस्तक तब लिखी थी जब मैं आपके बारे में जानता तक नहीं था, परंतु जब मैंने यह पुस्तक लिखी तब तक आपके साथ ये घटनाएँ घट चुकी थी। मैं नहीं जानता कि लोग इसे क्या नाम देते हैं, परंतु फिर भी यह सोचने में भयावह लगता है। क्या आपको यकीन है कि यह सिर्फ़ संयोग है? बूढ़े आदमी ने आ भरी और अपना सिर हिलाया। कॉलरिज ने लिखा है कि संयोग ईश्वर का दूसरा नाम है, जब वो खुलकर किसी मामले में अपने हस्ताक्षर नहीं करता। मुझे यह विचार पसंद आया और अगर यह ईश्वर का रहस्य है तो इसके बारे में हम ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते और इसलिए मैं इस बारे में ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा। मैंने इसका ज़िक्र किसी से नहीं किया है। इस बात पर कौन विश्वास करेगा? हम खुशकिस्मत हैं कि हम एक साथ हैं, मिस्टर ऑग। हमने शांतिपूर्ण माहौल में सेरी पी। यह शांति ऐसी थी जो उन्हीं दो लोगों द्वारा अनुभव की जा सकती थी जो एक दूसरे को सच्चे दिल से चाहते हैं। एक ऐसी शांति जिसमें अपनी दोस्ती का एहसास दिलाने के लिए शब्द बोलने की ज़रूरत नहीं थी। मैं नहीं जानता था कि साइमन क्या सोच रहा था, परंतु मैं उसे एक सुझाव देने की हिम्मत जुटा रहा था। एक ऐसा सुझाव जो मेरे दिमाग में तब आया जब मैं पेपरबैक प्रकाशक से मिलने के बाद न्यूयॉर्क लौट रहा था। न्यूयॉर्क में मैंने यह सीखा कि अच्छी सेल्फ हेल्प और प्रेरणादायक पुस्तकें बहुत लोकप्रिय हो रही थी, चाहे इसका कारण देश की दशा हो या प्रकाशन का चक्र हो, परंतु ऐसा लग रहा था जैसे हर प्रकाशक एक और वेकअप एंड लिव या the power of positive thinking या how to win friends and influence people की तलाश कर रहा था। ऐसा लगता है कि जब हमारा देश नीचे की तरफ़ जाता है तो सेल्फ हेल्प की पुस्तकें लोकप्रिय हो जाती हैं और ज़्यादातर प्रकाशक भविष्य का पूर्वानुमान लगाते हुए शायद यह सोच रहे थे कि यह देश एक बार फिर नीचे की तरफ़ जा रहा था। मैंने सोचा कि साइमन यह काम प्राकृतिक रूप से कर रहा था। मैंने हिम्मत कर ली थी। साइमन, क्या आपको ठीक ठाक पता है कि आपने रैग पिकर के रूप में कितने लोगों की ज़िंदगी बदली है? उसके जवाब में कोई हिचक नहीं थी। पिछले तेरह सालों में एक सौ। पूरे? हाँ।
आप यह कैसे कर सकते हैं? क्या आपने डायरी में रिकॉर्ड रखा है? नहीं, जब मैंने यह काम शुरू किया तो शुरुआत में हालाँकि मेरे इरादे तो नेक थे, परंतु मदद करने के मेरे तरीके उतने ठीक नहीं थे। मुझसे कई गलतियाँ हो जाती थी। मुझे डर है कि अपने शुरुआती मामलों में मैंने फ़ायदे के बजाय नुकसान ही ज़्यादा पहुँचाया था। मैं उन्हें जीवित मौत से कुछ हद तक बाहर तो निकाल लाया, परंतु अपने अज्ञान के कारण मैंने उन्हें फिर से उसी गर्त में चले जाने दिया। आप यह समझ लें कि मैं उनमें से हर एक से अलग तरीके से व्यवहार कर रहा था, क्योंकि मुझे लगता था कि हर एक का व्यक्तित्व अलग होता है। बाद में मुझे एहसास हुआ कि हालाँकि हम लोग अलग हैं, हालाँकि हम में से हर एक अनूठा है, परंतु हम सभी को जो चीज़ असफल कराती है, वह एक ही है, आत्मसम्मान का अभाव। आत्मसम्मान का यह अभाव एक शाश्वत बीमारी है, जो चिंता, अपराध बोध या हीन भावना की वजह से पैदा होती है। मनोविश्लेषक के अधिकांश विद्यार्थी इन तीन आम भावनात्मक समस्याओं को अच्छी तरह जान जाते हैं। इस क्षेत्र का ज्ञान न होने के कारण मैं यह बात बड़ी मुश्किल से सीख पाया। गटर में, कचरे के ढेर में और फिर अपनी पुस्तकों से। और जब आपने आम समस्याएँ पता कर ली तो क्या आपने कोई ऐसा स्टैंडर्ड तरीका भी खोजा जिससे सभी को लाभ हो सके? हाँ, इंसान ने जब से अपने पैरों पर चलना शुरू किया है, तब से वह आत्मसम्मान की न सुलझने वाली गुत्थी को सुलझाने की कोशिश कर रहा है। बुद्धिमान लोग इस बीमारी और इसके इलाज के बारे में हज़ारों सालों से लिखते चले आ रहे हैं। ये सभी लोग एक से समाधान सुझाते हैं, परंतु हम उनके सुझावों को नजरअंदाज कर देते हैं। जब मुझे सच्चाई समझ में आई तो मैंने इस अपार्टमेंट में अपनी पुस्तकों के साथ कई महीने बिताए। मैंने सफलता और सुख के सच्चे रहस्यों को संक्षेप में ऐसे शब्दों में भरा, जो उतने ही आसान हो जितनी आसान यह सच्चाइयाँ थी। यह रहस्य इतने आसान है कि अपनी समस्याओं का जवाब ढूंढ रहे ज़्यादातर लोग शायद ही इन्हें पहचान पाए। शायद ही कभी लोग बाग सुखी और अर्थपूर्ण जीवन जीने के लिए इन आसान से नियमों का पालन करने का मन बनाए। ऐसे कितने नियम हैं? केवल चार। महीनों की मेहनत और पहाड़ जैसे नोट्स इकट्ठे करने के बाद यह सारे नियम केवल कुछ पेज में समा गए। इनमें मेरी मेहनत का सार है, सफलता के आसान रहस्यों का निचोड़ है। फिर मैंने खुद को याद दिलाया कि एक औंस सोने को हासिल करने के लिए कई टन मिट्टी हटाना पड़ता है। इसके बाद मैं अपनी खोज को दुनिया तक ले गया और इसका प्रयोग अपने तरीके से किया और यह नियम कभी असफल नहीं हुए। आपके पास अब भी वे चार नियम लिखे हुए हैं?
जब मैंने अपना काम खत्म किया तो मैं ब्रॉडवे के एक छोटे प्रिंटर के पास गया। उन्होंने मेरे बताए फॉर्मेट में इसे टाइप किया और इसकी सौ प्रतियाँ बना दी। फिर मैंने हर कॉपी पर एक से लेकर सौ तक नंबर डाले। आपने यह नियम किस तरह बांटे? कहीं ऐसा तो नहीं कि आप हर असफल आदमी को वह कागज़ थमा देते थे? अरे नहीं, इंसान तब तक अपने आप को कचरे के ढेर में नहीं फेंकता जब तक कि उसे इस बात का एहसास न हो जाए कि इस दुनिया में कोई भी सचमुच उसकी परवाह नहीं करता। जब भी मैं किसी ऐसे आदमी से मिलता हूँ जिसे मदद की ज़रूरत है तो मैं पहले तो उसे यह विश्वास दिलाने की कोशिश करता हूँ कि दो लोग हैं जो परवाह करते हैं, ईश्वर और मैं, एक स्वर्ग में और दूसरा धरती पर। इसके बाद जब मैं उन्हें विश्वास दिला देता हूँ कि मैं सचमुच उनकी परवाह करता हूँ और उनकी मदद करना चाहता हूँ, जब वे मुझ पर भरोसा करने लगते हैं, तब मैं उन्हें बताता हूँ कि मेरे पास एक बहुत खास दस्तावेज़ है, जिसमें ईश्वर का संदेश है। मैं उन्हें बताता हूँ कि मैं उनसे सिर्फ़ इतना चाहता हूँ कि वे ईश्वर के इस संदेश को हर दिन 20 मिनट तक पढ़ें, सोने जाने के ठीक पहले, और उन्हें यह काम सौ रातों तक लगातार करना है। हालाँकि इसे पढ़ने में 20 मिनट लगते हैं, परंतु यह एक छोटी कीमत है, खासकर उन लोगों के लिए जिनके समय का वैसे भी कोई मूल्य नहीं है। इसके अलावा ऐसा करने से वे यह जान जाएँगे कि किस तरह खुद को कचरे के ढेर से निकालकर वे लोग विश्व का महानतम चमत्कार कर सकते हैं। वे जीवित मृत्यु के जाल से मुक्त होकर फिर से पूरी तरह जीवित हो जाएँगे, अपने सपने सच कर पाएँगे और जीवन की सच्ची समृद्धि हासिल कर सकेंगे। दूसरे शब्दों में, ईश्वर का संदेश हर दिन उनके गहन अवचेतन मस्तिष्क में जाएगा जो कभी नहीं सोता, और इस तरह वे खुद अपने रैक पिकर बन जाएँगे। अपनी मदद खुद करने से बेहतर कुछ हो ही नहीं सकता। ईश्वर का संदेश? क्या इससे उन्हें डर नहीं लगा? खासकर तब जब आपकी आवाज़ और हुलिया ऐसा है जैसा हम अक्सर ईश्वर के बारे में सोचते हैं। आपकी दाढ़ी, आपकी कद काठी, आपका अंदाज, आपकी आवाज़। मिस्टर ऑग, आप पहले ही एक तथ्य भूल रहे हैं। मैं इन लोगों को जीवित नरक से निकालता हूँ। वे सोचते हैं कि वे जीवन की लड़ाई हार चुके हैं। उन्हें पूरा विश्वास है कि वे अपनी मदद खुद नहीं कर सकते। वे उस आदमी की हर बात मानने को तैयार होते हैं जो उनकी तरफ़ मदद का हाथ बढ़ाता है। यह हाथ आशा देता है। आशा? हाँ। क्या आप उस प्रसिद्ध परफ्यूम निर्माता की कहानी जानते हैं जिसने अपने रिटायरमेंट डिनर में अपनी सफलता का राज बताया था? किसी ने उससे पूछा कि उसकी सफलता का रहस्य क्या था। उसने अपने श्रोताओं को बताया कि वह अच्छी खुशबू या पैकिंग या व्यापारिक प्रचार प्रसार के कारण सफल नहीं हुआ। वह इसलिए सफल हुआ क्योंकि वही इकलौता परफ्यूम निर्माता था जिसने यह जान लिया था कि वह महिलाओं को बेहतरीन खुशबू या ग्लैमर या सेक्सुअल आकर्षण नहीं बेच रहा था।
वह उन्हें जो चीज़ बेच रहा था, वह थी आशा। बहुत बढ़िया। अब वापस ईश्वर के संदेश पर। दरअसल मिस्टर ऑग, जब मैं यह दस्तावेज़ उनके हाथ में सौंपता हूँ तो उन्हें लगता है कि यह संदेश नहीं है, बल्कि यह ईश्वर का मेमोरेंडम है। मैंने इस दस्तावेज़ को ऑफ़िस के मेमोरेंडम के फॉर्मेट में छपवाया है। मैं हंसने लगा। ईश्वर का मेमोरेंडम? साइमन? क्यों नहीं? बहुत पहले ईश्वर ने दो टेबलेट पर दस कमांडमेंट खुदवाकर मोजेस को माउंट सिनाई पर दिए थे। बाद में उसने सम्राट बेलसाजर के महल की दीवार पर चेतावनी लिखवाई थी। अगर आज वह हम तक कोई लिखित संदेश पहुंचाना चाहे तो आज वह किस तरह से पहुंचाएगा? लिखित संप्रेषण का सबसे आधुनिक रूप क्या है? मेमोरेंडम? बिल्कुल। वे संक्षिप्त होते हैं, शाश्वत होते हैं, व्यवहारिक होते हैं और उन्हें दुनिया के लगभग हर देश में पाया जा सकता है। हमारा देश मेमोरेंडम के भरोसे ही चल रहा है, या शायद उनके बावजूद चल रहा है। हर दिन कर्मचारियों को अपने सुपरवाइजर के निर्देश मेमोरेंडम के रूप में मिलते हैं। मेमोरेंडम बुलेटिन बोर्ड पर टंगे रहते हैं, पंच प्रेस पर टेप से जुड़े रहते हैं और लाखों करोड़ों ऑफिसों में इस मेज से उस मेज पर घूमते रहते हैं। मेमोरेंडम इस पीढ़ी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और इसलिए अगर जल्दबाजी से भरी इस दुनिया में कोई किसी जरूरतमंद आदमी को ईश्वर का संदेश देना चाहे तो सुख और सफलता के चार रहस्यों को बताने का इससे अच्छा साधन क्या हो सकता है कि उन्हें ईश्वर का संक्षिप्त मेमोरेंडम कहा जाए। उसके इस बात ने मुझे इतना हिलाकर रख दिया कि मैं यह भूल गया कि मैंने यह मुद्दा क्यों उठाया था। मैंने अपने आप से कहा, ईश्वर की तरफ़ से मेमोरेंडम? साइमन ने मेरी बात सुन ली और किताबों के ढेर की तरफ़ इशारा किया। क्यों नहीं? मैंने तुम्हें पहले भी कई बार अपना यह सिद्धांत बताया है कि बहुत सी पुस्तकों को लिखने में ईश्वर का हाथ रहा है। मैंने तो केवल उनके सार को लिया है, बिचौलियों को हटा दिया है और ईश्वर की तरफ़ से सीधे संदेश दिया है। मेरे दोस्त, मैं इस तरह के मामलों का विशेषज्ञ तो नहीं हूँ, परंतु ज़्यादातर लोग इसे ब्लास्फेमी या इस निंदा कहेंगे। बूढ़े आदमी ने इस तरह सिर हिलाया जैसे कोई वयस्क आदमी किसी बच्चे के सामने हिलाता है, जो आसान से बात को नहीं समझ पा रहा है। यह ब्लास्फेमी या इस निंदा क्यों है? इस निंदा तो वह होती है जिसमें ईश्वर के बारे में कोई गलत या अप्रिय बात कही जाए। मेरे संदेश में तो प्रेम है, आदर है और अपने व्यक्तिगत लाभ का जरा भी विचार नहीं है। और यह काम करता है। यह कैसे काम करता है साइमन? कहीं आप यह तो नहीं कहना चाहते कि सिर्फ़ 20 मिनट के मेमोरेंडम को पढ़ने से, चाहे वह ईश्वर की तरफ़ से हो या किसी और की तरफ़ से, कोई इंसान अपने जीवन को बेहतर बना सकता है, बदल सकता है। क्या किसी चीज़ को पढ़ने से हम पर इतना अच्छा या बुरा प्रभाव पड़ सकता है?
मुझे याद है कि मैंने हाल ही में अपराध कमीशन की रिपोर्ट पढ़ी थी, जिसमें एक सदस्य ने कहा था कि अश्लील साहित्य पढ़ने और अपराध करने के बीच कोई संबंध नहीं है, और जहाँ तक उसे मालूम है, अश्लील पुस्तक को पढ़कर आज तक कोई भी युवती गर्भवती नहीं हुई और किसी युवक को कोई यौन रोग नहीं हुआ है। मिस्टर रॉग, जिस आदमी ने ऐसी बात कही है, वह बहुत ही मूर्ख है और उसे दुनिया की समझ नहीं है। याद रखिए, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि इंसान के विचार उसके कार्यों और उसके जीवन को प्रभावित करते हैं। मैं मानता हूँ कि एक बार 20 मिनट का संदेश पढ़ने से कोई खास फ़ायदा नहीं होगा, परंतु इसी संदेश को हर रात सोने से पहले पढ़ने से आपके मस्तिष्क के कई बंद रास्ते खुल जाते हैं और पूरी रात यह विचार आपके अस्तित्व के सभी स्तरों में तह तक पहुँच जाते हैं। अगले दिन जब आप जागते हैं तो आप अवचेतन मन से प्रतिक्रिया करना शुरू करते हैं। पहले तो आपको इसका आभास नहीं होता कि आप पिछली रात को पढ़े संदेश पर प्रतिक्रिया कर रहे हैं, परंतु धीरे धीरे आप बदलने लगते हैं। जब यह संदेश शब्दों और विचारों से परिवर्तित होकर आपके कार्यों और प्रतिक्रियाओं में बदल जाता है, यह असफल नहीं हो सकता, बशर्ते कि आप इसे हर रात पढ़ें और अपने दिमाग में बिठा लें। परंतु साइमन, हमारे पास हज़ारों वर्ष से दस कमांडमेंट्स हैं और इसके बावजूद दुनिया का हाल इतना बुरा है। मिस्टर ऑग, कमांडमेंट्स को दोष मत दो। कितने लोग उन्हें पढ़ते हैं, कितने लोग उन्हें जानते हैं। मिसाल के तौर पर क्या आप सभी दस कमांडमेंट्स दोहरा सकते हैं? मैंने अपना सिर इनकार में हिलाया और इस समय तक मैंने अपना मौलिक विचार लगभग छोड़ दिया था, जिस वजह से मैंने यह चर्चा छेड़ी थी। फिर भी मैंने रास्ता खोजने की कोशिश जारी रखी। साइमन, आप कहते हैं कि आपने सौ लोगों की मदद की। आपने यह भी कहा कि आपने द गॉड मेमोरेंडम की सौ प्रतियाँ छपवाई थी और उन पर नंबर डाले थे। इसका मतलब है कि अब आपके पास इसकी एक भी प्रति नहीं बची है। हाँ, अपनी मास्टर कॉपी को छोड़कर मेरे पास इसकी एक भी प्रति नहीं है। क्या आप इसे दोबारा छपवा रहे हैं? मिस्टर ऑग, मैं बूढ़ा हो चुका हूँ और इस धरती पर मेरे दिन अब लगभग पूरे हो चुके हैं। और जैसा मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि रैग पिकर्स अब बहुत कम संख्या में बचे हैं। अब समय आ गया है कि मैं अपने जैसे और लोगों को तैयार करने का महान प्रयास करूँ। अब समय आ गया है कि मैं अपने जैसे और लोगों को तैयार करने का महान प्रयास करूँ, ताकि मेरे मरने के बाद भी मेरा काम चलता रहे। किस तरह साइमन? मैं आपके सामने एक प्रस्ताव रख, रखना चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि ईश्वर के मेमोरेंडम की मास्टर कॉपी की किस्मत में जो लिखा है वह पूरा हो जाए।
जो शायद पहले से ही तय है। कैसे? आपकी पुस्तक के अंत में दुनिया का महानतम salesman, जो मेरी ही तरह बूढ़ा था, सफलता के दस ताड़पत्रों को एक खास आदमी को देता है। क्या यह उचित नहीं होगा कि आपकी पुस्तक के हीरो और मेरे बीच इतनी रहस्यमयी समानताओं और संयोगों के बाद हमें एक और समानता हो जाए? साइमन, मैं आपकी बात का मतलब नहीं समझा। अगर आप चाहें, अगर आपको मंजूर हो तो मैं ईश्वर के मेमोरेंडम की मास्टर कॉपी एक खास आदमी को देना चाहूँगा। आपको, अगर यह आपको अच्छा लगे, अगर आपको विश्वास हो कि इससे दूसरों को मदद मिल सकती है, जैसा कि मुझे विश्वास है, तो आप इसे अपनी अगली पुस्तक में छपवा सकते हैं। इस तरह यह पूरी दुनिया में जाकर हज़ारों, शायद लाखों लोगों को लाभ पहुँचा सकता है, जो आपकी पुस्तक के माध्यम से इसे पढ़ेंगे। एक बूढ़ा रैग पिकर अपनी संख्या बढ़ाने का इससे बेहतर तरीका किस तरह खोज सकता है? क्या उसने मेरे मन की बात समझ ली थी? या यह भी एक और असंभव सा संयोग था कि वह अपने मेमोरेंडम को मुझे सौंपने का प्रस्ताव उसी वक्त रखे जब मैं उससे यह सौंपने का आग्रह करने वाला था। मैं नहीं जानता था कि क्या कहूँ। मैं नहीं जानता था कि क्या कहूँ, साइमन। मैं इससे सम्मानित महसूस कर रहा हूँ कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि मैं आपके संदेश को जनता तक पहुँचा सकूँ। इसके लिए आपसे उपयुक्त और कोई हो ही नहीं सकता, परंतु जल्दबाजी में इस बारे में कोई भी फैसला मत करना। कुछ दिनों तक मेरे प्रस्ताव पर विचार कर लीजिए। अभी बहुत समय पड़ा है। और हाँ, अगर आप ईश्वर के मेमोरेंडम को स्वीकार कर लेते हैं तो मैं आपसे किसी भी सम्मानित लेखक की तरह बदले में पारिश्रमिक भी लूँगा। पैसा? ठीक है। नहीं नहीं, आप समझे नहीं। मैं पैसे के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। अगर आप चाहते हैं कि ईश्वर का मेमोरेंडम आप तक पहुँचे तो पहले तो आपको मुझसे यह वादा करना होगा कि दुनिया को सौंपने से पहले आप इसे अपने निजी जीवन में उतारेंगे। आप अद्भुत और संवेदनशील व्यक्ति हैं, मिस्टर ऑग, परंतु आपकी आँखों में ऐसा कुछ है जो मुझे बताता है कि सफलता के बावजूद आपको अब तक शांति या संतुष्टि या पूर्णता नहीं मिली है। दुनिया दुनिया आपकी प्रशंसा करती है, परंतु आप अपनी प्रशंसा नहीं करते। आपके हाव भाव से लगता है कि आप में भी मूक निराशा की वह भावना है जिससे मैं अच्छी तरह वाकिफ हूँ। आप में कोई चीज़ अधूरी है और मुझे डर है कि अगर आप अपनी दुनिया को नए सिरे से नहीं रचेंगे तो देर सबेर आप विस्फोटक हो जाएँगे। अगर आप विस्फोटक विस्फोटक हो जाएँगे तो दुनिया वाले आपको कचरे के ढेर पर डाल देंगे और आपको बचाने के लिए यह बूढ़ा रैग पिकर वहाँ नहीं होगा। ऐसा नहीं होना चाहिए। रोकथाम का एक औंस इलाज के एक पौंड जितना है। इसलिए जब आपको ईश्वर का मेमोरेंडम मिले तो आपको इस बात के लिए तैयार होना पड़ेगा कि आप सबसे पहले तो इसके सहारे सुख और मन की शांति की अपनी तलाश पूरी करें। इसके बाद और केवल इसके बाद आप इसे उन लोगों तक पहुंचाएँगे जो यह संदेश सुनने के लिए तैयार हैं। उन लोगों के पास जिनके पास देखने के लिए आँखें हैं और सुनने के लिए कान है और खुद की मदद करने की इच्छा है। ठीक है साइमन, मिस्टर ऑग, आप में महान संभावनाएँ हैं, आप में दुर्लभ प्रतिभा है, आपको बर्बाद नहीं होना चाहिए। मैं जानता हूँ कि मेरे रहते ऐसा नहीं हो सकता। साइमन, आपके शब्द मुझे बहुत विनम्र, बहुत बौना महसूस करा रहे हैं। आप बौने नहीं हैं मेरे दोस्त। देखिए, देखिए तो सही, मैंने आपकी पुस्तक को कहाँ रखा है। मैंने अपना सिर घुमाया और उसके हाथ के इशारे की तरफ़ निगाह डाली। उसका इशारा लिविंग रूम में रखे किताबों के ऊँचे ढेर की तरफ़ था, जहाँ ईश्वर के हाथ वाली किताबें रखी थी। वहाँ किताबों के ढेर पर सबसे ऊपर मेरी पुस्तक रखी हुई थी। लेसन फाइव। पूरी गर्मी और शरद ऋतु में ईश्वर के मेमोरेंडम के बारे में दोबारा कभी चर्चा नहीं हुई। इस दौरान हमारी दोस्ती धीरे धीरे और गहरी होती गई और प्रेम के बंधन में बदल गई। हर शाम मैं साइमन के घर चला जाता था और कई बार तो लंच में भी यह मेरे सप्ताह की प्रमुख घटनाएँ होती थी। साइमन का सादा सा घर मेरे लिए हर काम के दिन में शांति का झरना था। सप्ताह के आखिर में छुट्टी के दिनों में मुझे उससे दूर रहने का एहसास सताता रहता था, परंतु न जाने क्यों मैंने किसी और से उसके बारे में चर्चा नहीं की। अपने परिवार को भी उसके बारे में नहीं बताया, न ही सक्सेस अनलिमिटेड में किसी से उसका ज़िक्र किया। साइमन मेरा अभिभावक, मेरा अध्यापक, मेरा बिज़नेस सलाहकार, मेरा साथी, मेरा मार्गदर्शक, मेरा पुजारी, मेरा पादरी, मेरा गुरु, मेरा डेल्फिक ऑरिकल सब कुछ था। मैं अपने बिज़नेस आमंत्रण ठुकरा देता था और सामाजिक कार्यक्रमों को छोड़ दिया करता था, क्योंकि मैं उसके साथ समय गुजारना चाहता था। मैं वाकई उसके पैरों के पास बैठकर उसकी बात सुनता था और वह हर विषय पर मुझे उसी तरह लेक्चर दिया करता था जैसे कोई टीचर अपने विद्यार्थी को देता है। उसका ज्ञान अथाह था, उसका अनुभव व्यापक था। वह प्रेम, राजनीति, धर्म, साहित्य, मनोविज्ञान, प्रकृति और कई रहस्यमय विषयों जैसे पराभौतिक अनुभूति, ज्योतिष और भूत प्रेतों को हटाने जैसे विषयों पर भी बोला करता था।
बीच बीच में ऐसे सवाल पूछ लेता था या ऐसी बात कह देता था ताकि वह बोलता रहे। जिस विषय पर मैं उसके विचार जानना चाहता था, उसे मैं बड़ी सफ़ाई से चर्चा में शामिल कर देता था। फिलॉसफी और मनुष्य के व्यवहार पर उसकी ज्ञान की गहराई देखकर मैं हैरान था। वह मनुष्य की संतुष्टि की आदत, आत्मसम्मान के अभाव और औसत दर्जे में बने रहने की आदत की आलोचना करता था। वह मानता था कि यह दुनिया में जीने का आम तरीका बन गया है। उसने एक बार मुझसे पूछा कि क्या मुझे एहसास है कि उसकी बातें सुनने का अर्थ है प्री रैगपिकर कोर्स में हिस्सा लेना। ठीक उसी तरह जिस तरह की लोग प्री मेडिकल या प्री लॉ कोर्स करते हैं। फिर जल्दी से उसने मेरी उपस्थिति की प्रशंसा भी की और मुझे याद दिलाया कि मेरी ही तरह के लोग अंततः सर्वश्रेष्ठ रैग बिकर बनते हैं, जो खुद कचरे के ढेर पर रह चुके हैं और अपनी कब्र में से निकलकर फिर से जीवित हुए हैं। पाँच महीनों तक मैं देश की सबसे अच्छी यूनिवर्सिटी में अध्ययन करता रहा। प्रोफेसर साइमन पॉटर मुझे पढ़ाते रहे। मैं सुनता रहा और सीखता रहा। जब उन्होंने मुझे अपने फेवरेट लोगों के बारे में बताया, जिनमें से कुछ जीवित थे और कुछ मर चुके थे। उन्होंने रोचक और अनजाने प्रसंग और उद्धरण भी सुनाए, ताकि उनके सबसे प्रबल विषय को नाटकीय बनाया जा सके कि हम सभी में अपने जीवन को बेहतर बनाने की पर्याप्त योग्यता है और ईश्वर ने हमें किसी ऐसे गड्ढे में नहीं डाला है जहाँ से हम ऊपर नहीं उठ सकते। और अगर हम असफलता और आत्मदया के कैद खाने में खुद को बंदी बना लेते हैं तो हम ही जेलर हैं। केवल हमारे ही पास अपनी स्वतंत्रता की चाबी है। उसने कहा कि ज़्यादातर लोग जोखिम लेने से घबराते हैं, अनजाने काम करने या अनजाने क्षेत्रों में जाने से डरते हैं। बहुत कम लोग ही आगे बढ़ने के लिए जोखिम लेते हैं, परंतु ये मुट्ठी भर लोग भी लगातार अपनी इस प्रबल भावना से लड़ते हैं, जो उनसे बार बार कहती है कि वे फिर से अपनी पुरानी सुरक्षा के कैद खाने में पहुँच जाए, चाहे उनकी पुरानी ज़िंदगी कितनी ही निराशाजनक क्यों ना हो। सैमन ने बताया कि अमेरिका के महानतम मनोवैज्ञानिकों में से एक, अब्राहम मास्लो ने इसे जोना कॉम्प्लेक्स का नाम दिया था, जिसका अर्थ था असफलता की संभावना से बचने की आंतरिक इच्छा। वह निर्णय लेने का बहुत बड़ा हिमायती था। उसका कहना था कि सफल होने के लिए यह ज़रूरी है कि निर्णय लेने के बाद आप अपने पीछे के सारे पुल जला दे। सैमन ने मुझे वह प्रसंग सुनाया जिसमें महान सिकंदर ने ऐसी ही स्थिति का सामना किया था। एक बार सिकंदर अपनी सेना को लेकर दुश्मनों की सशक्त सेना से लड़ने जा रहा था। दुश्मन के सैनिकों की संख्या सिकंदर के सैनिकों से बहुत अधिक थी। चूँकि विजय की संभावना छीन थी, इसलिए सैनिक आगामी युद्ध को लेकर उत्साहित नहीं थे। जब वे समुद्र से जा रहे थे तो उनके मन में यह डर था कि वे जीवित नहीं लौटेंगे। जब सिकंदर की सारी सेना दुश्मन के किनारों पर उतर गई तो सिकंदर ने आदेश दिया कि उसके सारे जहाजों को जला दिया जाए। जब वापस लौटने की एकमात्र संभावना के प्रतीक उसके जहाज़ जल रहे थे तो सिकंदर ने खड़े होकर अपने सैनिकों से कहा, देखो, तुम्हारे जहाज़ जल गए हैं। उनकी राख समुद्र पर तैर रही है। इससे यह बात पक्की हो जाती है कि हम लोग जीतेंगे, क्योंकि जब तक हम नहीं जीतेंगे, तब तक हम में से कोई भी इस देश से वापस नहीं जा पाएगा। जवानों, जब हम घर जाएँगे तो हम दुश्मन के जहाजों में बैठकर घर चलेंगे। साइमन यह नहीं मानता था कि किसी को ऐसा काम करना चाहिए जो उसे दुखी करता हो या जिसमें उसका मन न लगता हो। उसने अपने तर्क के पक्ष में फॉकनर का कोटेशन देते हुए कहा, जीवन की अत्यंत दुखद बात यह है कि जिस इकलौती चीज़ को हम हर दिन आठ घंटे कर सकते हैं, वह है काम। हम एक दिन में आठ घंटे खा नहीं सकते, न ही एक दिन में आठ घंटे पी सकते हैं, न ही एक दिन में आठ घंटे तक सेक्स का आनंद ले सकते हैं। हम आठ घंटे तक सिर्फ़ काम कर सकते हैं। यही कारण है कि इंसान अपने आप को और बाकी सबको दुखी बनाता है। फिर इस विशिष्ट लेक्चर का संक्षेप देते हुए उसने कहा कि जो काम आपको दुखी करता हो, उस काम को छोड़ देना चाहिए। यह सच नहीं है, मिस्टर ऑग, कि लुढ़कता हुआ पत्थर काई इकट्ठी नहीं करता। लुढ़कता हुआ पत्थर काई इकट्ठी नहीं करता। लुढ़कता हुआ पत्थर काई भी इकट्ठी कर सकता है और इसके अलावा और चीज़ें भी इकट्ठी कर सकता है। उसने मार्क ट्वेन का उदाहरण देते हुए बताया कि अनुभव में हमारा विश्वास आमतौर पर ज़रूरत से ज़्यादा होता है। मेरे सामने तस्वीर खींच गई, जैसे सैमुअल एल क्लिमेंट्स ने अपने सलवटों भरे सफ़ेद सूट में कह रहे हो। हमें सावधान रहना चाहिए कि हम अनुभव से इसमें छुपी बुद्धिमानी की बात निकाल लें, परंतु उस बिल्ली की तरह नहीं जो एक गर्म स्टोव पर बैठ गई थी। वह दोबारा गर्म स्टोव पर फिर कभी नहीं बैठेगी, और यह अच्छा है, परंतु वह फिर कभी ठंडे स्टोव पर भी नहीं बैठेगी। उन लोगों के प्रति उसे कोई सहानुभूति नहीं थी जो अपनी बदहाली या बदकिस्मती के लिए शारीरिक बहाने या माहौल के बहाने बनाते थे। उसने मुझे याद दिलाया कि मिल्टन अंधा था, बिथोवन बहरा था, रूजवेल्ट को पोलियो था, लिंकन गरीब थे, चाइकोवस्की का विवाह दुखद था, आइजैक हेज के शुरुआती साल भयावह गरीबी में गुजरे, हेलन केलर न सुन सकती थी और न देख सकती थी, और आर्ची मूर भी कचरे घर में से ऊपर उठे। उन्होंने बताया कि जॉन बनियन ने पिलग्रिमेज प्रोग्रेस तब लिखी थी जब वे जेल में थे। चार्ल्स डिकेंस ने बर्तनों पर लेबल चिपकाए। रॉबर्ट बर्न्स और यूलिसिस एस ग्रांट ने अपनी शराबखोरी की आदत से संघर्ष किया और बेंजामिन फ्रैंकलिन ने 10 साल की उम्र में ही स्कूल छोड़ दिया। फिर उसने एड्डी रिकनबैकर का किस्सा सुनाया। एड्डी द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान समुद्र में 21 दिन तक पटियों पर तैरते रहे। उन्हें बचाने के बाद जब उनसे किसी ने पूछा कि उन्होंने इस घटना से सबसे बड़ा सबक क्या सीखा तो उनका जवाब था, मैंने सबसे बड़ा सबक यह सीखा कि अगर आपके पास पीने के लिए ताज़ा पानी है और खाने के लिए भोजन है तो आपको किसी और चीज़ की शिकायत कभी नहीं करना चाहिए। साइमन का तर्क था कि किसी व्यक्ति में ऐसा कोई दोष नहीं होता जिससे वह लाभ न उठा सके। साइमन का तर्क था कि किसी व्यक्ति में ऐसा कोई दोष नहीं होता जिससे वह लाभ न उठा सके। और एक बार उसने मुझे यह छोटी कहानी सुनाई। एक बार एक सुंदर हिरन अपने सींगों पर मोहित हो रहा था और अपने बदसूरत पैरों को हिकारत भरी नज़रों से देख रहा था। परंतु तभी एक शिकारी आया और हिरन के बदसूरत पैरों की वजह से वह सुरक्षित स्थान पर पहुँच गया। बाद में उसके सुंदर सींग किसी झाड़ी में फंस गए और शिकारी ने उसे मार डाला। साइमन ने मेरी तरफ़ घूरते हुए कहा, मिस्टर ऑग, जब भी आप देखें कि आप खुद को लेकर दुखी हो रहे हैं तो इस छोटी सी कहावत को याद कर लें। मैं दुखी था क्योंकि मेरे पास जूते नहीं थे, जब तक कि मुझे सड़क पर वह आदमी नहीं दिखा जिसके पैर ही नहीं थे। वह अमूर्त शब्दों का वर्णन करते समय हमेशा रंगीन सादृश्यों का प्रयोग करता था। एक बार जब मैंने उससे प्रेम का वर्णन करने के लिए कहा तो उसने कहा, कई साल पहले इंडियानापोलिस की रेस में एक बेहतरीन ड्राइवर अल अंसर फिसल गया और दीवार से जा टकराया। वह अपनी जलती हुई कार में बेहोश पड़ा था कि तभी कुछ ही सेकंड में वहाँ पर दूसरी कार भी फिसली और उसकी कार के पास ही रुक गई। इसके बाद कई और कारें भी गुजरी, जिनमें से कुछ तो दूसरी कार के बिल्कुल करीब से गुजरी। तभी अपनी कार से बाहर निकलकर गैरी बेटनहासन ने अंसर की कार तक पहुंचकर उसे बाहर निकाला और आग की लपटों से सुरक्षित निकाल लिया। मिस्टर बेटनहासन यह बात पूरी तरह भूल गए थे कि वे एक रेस में हिस्सा ले रहे थे, जिसके लिए उन्होंने बहुत सा धन खर्च किया था और महीनों की तैयारी की थी। साइमन के लिए यह कार्य प्रेम का जीता जागता सबूत था। ऑटो रेसिंग की दुनिया में साइमन का एक और फेवरेट था, स्टर्लिंग मॉस। थोरो के सूत्र वाक्य का उद्धरण देते हुए साइमन ने बताया कि मनुष्य का जन्म सफल होने के लिए हुआ है, असफल होने के लिए नहीं। बूढ़े आदमी ने इसके बाद मांस के स्पष्ट ब्रिटिश लहजे की नकल उतारते हुए कहा कि मनुष्य कोई भी लक्ष्य हासिल कर सकता है, बशर्ते कि वह उसकी कीमत चुकाने के लिए तैयार हो। उसने मांस के प्रसिद्ध कोटेशन को दोहराया। मुझे सिखाया गया है कि आप कुछ भी हासिल कर सकते हैं, अगर आप इसे पाने के लिए बाकी चीज़ों का त्याग कर सकें। चाहे आप जो भी करना चाहें, आप उसे कर सकते हैं, बशर्ते कि आप उसे बुरी तरह से करना चाहते हैं। और मैं इसमें विश्वास करता हूँ। मैं विश्वास करता हूँ कि अगर मैं एक मील की दूरी चार सेकंड में पूरी करना चाहूँ तो मैं ऐसा कर सकता हूँ। मुझे जीवन की बाकी सभी चीज़ों को भूलना और छोड़ना होगा, परंतु मैं चार मिनट में एक मील दौड़ सकता हूँ। मुझे विश्वास है कि अगर आदमी पानी पर चलना चाहे और जीवन में बाकी सभी चीज़ों को छोड़ दे तो वह यह काम भी कर सकता है। और हाँ, साइमन हमेशा कहता रहता था कि ज़्यादातर लोग जीवन में बहुत जल्दी ही हार मान लेते हैं। मिस्टर ऑग, कैलिफ़ोर्निया के सोनोमा में ड्राइविंग सिखाने के लिए बहुत बढ़िया स्कूल है। इसका नाम है बॉब बॉन्ड्यूरा स्कूल। उसमें सिखाने वाले कहते हैं कि हमारे देश की सड़कों पर ज़्यादातर ड्राइवर जब देखते हैं कि एक्सीडेंट होने वाला है तो वे अपनी कार को बहुत जल्दी छोड़ देते हैं। जब टक्कर होने वाली होती है तो वे ब्रेक लगाकर या स्टीयरिंग घुमाकर अपनी कार को या खुद को बचाने की कोशिश करने लगते हैं, जबकि टक्कर की गंभीरता को कम करने के लिए इस बीच बहुत कुछ किया जा सकता था। वे हार मान लेते हैं और वे इसकी कीमत चुकाते हैं। यही हाल ज़्यादातर लोगों का है, जो आम जीवन में भी ऐसा ही करते हैं। फिर वह खड़ा होकर भी की तरह अपनी दोनों उंगलियों को फैलाता था और विंस्टन चर्चिल के वह शब्द कहता था, जो उसके हिसाब से सफलता का महानतम रहस्य है, और यह रहस्य सिर्फ़ छह शब्दों का है। कभी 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 हिम्मत मत हारो। हालाँकि चर्चा के दौरान वह अक्सर दूसरे विषयों पर चला जाता था, परंतु आखिर में वह हमेशा अपने प्रिय विषय पर लौट आता था कि मनुष्य में आत्मसम्मान कितना कम होता जा रहा है, जिसका परिणाम यह होता है कि वह ज़िंदा रहते हुए भी मुर्दों के समान जीवन बिताता है। उसे उन जीवित मृत्यु से, उसे उन जीवित मृत्यु से सबसे अधिक कुंठा होती थी, जो आखिरकार आत्महत्या में बदल जाती थी। इन मौतों को वह रोक नहीं सका, क्योंकि जैसा उसका कहना था, वह हर कहीं नहीं रह सकता था और इस दुनिया में पर्याप्त रैग पिकर नहीं थे। मिस्टर ऑग, अपनी घड़ी की तरफ़ देखें, अपने दिमाग में इस समय को बिठा लें और फिर इसे याद रखें। कल रात इसी समय तक इस देश में 950 लोग अपनी जान लेने की कोशिश करेंगे। जरा सोचिए, और क्या आपको मालूम है, सौ से अधिक लोग अपनी कोशिशों में सफल भी होंगे। फिर उसने कुर्सी की बाह पर हाथ मारकर आगे कहा, यहीं पर बात खत्म नहीं हो जाती। अगले 24 घंटों में 40 लोगों को हेरोइन की लत लग जाएगी, सैंतीस शराब की वजह से मरेंगे और 4000 लोग कल इसी समय तक मानसिक रोगों से ग्रस्त हो जाएँगे। इसके अलावा और भी तरीकों से हम यह बताते हैं कि हम यह भूल चुके हैं कि हम कितनी अद्भुत रचना है। अगले 24 घंटों में लगभग 6000 बीमार और दुविधाग्रस्त लोग शराब के नशे और असामाजिक व्यवहार के लिए हिरासत में लिया जाएगा और 150 लोग तेज गाड़ियाँ चलाकर यह साबित करेंगे कि उनकी नज़र में उनकी जान कितनी कम कितनी कम कीमती है, जिस वजह से उनकी और दूसरे लोगों की जान चली जाएगी। मिस्टर ऑग, क्या आप जानते हैं कि इस स्थिति का कारण क्या है? यह यहाँ और पूरे विश्व में क्यों फैलती है और बढ़ती जा रही है? मैंने अपना सिर हिलाया और इंतज़ार किया, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि हम आज जैसे हैं, हम उससे बेहतर हो सकते हैं। हाँ, यह सच है कि ज़्यादातर इंसान इस छुपी हुई भावना को शब्दों में बयान नहीं कर सकते, परंतु हर इंसान के भीतर ऐसी कोई चीज़ मौजूद होती है जो उसे जानवरों से पूरी तरह अलग करती है। और यही चीज़ जो लगभग हमारी दूसरी अंतरात्मा होती है, हमें अपने नीरस जीवन के अप्रत्याशित क्षणों में याद दिलाती रहती है कि हम अपनी संपूर्ण संभावना के हिसाब से नहीं जी रहे हैं। यह तार्किक है कि अगर हम जानते हैं कि हम बेहतर कर सकते हैं और हम बेहतर नहीं कर रहे हैं, अगर हम जानते हैं कि हमें अधिक भौतिक चीज़ों, चीज़ें कमाना चाहिए और हम ऐसा नहीं कर रहे हैं, अगर हम जानते हैं कि हमें ज़्यादा मुश्किल और तनख्वाह वाली नौकरी करना चाहिए और हम नहीं कर रहे हैं, तो उस आदमी के बारे में हमारी राय अच्छी नहीं होती जो इस तरह असफल हो चुका है और उस पर हमारे नाम का लेबल लगा हुआ है। धीरे धीरे हम उस आदमी से नफरत करने लगते हैं। क्या आप मास्लो के बारे में जानते हैं मिस्टर ऑग? उनकी लिखी हुई बातें मैं ज़्यादा नहीं समझ पाया हूँ साइमन। अगर आप धीरे धीरे और सोचते हुए पढ़े तो मास्लो को समझना आसान है। मास्लो ने एक बार लिखा था कि लोग दो तरह के काम करते हैं, या तो अच्छे और बढ़िया काम जिनकी वजह से उनमें आत्मसम्मान बढ़ता है, या फिर घटिया और निंदनीय काम जिनकी वजह से वे खुद को निरर्थक, किसी के द्वारा न चाहा जाने वाला और निंदनीय महसूस करते हैं। मेरे विचार से मास्लो आगे तक नहीं गया। मेरा मानना है कि अधिकांश लोग बिना कोई घटिया या निंदनीय काम किए ही खुद को निरर्थक, किसी के द्वारा न चाहा जाने वाला और निंदनीय समझने लगते हैं। अपने काम में लापरवाही, अपने हुलिये के बारे में परवाह न करना, जीवन में अपनी स्थिति में सुधार करने के लिए थोड़ी ज़्यादा देर तक न पढ़ना या काम न करना या अनावश्यक शराब पीना या हज़ार तरह के दूसरे मूर्खतापूर्ण छोटे छोटे काम करना उनमें आत्मसम्मान की कमी पैदा कर देता है। वे अपने पहले से घायल आत्मछवि को और भी घायल कर देते हैं और अपने आप से और ज़्यादा नफरत करने लगते हैं। हम में से अधिकांश में केवल मरने की इच्छा नहीं होती, हम में असफल होने की इच्छा भी होती है। कई बार साइमन एक लेखक के द्वारा दूसरे लेखक के दिए गए कोटेशन का उल्लेख भी करता था।
हम सब दुखी हैं। Mister Ogg, Henry Miller Tolstoy के इस वाक्य से बुरी तरह प्रभावित था। अगर आप दुखी हैं, और मैं जानता हूँ कि आप दुखी हैं, परंतु साइमन, हम में से ज़्यादातर लोग सिर्फ़ इसलिए दुखी हैं क्योंकि हमारे पास समस्याएँ हैं। मैं आपको अभी इस शहर के एक अस्पताल में ले जा सकता हूँ, जहाँ बहुत से लोग भर्ती हैं और वे बेहद सुखी लोग हैं। वे हर समय हँसते रहते हैं, वे अपनी समस्याओं का सामना नहीं करते और उनकी खिड़कियों पर छड़ लगी हुई है। मैं यह सुझाव नहीं दे रहा हूँ कि हम एक असंभव सी हमेशा सुख से भरे जीवन की कल्पना कर लें, जो हमारे सामने समस्याएँ ही न आने दे। यह असंभव है। समस्याएँ चाहे छोटी हो या बड़ी, हम में से हर एक के सामने आएँगी और तब तक आती रहेगी जब तक हम जीवित रहेंगे। नॉर्मन विंसेंट पील ने एक बार कहा था कि उन्होंने एक ही बार ऐसे लोगों को देखा था जिनके पास समस्याएँ नहीं थी जब वे कब्रिस्तान गए थे। नहीं, सुख हर दुख का इलाज नहीं है, पर यह दुख से हमारा बचाव ज़रूर करता है। यह हमें अपनी समस्याओं का सामना करने और उनसे जूझने के योग्य बनाता है, ताकि हम मानव जाति की प्रगति की दौड़ में हार न मान लें और अपने आत्मसम्मान को कम न कर लें। और हार मानने का अंतिम स्वरूप है आत्महत्या। हम लोग अपनी समस्याओं का सामना करने में इतने अक्षम क्यों हैं, साइमन? हम इतने दुखी क्यों हैं, जबकि सुखी रहने के सारे साधन हमारे चारों तरफ़ बिखरे हुए हैं? क्या यह भी ओरिजिनल सिन की तरह का कोई सांप है जो उससे भी बड़ा सांप सिद्ध हो रहा है? हम दुखी क्यों हैं? मैं आपकी कही बात को दोहराना चाहूँगा। हम इसलिए दुखी हैं क्योंकि हमें आत्मसम्मान नहीं है, आत्मगौरव का भान नहीं है। हम इसलिए दुखी हैं क्योंकि हम यह नहीं मानते कि हम एक विशेष चमत्कार हैं, ईश्वर की खास रचना है। हम जानवर बन चुके हैं, एक संख्या बन चुके हैं, पंच कार्ड, नौकर, अपराधी बन चुके हैं। हम शीशे में देखते हैं और हमें वे ईश्वरीय विशेषताएँ नहीं दिखती जो पहले बहुत स्पष्टता से नज़र आती थी। हमने अपने आप में विश्वास करना छोड़ दिया है। हम उन नग्न बंदरों में विकसित हो चुके हैं जिनके बारे में डेजमंड मॉरिस ने लिखा था। यह कब हुआ? मैं ठीक से तो नहीं जानता, परंतु मेरी एक परिकल्पना है। मुझे लगता है कि शायद यह कॉपरनिकस के साथ शुरू हुआ है। कॉपरनिकस? पोलैंड का खगोल शास्त्री? हाँ, दरअसल वह एक डॉक्टर था। खगोल विज्ञान तो उसका सिर्फ़ शौक था। कॉपरनिकस से पहले लोग यह विश्वास करते थे कि वे ईश्वर की बनाई सृष्टि के केंद्र में हैं और ऊपर बनाई गई रोशनियाँ उन्हें आनंद और प्रकाश देने के लिए है। परंतु कॉपरनिकस ने यह सिद्ध कर दिया कि हमारा ग्रह किसी चीज़ के केंद्र में नहीं है और पृथ्वी धूल और पत्थर की छोटी सी गेंद है।
जो अंतरिक्ष में घूम रही है और इसे पृथ्वी के आकार से कई गुना बड़ा आग का गोला अपनी कैद में रखे हुए है। इसने हमारे अहंकार को बहुत बड़ा धक्का पहुँचाया। हमने इस प्रतिभाशाली आदमी की खोज को कई सदियों तक मानने से इनकार कर दिया। हमने वह कीमत चुकाने से इनकार कर दिया कि हम ईश्वर के विशेष पुत्र पुत्रियाँ नहीं हैं। इसलिए हमने उसकी बात को नहीं माना। हम सुनने को भी तैयार नहीं हुए। और फिर 400 साल बाद हमारा आत्मगौरव एक बार फिर बुरी तरह घायल हुआ। ग्रेट ब्रिटेन में एक प्रतिभाशाली नेचुरलिस्ट डार्विन ने यह बताया कि हम लोग ईश्वर की विशेष संतति नहीं है, बल्कि हमारी जड़ें जानवरों में है, जिनसे हमारा विकास हुआ है। उसने हमारे आत्मगौरव के घाव पर नमक छिड़कते हुए यह भी कहा कि हमारी उत्पत्ति जानवरों से हुई है। हमारे लिए यह कड़वी गोली निगलना बहुत ही कठिन था। कई स्थानों पर तो इंसान इसे आज भी नहीं निगल पाए हैं, परंतु यह कई लोगों के लिए वरदान साबित हुआ, क्योंकि अब विज्ञान मनुष्य के पार्श्विक व्यवहार को जान रहा था और उसे मान्यता देकर उसे माफ़ कर रहा था। आखिरकार जब हम केवल जानवर हैं तो आप हमसे क्या आशा कर सकते हैं? इस तरह हमारी आत्मछवि, हमारा आत्मगौरव, हमारा आत्मप्रेम दुख और नर्क की तरफ़ की सीढ़ी पर कुछ पायदान और गिर गया। डार्विन ने हमें जानवरों का परमिट दे दिया। डार्विन के बाद डार्विन के बाद फ्रायड। इस आदमी ने हमारे आत्मगौरव के घर की कुछ और खिड़कियाँ तोड़ दी। फ्रायड ने हमें बताया कि हम अपने कई कामों और विचारों को नियंत्रित करने में असमर्थ रहते हैं और उन्हें समझने में भी असमर्थ रहते हैं, क्योंकि वे प्रेम और घृणा और दमन से जुड़े हमारे बचपन के अनुभव से उत्पन्न होते हैं। हमने अपने बचपन के अनुभवों को अपने अवचेतन मस्तिष्क में गहराई से दबा दिया है। हमें इसी बात की ज़रूरत थी। अब हमारे पास विश्व के सबसे प्रतिभाशाली मेडिकल अधिकारी का लाइसेंस था, जिसकी मदद से हम अपने साथ और दूसरों के साथ जो चाहे कर सकते थे। हमें अपने कामों के लिए किसी तार्किक स्पष्टीकरण की ज़रूरत नहीं रह गई थी। सिर्फ़ काम करो और परिणामों को परिणामों को लिए अपने पिता या अपनी माता को जिम्मेदार ठहरा दो। साइमन, मैं यह निश्चित करना चाहता हूँ कि मैं आपकी बात समझ गया हूँ। आप यह कहना चाहते हैं कि एक समय ऐसा था जब मनुष्य अपने ईश्वर से ज़्यादा करीब था, जब उसे यह विश्वास था कि वह सचमुच एक अद्भुत रचना है, एक ऐसी रचना जिसे ईश्वर ने अपने स्वरूप में गढ़ा है। परंतु धीरे धीरे मनुष्य ने ऐसी खोज की जिससे उसका अपनी उच्च अवस्था के बारे में भ्रम टूट गया और आखिरकार वह यह सोचने लगा, अगर हम लोग ईश्वरीय नहीं हैं, अगर हम ईश्वर के संसार के केंद्र में नहीं हैं, अगर हम सचमुच केवल पशु हैं और अगर हम अपने कई कामों को समझ नहीं सकते या नियंत्रित नहीं कर सकते, तो फिर हमारा महत्व उतना ही है जितना कि हमारे बगीचे में लगी खरपतवार का। अगर हम वास्तव में बहुत महत्वपूर्ण नहीं है तो फिर हम अपने आप पर किस तरह गर्व कर सकते हैं? और अगर हमें अपने आप पर गर्व नहीं है तो फिर हम खुद को पसंद कैसे कर सकते हैं? और अगर हम अपने आप को पसंद नहीं करते तो फिर ऐसे आदमी के साथ जीवन किस तरह गुजार सकते हैं? इसलिए क्यों ना हम अपने आप से मुक्ति पालें। हम ज़्यादा तेज गाड़ी चलाएँ या ज़्यादा शराब पिएँ या ज़्यादा खा लें या जानबूझकर ऐसे गलत काम करें ताकि हमें नौकरी से निकाल दिया जाए और हम कोने में बैठकर अपने अंगूठे चूसते हुए खुद से कह सके कि हम महत्वहीन हैं। इसलिए इस बात की क्या परवाह करना? क्या आपका यही मतलब है? बिल्कुल। अब मेरी बारी थी। अब मैं आत्मगौरव के कफन में एक और किल ठोकना चाहता हूँ, साइमन। चाहे इसे जब भी सही साबित किया जाए। क्या आप प्रोफेसर एडवर्ड ड्यूई और पिट्सबर्ग यूनिवर्सिटी में उनके foundation for the study of cycle से परिचित हैं? हाँ, कई साल पहले मैंने उनके फाउंडेशन की मासिक पत्रिका साइकिल्स के बहुत से पुराने अंक खरीदे थे। मैंने उन अंकों को यहीं कहीं पैक करके रख दिया था। आप उनके बारे में क्या कहना चाहते हैं, मिस्टर ऑग? प्रोफेसर ड्यूई ने अपने जीवन के 40 साल एक अध्ययन में लगा दिए हैं। वे यह जानना चाहते थे कि हर चीज़ एक चक्र में होती है, चाहे वह भूकंप हो या अच्छी फ़सल हो, या स्टॉक मार्केट की कीमतों में उछाल हो, या सूर्य के धब्बों में बढ़ोतरी हो, या और भी सैकड़ों चीज़ें हो। मैं जानता हूँ, प्रोफेसर ड्यूई तीन साल पहले मुझसे मिले थे और उन्होंने कहा कि वे सक्सेस अनलिमिटेड में मेरे लेखों से प्रभावित हुए थे। उन्होंने मुझसे पूछा था कि क्या मैं उनके साथ चक्रों पर एक पुस्तक लिखने में सहयोग करूँगा, जिसे आम आदमी समझ सके। मैं उनके आग्रह से इतना सम्मानित महसूस करने लगा कि मैंने अवसर को लपक लिया। मैंने एक साल तक उनकी फाइलों और नोट्स और चार्ट का अध्ययन किया और आखिरकार हमने एक पुस्तक तैयार की, जिसका शीर्षक था cycles, mysterious forces that trigger coming events. Mister Ogg, मैं आपको जितना जानता हूँ, मैं आपके ज्ञान से उतना ही चमत्कृत होता जाता हूँ। मैं भी आपके बारे में यही बात कर सकता हूँ। साइमन, बहरहाल प्रोफेसर ड्यूई का विश्वास है कि हमारे कामों और नज़रिए को कोई बाहरी तत्व प्रभावित करता है। उनका मानना है कि इस बात की प्रबल संभावना है कि ग्रहों की स्थितियाँ इंसानों के कार्यों को सामूहिक रूप से प्रभावित करती है, जिससे हम कई बार लड़ने पर विवश हो जाते हैं। कई बार हम प्रेम करने लगते हैं, कई बार हम लिखने या पेंट करने लगते हैं और संगीत की धुन तैयार करने लगते हैं। और इस दौरान तार्किक दृष्टि से हम सोचते हैं कि हम यह काम कर रहे हैं। उनका कहना है कि हम किसी धागे से बंधी कठपुतलियों की तरह हैं और अगर इस धागे को काट दिया जाए तो हम अपनी पूरी संभावना तक नहीं पहुँच सकते, न ही हम अपने आत्मगौरव को फिर से हासिल कर सकते हैं। मुझे आपका प्रोफेसर पसंद आया, मिस्टर ऑग। अब, अगर आप इन संभावनाओं पर पले बढ़े हो कि आप एक धूल के कण की तरह हैं, आपका अपने भाग्य पर बहुत थोड़ा नियंत्रण है या बिल्कुल भी नियंत्रण नहीं है, और फिर आपको हर दिन ऐसी घटनाओं से जूझना पड़े जो आपकी व्यक्तित्व को नष्ट करती हो और आप उस नकारात्मक कचरे में डूबे रहते हो जो अखबारों, रेडियो, टेलीविज़न, फ़िल्मों और नाटकों से भरा रहता है, और इसके बाद आप अपनी व्यक्तिगत सुरक्षा, आपकी जीवन भर की बचत, अपने परिवार के सुख, अपने भविष्य को लेकर चिंतित रहते हैं, और इसमें आप वह डर भी जोड़ दें कि यह दुनिया प्रदूषण की गटर बन चुकी है और किसी भी सुबह यह नष्ट हो सकती है। जब यह सारी चीज़ें होती है तो आप किस तरह आत्मगौरव का अनुभव कर सकते हैं? क्योंकि आपका ज़्यादातर समय और प्रयास तो सिर्फ़ ज़िंदा बचे रहने के लिए हो रहे हैं। आप अपने बारे में अच्छा या ऊँचा किस तरह सोच सकते हैं? आप किस तरह सुखी हो सकते हैं? आप में पसंद किए जाने लायक कौन सी बात रह जाती है? इस तरह के जीवन में कौन सी महान चीज़ है? इस तरह के जीवन को धरती पर स्वर्ग की संज्ञा कौन दे सकता है? मुझे लगता है कि आप मुझसे ऐसे प्रश्न पूछ रहे हैं जो अपने आप में खुद जवाब है। साइमन की भौहें तन गई, उसके कंधे झुक गए, जैसे वह इस लंबी चर्चा से थक गया हो। फिर उसके चेहरे पर एक मुस्का, मुस्कुराहट खिल गई। उसकी आँखें चौड़ी हुई और उसने अपनी आवाज़ ऊँची कर ली। विरोधाभासी जवाब यह है, मिस्टर ऑग, कि हमारे खिलाफ इतनी सारी शक्तियों के होने के बावजूद हम चाहते हैं, हम बहुत चाहते हैं कि हम अपने जीवन पर गर्व करें। हम सब अपने पूरे दिल से चाहते हैं कि हम अपनी पूरी संभावना तक पहुँच सके। और चूँकि आशा का छोटा सा दीपक हम सभी के भीतर जलता रहता है, इसलिए हम अपनी असफलताओं पर शर्मिंदा होकर रोते हैं और औसत दर्जे के आम गड्ढे में अपने क्रमशः पतन पर शर्मिंदा होते हैं। हम रेनेसां युग के उन चित्रों की तरह हैं जिनमें कुछ पापी आत्माएँ नर्क की आग में झोंकी जा रही है और वे अपने हाथ उठाकर मदद मांग रही है। वह मदद जो उन्हें आमतौर पर नहीं मिलती। क्या कोई आशा है साइमन? क्या इतने अंधेरे में एक छोटा दिया जलाने से सचमुच कोई लाभ हो सकता है? आशा तो हमेशा रहती है। जब आशा खत्म हो जाएगी तो दुनिया भी खत्म हो जाएगी और निराशा के अंधेरे को हराने के लिए आप केवल एक दीपक जलाने के बारे में न सोचें। अगर हर आदमी एक दीपक जला ले तो हम अंधेरे से अंधेरी रात को भी दिन से अधिक रोशन कर सकते हैं।
मैंने शैतान के वकील की भूमिका निभाना शुरू कर दिया, परंतु क्या मानव जाति उस मोड़ पर नहीं पहुँच गई है जहाँ इसमें सुधार की सारी संभावना ही समाप्त हो गई है? आम आदमी के लिए दुनिया बहुत तेज़ी से चल रही है। वह जीवन की शुरुआत में ही सड़क के बाहर चला जाता है और तेज़ी से चल रहे घटिया और स्वार्थी लोगों के लिए जगह छोड़ देता है। इस दुनिया में हर तथाकथित सफलता की अगर एक कहानी है तो दुखद असफलताओं की एक हज़ार कहानियाँ हैं और जनसंख्या बढ़ने के बाद भी यह अनुपात बदलता नज़र नहीं आता। मिस्टर ऑग, मुझे हैरानी है कि आप ऐसा कह रहे हैं। आप शायद सफलता और असफलता को दूसरे लोगों की तरह ही माप रहे हैं। आप जो कह रहे हैं, वह आप कह ही नहीं सकते। अगर आपको विश्वास होता कि सफलता की माप सिर्फ़ बैंक बैलेंस से होती है तो आप अपनी पुस्तक लिख ही नहीं सकते थे। ऐसा मैं नहीं समझता हूँ, परंतु मैं आपको बता दूँ कि कई कार्यक्रमों में मुझसे इंटरव्यू करने वाला इस तरह का सवाल पूछता है। क्योंकि उसने मेरी पुस्तक नहीं पढ़ी होती, इसलिए वह सोचता है कि मैंने भी एक और रारा पुस्तक लिखी है, जिसमें पाठक को बताया गया है कि सफल कैसे हुआ जाए, जिसे हमेशा अमीरी का पर्यायवाची समझा जाता है। हमें इस बात को तो मानना ही पड़ेगा कि अमीर और सफल इस देश में पर्यायवाची माने जाते हैं। मैं जानता हूँ, यह दुखद है, परंतु सच है। फिर जब आप टेलीविज़न कैमरे के सामने यह समझाने की कोशिश करते हैं कि आपकी पुस्तक का आर्थिक लाभ से कोई लेना देना नहीं है और इसका लक्ष्य तो मानसिक शांति या सुख प्रदान करना है तो आमतौर पर सामने वाला व्यंग्यात्मक हँसी हंसने लगता है। इसके बाद वो आप पर ऐसे सवालों की गोलाबारी शुरू कर देता है जिनके जवाब देना मुश्किल हो जाता है। उदाहरण के तौर पर, ठीक है, वे लोग कहते हैं कि सुख और मानसिक शांति के बारे में बातें करना आपके लिए बहुत अच्छी बात है, परंतु क्या आप ऐसे आदमी के चेहरे पर मुस्कान ला सकते हैं जिसकी नौकरी अभी हाल में छूटी हो, जिसके घर में पाँच भूखे बच्चे हो और जिसके घर के फ्रिज में खाने के लिए कुछ भी ना हो? आप झुग्गी में रहने वाली उस युवा विधवा माँ के मन और आत्मा को कैसे शांत करेंगे जिसे उसके माहौल ने कुचल दिया है और वह तीन बच्चों को पालने के लिए संघर्ष कर रही है? आप किस तरह एक मरते हुए आदमी को विश्वास दिलाएँगे कि वह अब भी अपने बचे हुए जीवन का आनंद ले सकता है? आप उस गृहिणी को क्या कहेंगे जिसे पूरा विश्वास है कि उसका जीवन बर्तन साफ़ करने और बिस्तर बिछाने तक ही सिमट कर रह गया है? आपने जो समस्याएँ बताई हैं मिस्टर रॉग, इनमें से कोई भी आसान नहीं है, परंतु मैं आपको एक बार फिर याद दिला दूँ कि इनमें से हर एक या दुनिया में हर एक के भीतर एक पायलट रोशनी जल रही है। कई लोगों में यह बहुत हद तक बुझ गई होगी, परंतु मैं आपको यह बता दूँ, यह पूरी तरह कभी नहीं बुझती, कभी नहीं। जब तक हमारे शरीर में ज़िंदगी की एक भी सांस है, तब तक आशा है और रैग पिकर्स इसी विश्वास के सहारे काम करते हैं। हमें एक मौका तो दीजिए और हम आपकी पायलट लाइट को ईंधन प्रदान करेंगे, चाहे यह कितनी ही धीमी क्यों ना हो। इंसान का तंत्र आश्चर्यजनक रूप से जटिल और लचीला है। यह अपने आप को जीवित मौत के मुँह से निकालकर एक बार फिर जीवित हो सकता है, बशर्ते कि इसे अवसर दिया जाए और सही रास्ता दिखाया जाए। और यहीं पर आप जैसे रैक पिकर्स का काम करते हैं। जीवित मौत के शिकार लोगों में, मानवता के असफल लोगों में। आमतौर पर मैंने पाया है कि ज़्यादातर लोग तब तक सहायता स्वीकार करने के इच्छुक नहीं होते, न ही वे सहायता स्वीकार करने के लिए तैयार होते हैं, जब तक कि वे पूरी तरह रसातल में न पहुँच जाएँ। उस बिंदु पर पहुँचने के बाद वे जान लेते हैं कि उनके पास खोने के लिए कुछ नहीं है, इसलिए वे मेरी आसान तकनीक को ज़्यादा अच्छी तरह अपनाते हैं ताकि वे नया जीवन शुरू कर सकें, ताकि वे विश्व का महानतम चमत्कार कर सकें, ताकि वे अपनी जीवित मौत की कैद से बाहर निकल सकें। क्या आपने इमर्सन को पढ़ा है, मिस्टर रॉग? मैंने हाई स्कूल के बाद इमर्सन कभी नहीं पढ़ा। कितने शर्म की बात है। इमर्सन को 30, 40 और 50 साल के लोगों द्वारा पढ़ा जाना चाहिए, स्कूल कॉलेज के बच्चों द्वारा नहीं। इमर्सन ने लिखा है, हमारी शक्तियाँ हमारी कमजोरियों से उत्पन्न होती है। हमारी शक्तियाँ हमारी कमजोरियों से उत्पन्न होती है। हमारी शक्तियाँ हमारी कमजोरियों से उत्पन्न होती है। जब तक हमें चोट नहीं पहुँचती, हमें कांटे नहीं चुभते, हमें डसा नहीं जाता, तब तक हमारा क्रोध जागृत नहीं होता। जब किसी आदमी को धक्का दिया जाता है, सताया जाता है, हराया जाता है, तो उसके पास कुछ सीखने का अवसर होता है। वो अपनी बुद्धिमत्ता में वृद्धि करता है, अपनी बहादुरी जान लेता है, तथ्यों का ज्ञान हासिल करता है, अपने अज्ञान के बारे में जान लेता है, दंभ के पागलपन से मुक्त हो जाता है, संयम और वास्तविक कुशलता सीख लेता है। परंतु क्या आपका अंतिम लक्ष्य एक असंभव स्वप्न नहीं है? क्या आप भी डॉन क्विकजोट की तरह इस जीवन के यथार्थ से पलायन करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं? और क्या आपको इस बात की चिंता नहीं है कि आपका भी वही हश्र हो सकता है जो कि क्विकजोट का हुआ था? पुराने मूल्य, पुराने सिद्धांत आज काम नहीं करते। आपको उन्हें फिर से अर्थपूर्ण बनाने के लिए पूरे माहौल को बदलना होगा।
साइमन, आप दुनिया को बदलने के बारे में बात कर रहे हैं। इसकी बार बार कोशिश हुई है। हमारे पास मार्टिस या शहीदों की लंबी सूची है, जिन्होंने इसी तरह की कोशिश की थी और असफल हुए थे। वे असफल नहीं हुए। जब शक्तिशाली रोम उसके सामने ढह गया तो पॉलिनस नामक बुद्धिमान व्यक्ति
अपने मानसिक संतुलन को बनाए रखने के लिए एक छोटे मंदिर की देखभाल करता रहा। उसके बुद्धिमत्तापूर्ण शब्द आपको किसी भी पुस्तकालय में मिल जाएँगे। वह बूढ़ा और समझदार रैग पिकर था। शहीद तब असफल नहीं होते जब उनके दिल धड़कना बंद कर देते हैं। अगर वे असफल होते तो हम लोग यहाँ पर बैठकर अपने साझे लक्ष्य, यानी कि दुनिया को बेहतर बनाने के लक्ष्य की संभावना पर विचार नहीं कर रहे होते। एक ऐसी दुनिया जिसमें ईश्वर के बनाए सभी प्राणी बेहतर तरीके से जी सके।
बूढ़ा आदमी अपनी जगह पर वापस लौटा और उसने मेरे घुटने पर अपना हाथ रख दिया। मिस्टर ऑग, क्यों न दुनिया को बदलने की कोशिश करें? क्यों न दूसरों को यह सिखाएँ कि वे अपने जीवन में चमत्कार कर सकते हैं? आदमी अब सृष्टि के केंद्र में नहीं रहता। इस बात का क्या महत्व है जब तक कि वह अपने सुंदर संसार की रचना मनचाहे ढंग से कर सकता है? आदमी इस बात की परवाह क्यों करे कि उसकी उत्पत्ति जानवरों से हुई है, जबकि वह जानता है कि उसके पास ऐसी शक्तियाँ हैं जो किसी और प्राणी के पास नहीं है? और उसे इस बात से फ़र्क क्यों पड़ना चाहिए कि उसके कुछ कार्य उसके बचपन के अवचेतन अनुभव के कारण होते हैं, जबकि उसके पास अपने मस्तिष्क को नियंत्रित करने की शक्ति है और इस तरह वह अपना मुकद्दर खुद लिख सकता है। केवल मनुष्य ही अपने तकदीर से, केवल मनुष्य ही अपने तरीके से यह अंतिम फैसला कर सकता है कि वह अपने जीवन को किस तरह जिए। उसने बहुत गहरी और अर्थपूर्ण बातें कही थी, इसलिए यह ज़रूरी हो गया था कि मैं चर्चा को रोक दूँ या फिर मूड को कम से कम हल्का कर दूँ ताकि मैं उसकी बातों को बचा सकूँ। इसलिए मैंने सिगरेट सुलगा ली और उसे जाल में फंसाने की कोशिश करते हुए कहा, साइमन, ज्योतिषी आपकी इस बात पर विश्वास नहीं करेंगे कि इंसान में अपने भाग्य को नियंत्रित करने की शक्ति होती है। उसने दुखी अंदाज में सिर हिलाया और फिर मुस्कुराया। ज्योतिषी, नीम हकीम, हाथ देखने वाले, अंक ज्योतिषी, पारलौकिक विशेषज्ञ, हर पीढ़ी के अपने कई सुरक्षा कवच होते हैं। बूढ़े आदमी ने मेरे बालों को बिखेरते हुए कहा, क्या आपको शेक्सपियर की अच्छी समझ है मिस्टर ऑग? ज़्यादा नहीं। प्रिय ब्रूटस, दोष सितारों का नहीं है, बल्कि हमारा है।
लेसन सिक्स। मैंने उसके एटी नाइन्थ बर्थडे पर तोहफा देकर उसे आश्चर्यचकित कर दिया। शुरुआती चर्चाओं में उसने मुझे अपना जन्मदिन बताया था। मुझे जन्मदिन याद रहा। इस बात से उसे इतनी हैरत हुई कि उसकी जान ही निकल गई। मुझे शॉपिंग करने से नफरत है, परंतु मैंने दो शनिवार तक शॉपिंग की ताकि मैं साइमन के लिए कोई अद्भुत और महत्वपूर्ण तोहफा खरीद सकूँ। आखिरकार मुझे वुडफील्ड में मार्शल फ़ील्ड की दुकान पर वह तोहफा मिल ही गया। इटालियन कास्ट ग्लास का जेरेनियम प्लांट। दो फुट लंबे इस पौधे में रंग भी थे और पत्तियाँ भी। इसे देखकर यह लगता ही नहीं था कि यह कांच का पौधा था, जब तक कि आप इसे छूकर न देखें। ऐसा लगता था जैसे इसे किसी बगीचे में बड़े जतन से उगाया गया है। साइमन की खिड़की के पास एक बॉक्स था। पूरे ब्लॉक में उसी की खिड़की के बाहर ऐसा बॉक्स था। उसका कहना था कि जब वह यहाँ पर रहने के लिए आया था, तभी उसने इसे बनाकर बाहर टांग दिया था। हर साल वह इसकी मरम्मत करता था और इसमें ताजे हरे रंग से पेंट करता था। हर वसंत में वह उस बॉक्स में जेरेनियम प्लांट के अनगिनत बीज डाल देता था, क्योंकि जेरेनियम प्लांट उसका फेवरेट प्लांट था। यह पौधे आसमान की तरफ़ उठने का अपना संघर्ष शुरू करते थे, फिर वे पीले पड़ने लगते थे और आखिरकार सूख कर मर जाते थे। उसने मुझे बताया कि पिछले साल उसने अपनी किस्मत को बदलने की कोशिश की और गर्मी की शुरुआत तक ठहर कर थोड़े बड़े पौधे खरीदे। दो सप्ताह बाद वे भी भूरे पड़कर मुरझा गए, परंतु उसने हार नहीं मानी। वो फैसला कर चुका था कि बीजों के एक कैटलॉग से अगले वसंत में नए बीज खरीदेगा। बूढ़े आदमी का कहना था कि दमिश्क या सेक्सन हॉसन में जेरेनियम पौधे के साथ कभी कोई समस्या नहीं आई। एक बार उसने इस बात का लंबा वर्णन किया कि वह किस तरह जाड़े के आने से पहले अपने प्रिय पौधे को खोदा करता था और उन्हें बेसमेंट में सूखने के लिए रख देता था और वसंत में उन्हें फिर से मिट्टी में गाड़ देता था। उसने हँसते हुए बताया कि जीवित वस्तुओं को नया जीवन शुरू करने के क्षेत्र में यह उसकी शुरुआती सफलताएँ थी। उसके लगाए हुए कुछ जेरेनियम 20 साल से अधिक की उम्र के थे, परंतु शिकागो में नहीं। सैमन इसके लिए प्रदूषण को जिम्मेदार ठहराता था। कोई चीज़ मौत की इस बारिश में कैसे ज़िंदा रह सकती है, जबकि ऊपर से और सड़क पर चलती कारों से इतना प्रदूषण हवा में है। बाहर देखिए मिस्टर ऑग, आज पूर्णवासी है। क्या आप इसे देख सकते हैं? नहीं, हम लोग अपने ही पैदा किए हुए कचरे में डूबे हुए हैं। हम इसमें नहाते हैं, हम इसमें सांस लेते हैं, हम इसे खाते हैं। यहाँ तक कि मैं जो पानी अपने पौधे को देता हूँ, उसमें भी ऐसे रसायन हैं जो कॉकरोच को मार सकते हैं। आज केवल पौधे और पक्षी मर रहे हैं।
कल ना जाने क्या होगा, परंतु मुझे विश्वास है कि आखिरकार मैं जेरेनियम के पौधे को उगा ही लूँगा और मानव जाति समय रहते जाग जाएगी और इस विश्व को एक विशाल कचरा घर बनने से बचा लेगी। ऐसा संभव बनाने के लिए रैग पिकर्स की सेना की ज़रूरत होगी, साइमन। इस ग्रह को बचाने के लिए हर इंसान को अपना रैग पिकर खुद बनना होगा। उसे मुक्ति के लिए अपने पड़ोसी भर पर निर्भर नहीं रहना चाहिए। मेरा यकीन कीजिए, मिस्टर ऑग, एक न एक दिन ऐसा ज़रूर होगा। सेल्समैन ने कांच के पौधे को सुंदर कागज़ में लपेटकर गिफ्ट रैप कर दिया। जब साइमन ने दरवाज़ा खोला तो मैंने बड़े सुनहरे बॉक्स को उसके हाथों में दे दिया और इतना ही कहा, हैप्पी बर्थडे प्रिय दोस्त। उसने बक्सा लिया, उसका मुँह खुला का खुला रह गया। उसने मुँह से शब्द नहीं निकल रहे थे। फिर उसकी आँखों के कोने में आँसू बहने लगे। उसने बक्से को फर्श पर सावधानी से रख दिया और मुझे गले लगा लिया। आखिरकार उसने अपने हाथों में मेरे चेहरे को भरते हुए मेरे माथे को चूम लिया। मिस्टर ऑग, पैंतीस साल में पहली बार किसी ने मुझे बर्थडे गिफ्ट दिया है। आपको कैसे पता चला कि आज मेरा जन्मदिन है? एक रात को आपके मुँह से निकल गया था। आप बक्से को खोल कर तो देखिए। मैं ऐसा नहीं कर सकता। यह इतना सुंदर लग रहा है। कागज़ बहुत ही सुंदर है। इसे फाड़ा नहीं जाना चाहिए। यह केवल कागज़ है। आगे बढ़िए, खोल दीजिए। साइमन ने झुककर बड़े बॉक्स को अपनी तरफ़ खींचा ताकि उसके पैर बक्से के दोनों तरफ़ पहुँच जाए। पहले तो उसने सावधानी से रिबन खोले, फिर उसने अपनी उंगलियाँ कागज़ के नीचे डाली और धीरे धीरे कागज़ हटाया। इसके बाद उसने अपना पॉकेट नाइफ निकाला और अंदर के कवर हटाए। उसने अंदर देखा और उसकी भ्रिकुटियाँ तन गई। फिर उसने टिश्यू पेपर हटाया। फिर उसने टिश्यू पेपर हटाना शुरू किया, जो पौधे के चारों तरफ़ लिपटा हुआ था। वह बच्चों की तरह रोमांचित था और अनुमान लगा रहा था कि अंदर क्या होगा। इस तरह का उत्साह केवल क्रिसमस के समय देखने को मिलता है। आखिरकार उसने सारे कवर हटा दिए और कार्टन से कांच के अपने तोहफे को बाहर निकाल लिया। जेरेनियम? मुझे यकीन नहीं हो रहा है। इतना शानदार पौधा। मैंने जितने भी पौधे देखे हैं, यह उनमें सबसे सुंदर जेरेनियम प्लांट है और यह असली नहीं है। हे ईश्वर, यह कांच का बना है। मिस्टर ऑग, आपने यह अद्भुत कलाकृति कहाँ खोजी? और देखिए, इसके रंग को तो देखिए। एक बार जेरूसलम में मैंने इसी तरह के रंग के जेरेनियम प्लांट को देखा था। मैंने इसे इसके मालिक से खरीदने की कोशिश भी की थी, परंतु मैं सफल नहीं हुआ। इतना शानदार तोहफा, इतना महँगा तोहफा मिस्टर ऑग, मैं क्या कह सकता हूँ?
कुछ भी ना कहें, साइमन। मैं खुश हूँ कि आपको यह पसंद आया। यह तो केवल प्रेम का एक छोटा सा प्रतीक है और यह उन लंबी चर्चाओं के लिए धन्यवाद का प्रतीक भी है, जिनमें आपने ज्ञान और आशा पर मुझसे घंटों बातें की है। हैप्पी बर्थडे और ईश्वर करे कि आप उन्यासी साल और जिएँ। अब तक वह अपने पैरों पर था और पौधे को लेकर इधर से उधर घूम रहा था। वह उसे रखने के लिए आदर्श स्थान की तलाश कर रहा था। उसने इसे कॉफ़ी की टेबल पर रखा, पीछे आया, कुछ मिनटों तक इसे देखा, अपने सिर को हिलाया और इसे वहाँ से हटा दिया। फिर उसने इसे टेलीविज़न सेट के ऊपर रखकर देखा। नहीं, फिर अपने परिवार की तस्वीरों के पीछे मेज पर रखकर देखा। पहले से बेहतर, परंतु अब भी आदर्श नहीं। उसे तोहफे को इधर से उधर ले जाते हुए देखकर मेरे मन में अचानक एक ख्याल आया। साइमन, दरअसल इस जेरेनियम के लिए एक ही स्थान आदर्श है। वह अनिच्छा से ठहरा, जैसे मैंने उसके आनंद में बाधा डाल दी हो। कहा मिस्टर ऑग? देखिए, यह कांच का बना है, इसलिए प्रदूषण से इसे कोई नुकसान नहीं होगा। क्यों ना इसे आप बाहर रखें, अपने खिड़की के बॉक्स में। इस पूरे शहर में ऐसा कौन होगा जिसकी खिड़की में लाल जेरेनियम लहलहा रहा होगा? इस नवंबर में, दिसंबर में, जनवरी में और साल के हर महीने में। बहुत ही बढ़िया सुझाव है मिस्टर ऑग, और यह वहाँ से आपको हर रोज गुड मॉर्निंग कह सक, कर सकता है। जब आप पार्किंग स्थल पर अपनी कार पार्क करते हैं। मैं ऐसा ही करता हूँ, परंतु यह सम्मान मैं आपको देना चाहता हूँ। सम्मान? आपका क्या मतलब है? इस पौधे को वहाँ आप लगाइए। ठहरिए, जरा मैं अपने औज़ार तो ले आऊँ। और हम दोनों ने अपने पंचानवे डॉलर के जेरेनियम प्लांट को लगाया। मैंने खिड़की के बॉक्स की लगभग जमी हुई काली मिट्टी में एक गड्ढा किया। साइमन ने मुझे पौधा पकड़ाया और मैंने उसे नीचे गाड़कर उसे मिट्टी से इस तरह ढक दिया कि केवल पौधा ही दिखाई दे। फिर हम पीछे हटकर इसकी सुंदरता को निहारते रहे। लिविंग रूम से आती रोशनी पौधे की कलियों पर पड़ रही थी और इसे अधिक सुंदर बना रही थी। यह सुंदर है, यह बहुत खास है, साइमन चिल्लाया। अब मेरे पास आखिरकार मेरा जेरेनियम है। आप देख रहे हैं ना, जिसमें लगन होती है वह कभी असफल नहीं होता। जिसमें लगन होती है वह कभी असफल नहीं होता। आपके सिवा कौन इस तरह का तोहफा ला सकता है? यह तोहफा मेरे प्यारे रैग पिकर के लिए है, बस इतनी सी बात है। फिर हमने उसके उन्नासीवें जन्मदिन की खुशियाँ मनाते हुए टोस्ट में सीरी पी।
अब जब बैठे तो मैंने देखा कि वह अपनी भावनाओं को काबू में रखने के लिए संघर्ष कर रहा था। उसके होठ काँप रहे थे और उसकी आँखें आधी बंद थी। मैं सोच रहा था वह ना जाने किन यादों में डूबा होगा, परंतु मैं खामोश रहा। आखिरकार उसने अपना सिर हिलाया, जैसे वो यादों को हटा रहा हो, और उसने कहा, दुनिया में इससे बुरी कोई चीज़ नहीं की किसी बूढ़े आदमी के पास उम्र को छोड़कर कोई और चीज़ न हो, जो यह साबित कर सके कि उसने इतना लंबा जीवन जिया है। मैं जानता हूँ कि यह किसने कहा है। सेनेका ने। ठीक है ना, मिस्टर ऑग? आप अपने पचास वर्षों की उम्र के मान से बहुत ज़्यादा स्मार्ट हैं, परंतु आपकी उम्र के मान से आपके पास साबित करने के लिए बहुत कुछ है। साइमन, आप केवल उन्हीं सालों का हिसाब लगा लें जो आपने एक रैग पिकर की तरह गुजारे हैं और इतने सारे लोगों की मदद की है। हाँ, वे लोग कचरे घर में पड़े मेरे देवदूत थे। मैं उनमें से हर एक से प्रेम करता हूँ। वे स्वर्ग का मेरा टिकट है। लीसा और एरिक तक पहुँचने का मेरा पासपोर्ट है। साइमन, मुझे बूढ़े होने के बारे में सेनेका के बजाय हेनरी फोर्ड की कही बात बेहतर लगती है। कौन सी? फोर्ड ने कहा कि अगर आप दुनिया में पचास साल से अधिक की उम्र वालों का सारा अनुभव और ज्ञान ले ले तो फिर दुनिया में इतना दिमाग और हुनर नहीं बचेगा कि इस दुनिया को चलाया जा सके। परंतु मिस्टर ऑग, फोर्ड ने यह तब तक नहीं कहा था जब तक कि वे खुद पचास साल से अधिक के नहीं हो गए थे। और इसके अलावा 18वीं सदी के जर्मन कॉमेडियन रिक्टर की कहावत भी है। क्या आप जानते हैं? मुझे मालूम था कि आप मुझ पर भारी पड़ेंगे। बताइए। रिक्टर ने कहा था, सुबह के सपने की तरह हम जितना लंबा जीते हैं, ज़िंदगी उतनी ही चमकदार होती जाती है और हर चीज़ का कारण अधिक साफ़ दिखाई देने लगता है। रिक्टर ने कहा था, सुबह के सपने की तरह हम जितना लंबा जीते जाते हैं, ज़िंदगी उतनी ही चमकदार होती जाती है और हर चीज़ का कारण अधिक साफ़ दिखाई देने लगता है। पहले जो चीज़ें हमें रहस्यमयी लगती थी, अब वे कम रहस्यमयी नज़र आती है और पहले जो रास्ते हमें घुमावदार लगते थे, वे जीवन के अंत में हमें सीधे नज़र आने लगते हैं। मानो मुझे किसी चुंबकीय शक्ति ने खींचा हो। मैं अचानक अपनी कुर्सी से उठा, साइमन के पास गया और उसके कदमों के पास बैठ गया। मैंने उसके सुंदर चेहरे की तरफ़ देखा और कहा, ईश्वर का मेमोरेंडम। मुझे लगता है कि मैं उसके लिए तैयार हूँ। अगर आप मुझे यह दे देंगे तो मैं इसे गौरव और सम्मान की बात समझूँगा। मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं इसे दुनिया तक पहुँचाने के लिए अपनी तरफ़ से हर संभव प्रयास करूँगा। हमारे इतिहास में पहले कभी इसे हमारे इतिहास में पहले कभी हमें इसकी इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी। बूढ़े आदमी ने हल्के से आ भरी और उसके चेहरे पर राहत का भाव साफ़ झलक रहा था। मैं डर रहा था कि शायद आपने मेरे प्रस्ताव को नामंजूर कर दिया या फिर इतने महीने गुजरने के कारण आप उस बात को भूल गए। आपकी स्वीकृति मेरे लिए इस जेरेनियम से भी बड़ा तोहफा है। मैंने भी अपने प्रस्ताव के बारे में दोबारा विचार किया है। आपका मतलब है कि अब आपके विचार बदल गए हैं, साइमन? नहीं नहीं, यह बात नहीं है। मैं केवल यह चिंता कर रहा हूँ कि शायद लोग इसके संदेश को गंभीरता से नहीं लेंगे, मिस्टर रॉग, क्योंकि यह इतना छोटा, आसान और मूलभूत है। इन दिनों ऐसा लगता है कि आत्म सुधार के निर्देश जितने अधिक जटिल, आलंकारिक और महँगे होंगे, लोग उनकी तरफ़ उतने ही अधिक आकर्षित होंगे। Dale Carnegie, Dorothea Brande, Napoleon Hill, Norman Vincent Peale और आपके डब्ल्यू क्लेमेंट स्टोन जैसे लोगों को सिर्फ़ इसलिए महत्वपूर्ण नहीं समझा जाता क्योंकि वे जीवन की समस्याओं के आसान और काम में आने वाले समाधान सुझाते हैं। इसके अलावा किसी व्यक्ति को आमने सामने की चर्चा में सलाह और परामर्श देना एक बात है और पुस्तक में पढ़ना दूसरी बात। ईश्वर के मेमोरेंडम को पढ़वाने से पहले आमने सामने की चर्चा में आदमी को सही तरीके से तैयार किया जा सकता है, क्योंकि आपके व्यक्तित्व की शक्ति आपके संदेश को अधिक सशक्त बनाती है। यह बिल्कुल ही अलग बात है कि हम इन शब्दों को कागज़ पर उतारकर किसी के सामने रख दें और इससे पहले कोई तैयारी न करें। व्यक्तिगत रूप से उसके दिमाग को इस संदेश के लिए तैयार न करें। शायद इस वजह से यह इतना सशक्त नहीं बन पाए जिससे पढ़ने वाला आदमी कार्य करने के लिए प्रेरित हो सके। साइमन, विद्वान परंतु अनुभवहीन आलोचकों का ऐसा छोटा समूह हमेशा रहेगा जो आपको दोष देगा कि आप बेहद जटिल समस्याओं के इतने आसान समाधान दे रहे हैं। उनकी नज़र में इन समस्याओं को केवल मनोविश्लेषक के चैम्बर में ही ठीक किया जा सकता है। पाँच साल तक पचास डॉलर प्रति सप्ताह की दर से की गई थेरेपी से। परंतु मैं हर उस इंसान से एक डॉलर ही चाहूँगा जो Carnegie, Peale, Brand, Hill, Stone और ऐसे ही अन्य लेखकों की पुस्तकें पढ़कर प्रेरित हुआ है और बिना उनसे मिले ही उसने अपनी ज़िंदगी बदल ली है। इन लेखकों में मैंडिनो का नाम भी जोड़ दें। मैं उस समूह में कभी न कभी शामिल हो जाऊँगा, साइमन। क्या आप अब भी अपने संदेश को जनता तक पहुंचाना चाहते हैं? क्या आप अब भी गिने चुने लोगों के बजाय हज़ारों लोगों की मदद करना चाहते हैं? बिल्कुल। ईश्वर के मेमोरेंडम की सफलता के लिए दो बातें ज़रूरी है। पहली बात तो यह कि इसकी आवश्यकता होना चाहिए और फिर इसका इतना बड़ा वितरण तंत्र होना चाहिए ताकि यह उन लोगों तक पहुँच सके जिन्हें इसकी ज़रूरत है।
मुझे याद है कि लिलियन रॉथ ने अपनी पुस्तक आई विल क्राई टुमारो में लिखा था कि वे अपनी जीवित मृत्यु यानी शराबखोरी से किस तरह मुक्त हो पाई। वे तब तक ऐसा नहीं कर पाई जब तक कि उन्होंने आखिरकार तीन सबसे कठिन शब्द कहना नहीं सीखा। यह शब्द थे, मुझे मदद की ज़रूरत है। आपने मुझे खुद बताया था कि लोगों की मदद करने का सबसे अच्छा समय वह होता है जब उनकी सारी आशा खत्म हो चुकी होती है और उन्हें सहारा देने वाला कोई नहीं होता। साइमन, अगर आप सुन सके तो आपको इस दुनिया के हर शहर और हर मोहल्ले में रहने वाले हर स्टेटस और व्यवसाय के लोगों का कोरस सुनाई देगा, जो मदद के लिए चिल्ला रहे हैं। इस वक्त आपके संदेश की इतनी ज़्यादा ज़रूरत है कि हम इसका अनुमान नहीं लगा सकते। अमीर हो या गरीब, श्वेत हो या अश्वेत, सुंदर हो या कुरूप, भीड़ हो या अकेला इंसान, सबको मदद की ज़रूरत है। ऐसे करोड़ों लोग हैं जो मानते हैं कि जीवन, उनका जीवन स्वर्ग नहीं, बल्कि नर्क है। धरती पर नर्क। साइमन ने अपना सिर घुमा लिया था और वो बहुत ध्यान से मेरी बातें सुन रहा था। जैसे आमतौर पर मैं उसकी बातें सुना करता था। उसने कोई जवाब नहीं दिया और इसलिए मैं आगे बोलता रहा। सफलता के लिए जिस दूसरी चीज़ की ज़रूरत है, वह यह है कि मेमोरेंडम को उचित शोकेस और वितरण तंत्र मिले। हालाँकि मैंने अभी इसे पढ़ा नहीं है, परंतु मैं आपसे यह वादा करता हूँ, मैं ईश्वर के मेमोरेंडम को अपनी अगली पुस्तक में शामिल करूँगा और मैं आपके बारे में भी लिखूँगा और मैं इस पुस्तक का नाम रखूँगा the greatest miracle in the world, यानी duniya ka sabse mahan chamtkar. हम दुनिया को बताएँगे कि यह चमत्कार कैसे किया जाए, किस तरह अपने जीवन को नए सिरे से ढाला जाए और जीवित मृत्यु से बाहर निकला जाए। आप मेरे लिए यह सब करेंगे? आपके लिए तो करूँगा ही, परंतु उन सब लोगों के लिए भी करूँगा जो जीने का एक मौका चाहते हैं और उन्हें यह एहसास भी नहीं है कि वे ऐसा आसानी से कर सकते हैं। अचानक उसकी जोरदार हँसी पूरे अपार्टमेंट में भर गई। मिस्टर ऑग, मुझे प्रेसिडेंट के रूप में अपने पुराने दिन याद आ गए। ज़्यादातर मेमोरेंडम की कार्बन कॉपियाँ ही होती है जो उस ऑफ़िस या संगठन के अलग अलग लोगों या डिपार्टमेंटों को दी जाती है। ईश्वर के मेमोरेंडम की कॉपियाँ क्या हम पूरी दुनिया में बांटेंगे? क्यों नहीं? हमारी इस कंपनी यानी दुनिया में चार बिलियन कर्मचारी हैं जो बेहतर जीवन के प्रमोशन के लिए संघर्ष कर रहे हैं, या अगर वे जान लें कि ऐसा कैसे हो सकता है तो संघर्ष करना चाहेंगे। हमें उन सभी को एक मौका देना चाहिए ताकि वे duniya ka sabse mahan chamtkar कर सकें। और जब ऐसा होगा तो हमारा स्वर्ग यहीं इसी धरती पर उतर आएगा। हम उन्हें बता देंगे कि ऐसा कैसे किया जा सकता है। मिस्टर ऑग, हम उन्हें ज़रूर बताएँगे कि ऐसा कैसे किया जाता है।
साइमन, जब मैं आपके साथ होता हूँ तो वक्त कैसे गुजर जाता है या पता ही नहीं चलता। इस बार भी ऐसा ही हुआ है। मुझे अब चलना चाहिए। क्या मैं आपका मेमोरेंडम ले जा सकता हूँ ताकि मैं उसे वीकेंड की छुट्टियों में पढ़ सकूँ? किसी और को उसकी हिचकिचाहट नज़र नहीं आती, पर मुझे आ गई। आज नहीं मेरे दोस्त, पर जल्दी ही, बहुत जल्दी यह आपके पास होगा। मैं जानता था कि दबाव डालने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। ओके, गुड नाइट प्रिय दोस्त। गुड नाइट दोस्त, और बर्थडे पार्टी के लिए धन्यवाद, जिसे मैं कभी नहीं भूल पाऊँगा। आपने सचमुच मेरे लिए इस रात एक कैंडल जला दिया है। जब मैं पार्किंग स्थल के गेट के नीचे से घुसा, जिसे उसने लगभग एक साल पहले उस तूफानी दिन में मेरे लिए उठाया था, तो मैं घुमा और मैंने उसके अपार्टमेंट की खिड़की की तरफ़ देखा। वहाँ पर उसके लिविंग रूम से आती गर्म रोशनी में साइमन के नया लाल जेरेनियम हिलता हुआ दिख रहा था। लेसन सेवन। उस सोमवार को मोटा भूरा लिफाफा मेरी डेस्क पर रखा हुआ था। मैं उस दिन को कभी नहीं भूल पाऊँगा। एक बार फिर मैं बाहर गया हुआ था। मुझसे कहा गया था कि यह मेरी पुस्तक के प्रमोशन का आखिरी टूर है। इसमें दो सप्ताह, बारह हवाई यात्राएँ, दस शहर, होटल के दस अजीब बिस्तर, सुबह जल्दी उठाने वाले दस फ़ोन और सवाल जवाब की अनंत श्रृंखला शामिल थी, जो न्यू ऑरलियंस से मोन्टेरी तक जारी रही। मैं ऑफ़िस जल्दी आ गया था। मैंने सोचा था कि एक घंटे पहले पहुंचकर मैं जल्दी से अपनी भरी हुई डाक की बास्केट को निपटा लूँगा। ताजी ब्रो की हुई कॉफ़ी की महक ऑफ़िस में भरी हुई थी। केवल वाई नोरामजिक, जो हमेशा जल्दी आ जाया करती थी, मुझसे पहले आई थी। मैंने भूरे लिफाफे को उठाया। लिखावट देखकर मैं आतंकित होकर घबरा गया। बाएँ हाथ के ऊपरी कोने में, जहाँ आमतौर पर रिटर्न एड्रेस लिखा होता है, वहाँ पर लिखा हुआ था, बूढ़े रैग पिकर की ओर से फेयरवेल गिफ्ट। लिफाफे के बीचों बीच मेरा नाम और बिज़नेस एड्रेस लिखा हुआ था। ऊपरी कोने में दाएँ हाथ पर टिकट लगे हुए थे, एक डॉलर और बीस सेंट के, परंतु टिकट कैंसिल नहीं किए गए थे। पोस्ट ऑफ़िस की सील कहीं नज़र नहीं आ रही थी। मेरे हाथ से पैकेट छूट गया और मैं ते, तेज़ी से बाहर की तरफ़ भागा। जैसे ही मैंने हॉल की तरफ़ जाने वाला दरवाज़ा खोला, पैट अंदर दाखिल हुई। जब उसने देखा कि मेरे चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही है तो वेलकम बैक की उसकी मुस्कुराहट गायब हो गई। क्या बात है? मैंने उसकी बाह पकड़कर उसे अंदर की तरफ़ खींचा। फिर मैंने कालीन से घिरे हुए पैकेट को उठाकर पूछा, यह पैकेट हमें कब मिला? उसने मेरे हाथ से लिफाफा लिया, संदेश को पढ़ा और अपने कंधे उचका दिए। मैं नहीं जानती। आपकी सारी मेल सोफे पर रखी है। मैंने इस लिफाफे को पहले कभी नहीं देखा। जब मैं शुक्रवार को ऑफ़िस में ताला लगाकर गई थी, तब यह लिफाफा यहाँ नहीं था। यह आज ही सुबह आया होगा। हो सकता है कि इसे कोई संदेशवाहक लाया हो। मैंने फ़ोन के रिसीवर को लगभग उखाड़ ही दिया और उस पर 24 डायल किया। हमारे सब्सक्रिप्शन डिपार्टमेंट का number, subscription manager Barbara White को तो मेरा स्वागत करने का मौका ही नहीं मिला। बारबरा, वाई को मेरे ऑफ़िस में भेजो। वाई जल्दी ही दरवाजे पर परेशान सी खड़ी थी। उसके सुंदर से चेहरे पर चिंता और आश्चर्य के भाव थे कि आखिर मैंने उसे क्यों बुलाया है। वाई, क्या आज ऑफ़िस तुमने खोला था? हाँ, मैं हमेशा ऑफ़िस खोलती हूँ। मैं जानता हूँ, क्या किसी ने यह पैकेट तुम्हें दिया था? नहीं। जब तुम आई थी, तब क्या तुम्हें हॉल में कोई अजनबी दिखा था? नहीं, सिवाय गेटकीपर यानी चार्ली के आसपास कोई नहीं था। मैंने हमेशा की तरह कॉफ़ी बनाई, बर्तन भरने का इंतज़ार किया, अपने लिए एक कप कॉफ़ी भरी और वापस हॉल के पार चली गई। क्यों, क्या बात है? कोई बात नहीं भाई, चिंता मत करो। धन्यवाद। मैंने पैकेट को अपनी डेस्क पर पटका, अपने टॉप कोट को उठाया और ऑफ़िस के बाहर दौड़ लगा दी। शिकागो में जाड़े के पहली बर्फ़ गिरने के कारण फुटपाथ सफ़ेद हो रही थी और मुझे ऐसा याद है कि मैं जब पार्किंग स्थल के पास दौड़ लगा रहा था तो मैं कई बार फिसला और गिरा, परंतु मैं विंथ्रॉप स्ट्रीट से पार होता हुआ साइमन की अपार्टमेंट लॉबी में घुस गया। मैंने घंटी बजाने की जहमत नहीं की और सीढ़ियों को दो दो करके चढ़ गया। जब मैं दूसरी मंजिल पर पहुँचा तो मैंने साइमन के अपार्टमेंट के दरवाजे को पीटना शुरू कर दिया। दरवाज़ा आखिरकार खुला और मेरे सामने लाल चेहरे वाली एक मोटी सी महिला खड़ी थी, जिसके बाल पिन में बंधे हुए थे। उसकी गोद में एक रोता हुआ बच्चा था। दूसरा छोटा और मोटा बच्चा उस महिला की पुरानी गुलाबी नाइटी को कसकर पकड़े हुए था। मैंने सोचा, साइमन शायद दया के किसी और रैक पिकर मिशन में जुटा हुआ था। मिस्टर पॉटर से मिलना था। कौन? मिस्टर पॉटर, बूढ़ा आदमी, जो यहाँ रहता है। यहाँ पर पॉटर नाम का कोई आदमी नहीं रहता। आप क्या कह रही हैं? वे यहाँ सालों से रह रहे हैं। उनसे कहिए कि ऑग मेंडिनो उनसे मिलना चाहता है। देखिए, मेरा नाम जॉनसन है। मैं इस कूड़े घर में चार साल से रह रही हूँ और मुझे पता होना चाहिए कि यहाँ पॉटर नाम का कोई आदमी नहीं रहता।
वह दरवाज़ा बंद करने लगी, परंतु मैंने अपनी बांह से दरवाजे को थाम लिया और कमरे में घुस गया। देखिए, आप मेरे साथ मज़ाक मत कीजिए। मैं इस अपार्टमेंट में सैकड़ों बार आ चुका हूँ। साइमन पॉटर नाम का एक बूढ़ा आदमी यहाँ रहता है। वह कहाँ है? वह कुछ जवाब देती। इसके पहले ही मेरी आँखों ने अपार्टमेंट की पूरी तरह जाँच कर ली। मेरे सिर के बाल खड़े हो गए। कुछ भी जाना पहचाना नहीं था। हमारी दोनों फेवरेट कुर्सियाँ वहाँ नहीं थी। लिविंग रूम पर जमा किताबों का ढेर भी वहाँ नहीं दिख रहा था। कालीन की जगह एक भद्दा सा नारंगी और नीला लिनोलियम था। महिला अब अपने बच्चे को अपने सीने से कसकर चिपका चुकी थी। उसने चीखा, देखो, मैं तुमको पाँच सेकंड का समय देती हूँ कि तुम यहाँ से दफ़ा हो जाओ, वरना मैं चिल्लाने लगूँगी और पुलिस को बुला लूँगी। मेरे अपार्टमेंट में इस तरह घुसे चले आने का क्या मतलब है? गुंडे कहीं के? तुमको या तो जेल में होना चाहिए या पागल खाने में। यहाँ से फ़ौरन दफ़ा हो जाओ। मेरे पैरों में जान नहीं बची थी। मेरे पेट में बल पड़ रहे थे। मेरी इच्छा हो रही थी कि मैं उल्टी कर दूँ। मैं धीरे से दरवाजे की तरफ़ मुड़ा और अपने हाथ उठाते हुए निराशा से कहा, मुझे माफ़ कर दीजिए, शायद मैं गलत अपार्टमेंट में आ गया हूँ। क्या आप साइमन पॉटर को जानती हैं? बूढ़ा आदमी, सांवला सा, बहुत लंबा और उसके पास एक कुत्ता भी है। इस बिल्डिंग में ऐसा कोई आदमी नहीं रहता। मैं यहाँ चार साल से रह रही हूँ और मुझे मालूम है कि यहाँ कौन रहता है। अगले वाले घर में इस तरफ़ एक छोटी बूढ़ी इटालियन महिला और उसकी पुत्री रहती है। उस तरफ़ एक अश्वेत व्यक्ति अकेला ही रहता है। मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि यहाँ पर पॉटर नाम का कोई आदमी नहीं रहता। और अब मैं चिल्लाने वाली हूँ। मैंने एक बार फिर माफ़ी मांगी और हॉल में वापस आ गया। दरवाज़ा धड़ाम से बंद हो गया और मैंने उस पर लिखे हुए अपने परिचय, परिचित अंक को देखा, जिसे मैंने पहले न जाने कितनी बार देखा था। Twenty one. मुझे कमज़ोरी महसूस हो रही थी और इसलिए मैं अपने विचारों को सुव्यवस्थित करने के लिए वहीं सीढ़ियों पर बैठ गया। वह कहाँ था? क्या मैं सपना देख रहा था? अगर ऐसा है तो यह कितना भयानक सपना था। मैंने सोचा कि किसी भी क्षण रॉड सर्लिंग सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर आएगा और नाइट गैलरी के एक और संस्करण में मेरा स्वागत करेगा। तभी मेरे दिमाग में एक विचार आया। मैं सीढ़ियों से नीचे भागा, लॉबी पार की और बेसमेंट में पहुँच गया। एक सिरे पर मुझे रोशनी दिखी, एक छाया सी आकृति, एक कुर्सी पर बैठी हुई थी। एक छोटा सा बल्ब जल रहा था। क्या आप ही यहाँ के गेटकीपर हैं? यस सर। आप यहाँ लंबे समय से हैं। पूरी रात से मैं यही हूँ। नहीं नहीं, मेरा मतलब है कि आप यहाँ कितने समय से काम कर रहे हैं? इस फरवरी में ग्यारह साल पूरे हो जाएँगे।
क्या इस बिल्डिंग में साइमन पॉटर नाम का किराएदार रहता है? लंबा आदमी, सांवला सा, लंबे बाल, दाढ़ी, जो अब्राहम लिंकन की तरह दिखता है। उसके पास एक कुत्ता भी है। हम इस बिल्डिंग में कुत्तों को नहीं घुसने देते। क्या आप इस हुलिये के किसी आदमी को जानते हैं? नहीं, सर। क्या आपने इस तरह के आदमी को देखा है, यहाँ या बाहर सड़क पर? नहीं, सर। मैं इस बिल्डिंग में रहने वाले हर आदमी को पहचानता हूँ और आसपास रहने वाले हर आदमी को भी अच्छी तरह पहचानता हूँ। यहाँ पर ऐसा कोई आदमी नहीं रहता और इस ब्लॉक को तो छोड़ ही दें। इसके आसपास भी ऐसा कोई आदमी पिछले ग्यारह सालों से नहीं रहा। मैं आपको इस बात की गारंटी देता हूँ। क्या आपको पूरा विश्वास है? बिल्कुल। मैं वापस सीढ़ियों पर पहुँचा। सड़क पार करके पार्किंग स्थल तक गया और अपनी कार का ताला खोला। अंततः मैं faster faster avenue police station गया। हालाँकि मुझे याद नहीं है कि मैं वहाँ कैसे पहुँचा। मैंने अपनी कार को दो नीली स्क्वाड कारों के बीच लगाया और स्टेशन के भीतर भागकर पहुँचा। मैंने बेसब्री से इंतज़ार किया। कुछ देर बाद युवा पुलिस सार्जेंट ने मेरी तरफ़ देखा। सार्जेंट, मेरा नाम मैंडिनो है और मेरा ब्रॉडवे में बिज़नेस है। हाँ सर, एक आदमी लापता हो गया है। मेरा एक दोस्त 6353 विंथ्रॉप स्ट्रीट के एक अपार्टमेंट में रहा करता था। मैं उसे एक साल से भी अधिक समय से जानता हूँ। मैं दो सप्ताह से बाहर गया था और जब मैं वापस लौटा तो आज सुबह मुझे अपनी डेस्क पर एक लिफाफा मिला, जिसमें उसने लिखा था कि यह उसकी तरफ़ से फेयरवेल गिफ्ट है। उस पैकेट में क्या था? मैं नहीं जानता। जैसे ही मैंने फेयरवेल शब्द पढ़ा, मैंने उसके घर की तरफ़ दौड़ लगा दी। और और वह वहाँ नहीं था। उसके अपार्टमेंट में कोई दूसरे दूसरे ही लोग रह रहे थे और उनका कहना था कि ऐसा कोई आदमी वहाँ कभी नहीं रहा और वे ऐसे किसी भी आदमी को नहीं जानते। आपको पूरा विश्वास है कि आप सही अपार्टमेंट में गए थे? मैं वहाँ सैकड़ों बार जा चुका हूँ। 21 नंबर का अपार्टमेंट। मैंने बिल्डिंग के गेटकीपर से भी बात की। वह भी साइमन पॉटर नाम के किसी आदमी को नहीं जानता। उसका कहना है कि इस नाम का कोई आदमी उस बिल्डिंग में पिछले 11 सालों में कभी नहीं रहा। साइमन पॉटर लापता हो चुका है। क्या आप ठीक ठाक हैं, सर? हाँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैंने शराब नहीं पी रखी है, न ही मैं पागल हूँ। मैं इस तरह की पागलपन भरी कहानी कैसे ईजाद कर सकता हूँ? हमने इससे भी ज़्यादा पागलपन की कहानियाँ सुनी है। बिल्कुल सुनी होगी। उस आदमी का नाम क्या था? पॉटर, साइमन पॉटर। लगभग अस्सी साल की उम्र, लंबे काले बाल और एक दाढ़ी। उसके पास एक कुत्ता भी था।
सार्जेंट ने सिगरेट जलाई और कई सेकंड तक मुझे गौर से देखा। फिर वह बिना कुछ कहे मुड़ा और पीछे के ऑफ़िस में चला गया। लगभग पंद्रह मिनट बाद वह वापस आया। हमने साइमन नाम के या आपके बताए हुलिये के किसी आदमी को कम से कम पिछले तीन सप्ताहों से इस इलाके में गिरफ़्तार नहीं किया है। परंतु यह एक बड़ा शहर है। क्यों ना आप कुक काउंटी अस्पताल में पता करें? ठीक है। और हाँ एक और जगह भी आप पता कर सकते हैं। कहाँ? वेस्ट पार्क के काउंटी मार्ग में। मैं अस्पताल की तरफ़ चल दिया। उन लोगों ने सहानुभूति और धैर्य से मेरी बात सुनी और अपना पिछले चौदह दिनों का रिकॉर्ड चेक किया। साइमन नाम का या उसके जैसे हुलिये का कोई भी आदमी वहाँ किसी भी तरह के इलाज के लिए नहीं आया था। उन्होंने भी यही सुझाव दिया कि मैं मार्ग जाकर पता लगाऊँ। मैं गया। वहाँ पर उन्होंने मेरी कहानी को गंभीरता से नहीं लिया। मानो मैं किसी बड़े डिपार्टमेंट स्टोर में अपनी शिकायत दर्ज करवा रहा हूँ। ज़ाहिर था कि ऐसी कहानियों से उनका हर रोज ही पाला पड़ता था। गुम हो गए पिता, पुत्र, भाई, बहन और प्रेमी। उन्होंने अच्छी तरह से अपनी माइक्रोफिल्म फाइलों को चेक किया और आखिरकार एक युवक अपने हाथ में एक छोटा क्लिपबोर्ड थामे आया। सर, एक अनजान आदमी है जिसकी शिनाख्त नहीं हुई है। उसकी उम्र और हुलिया आपके बताए हुलिये जैसा ही है। क्या आप उसे देखना चाहेंगे? मैंने सिर हिलाया और उसके पीछे पीछे चल दिया। जब हम सफ़ेद एंटीसेप्टिक की गंध से भरे कॉरिडोर से गुजर रहे थे तो उसने मेरी बाह को छुआ और कहा, अब बदबू पर ध्यान न दें और परेशान न हो। अब तक ऐसा कोई डिओड्रेंट नहीं बना है जो इस बदबू को पूरी तरह से खत्म कर सके। आखिरकार उसने एक झूलने वाला दरवाज़ा खोला और हम एक ठंडे कमरे में दाखिल हुए। दैत्या दैत्याकार ड्रायर इस तरह कतारों में जमे हुए थे जैसे फ़ाइल कैबिनेट हो। उसने अपने पैड पर लिखे हुए नंबर को देखा और एक ड्रायर का हैंडल खींचा। मैंने अपना सिर घुमाया क्योंकि मैं उस तरफ़ देखना नहीं चाहता था। आखिरकार मैंने हिम्मत बटोरी और मैं एक बहुत बूढ़े आदमी के नग्न शरीर को देख रहा था, जिसके लंबे बाल उसके चेहरे और सीने पर लिपटे हुए थे और उसकी आधी आँख खुली हुई थी। मेरा दिल धक से रह गया जब मैं उस गरीब अनजान आदमी को गौर से देखने के लिए आगे झुका, जो अपने आखिरी कचरे के ढेर में पड़ा हुआ था। वह साइमन नहीं था। आखिरकार मैंने साउथ स्टेट के लापता लोगों की सूची में नाम देखा। वहाँ भी वही नतीजा निकला। जब मैं वापस पार्किंग स्थल पर लौटा तो बर्फ़ अब भी गिर रही थी। मैं बाहर निकला, चाबी घुमाई और गेट आसमान में ऊपर की तरफ़ उठ गया। यह देखकर मुझे याद आया कि किस तरह बर्फ़ में एक दिन एक अजनबी, सुंदर आदमी मेरे जीवन में आया था और उसने अपने हाथों से न केवल गेट उठा दिया था, बल्कि मेरे सामने संभावनाओं का एक संसार खोल दिया था।
मैं अपनी कार में दाखिल हुआ, अपनी हथेलियों से स्टीयरिंग व्हील को थामा, गियर लगाए और कार को पार्क कर दिया। मेरी हालत बहुत खराब दिख रही थी। जब मैं ऑफ़िस में दाखिल हुआ तो मेरे अपने स्टाफ के लोगों ने अपनी नज़रें दूसरी तरफ़ फेर ली, जैसे वे मेरी उपस्थिति से अनजान बने रहना चाहते हो। मैं रिसेप्शन के लाल गलीचे पर अपने पीछे बर्फ़ के निशान छोड़ता चला गया। जब मैं पैट की डेस्क से गुजरा तो मैंने अपने ऑफ़िस की तरफ़ इशारा किया। वह उठकर मेरे पीछे पीछे आई। दरवाज़ा बंद कर दो और जरा सामने बैठो। उसकी भ्रिकुटियाँ तन गई और वह मेरे सामने बैठ गई। उसकी आँखें डर और चिंता के वजह से फटी हुई थी। हे भगवान, ऑग, क्या बात है? मुझे लगता है कि मैं पागल होने वाला हूँ, पैट। अब जरा मेरी बात सुनो। तुम विंथ्रॉप स्ट्रीट पर ही रहती हो, है ना? हाँ, एक ब्लॉक दूर। हर सुबह जब तुम ऑफ़िस आती हो तो क्या तुम पार्किंग स्थल से ही होकर आती हो? हाँ। क्या तुमने पार्किंग स्थल के आसपास एक अजीब सा बूढ़ा आदमी देखा है? वो अजीब से पुराने कपड़े पहने रहता है और आमतौर पर कबूतरों को दाना डालता है। उसके बाल लंबे हैं और उसकी दाढ़ी भी है और उसके साथ हमेशा एक कुत्ता भी रहता है। पैट ने कुछ देर तक सोचा और फिर अपना सिर हिला दिया। आसपास आमतौर पर शराबी टाइप के लोग तो मंडराते रहते हैं, परंतु इस तरह का कोई आदमी मैंने आज तक नहीं देखा। तुमने कभी नहीं देखा? वह बहुत लंबा और बहुत बूढ़ा है। कई बार वह अपने गले में लकड़ी का क्रॉस लटकाए रहता है। नहीं, कभी नहीं। आखिर बात क्या है ऑग? क्या हुआ? कुछ नहीं पैट, मैं तुम्हें बाद में बताऊँगा। धन्यवाद। अच्छा, जब तक मैं तुमसे न कहूँ तब तक तुम मेरे फोन सुन लेना। जब उसने दरवाज़ा बंद किया तो मैं वहाँ पर बैठा रहा और अपने विचारों को करीने से जमाने की कोशिश करता रहा। विचार जो अतार्किक छवियों की मायावी और क्षणिक तितलियों की तरह होते हैं। मेरा सिर दुख रहा था। मेरे पेट में अजीब सी अनुभूति हो रही थी। क्या मैं पागल हो रहा था? क्या इसी तरह नर्वस ब्रेकडाउन शुरू होता है जब इंसान एक तार्किक विचार को दूसरे से जोड़ने में असमर्थ होता है? कितना भयावह विचार था। क्या एग्जीक्यूटिव सेमिनारों और पुस्तकों में इसी की चेतावनी दी जाती है कि अगर आप अपने शरीर और मस्तिष्क का उनकी सीमाओं से अधिक इस्तेमाल करेंगे, अगर आप सफलता की पागलपन भरी दौड़ में कई जिंदगियों को एक ज़िंदगी में भरने की कोशिश करेंगे तो आपके साथ यही होगा। क्या मस्तिष्क आखिरकार आपके विचारों के चैनल बदलकर आपको विवश कर सकता है कि आप ऐसे कार्यों और चर्चाओं की काल्पनिक भूमि पर चले जाएँ, जहाँ पात्र स्कूल के बच्चों की भुला दी गई कहानियों में से जीवित हो जाते हैं?
क्या यही वो अंतिम पलायन है जब दबाव और जिम्मेदारियाँ बहुत बढ़ जाते हैं? क्या साइमन केवल एक सपना था? असंभव। परंतु अगर साइमन लगभग हमेशा हर सुबह पार्किंग स्थल के आसपास रहता था तो फिर पैट ने उसे क्यों नहीं देखा? और उसके अपार्टमेंट के बारे में क्या कोई मेरे साथ भयानक किस्सा, किस्म का मज़ाक कर रहा था? और इसके अलावा मैंने किसी के साथ उसके विषय में कभी चर्चा क्यों नहीं की? और उसके वे भाषण, प्रेरणा और ज्ञान और आशा के वे अमूल्य घंटे और रैग पिकर के बारे में उसके विचार, कचरे के ढेर पर पड़ी मानव जाति को फिर से जीवन देने का उसका संकल्प, लोगों को यह बताना कि वे किस तरह duniya ka sabse mahan chamtkar कर सकते हैं। हे भगवान, मेरी प्रबल कल्पना शक्ति भी इस तरह की अजीबोगरीब बातें नहीं गढ़ सकती थी। तभी मुझे अचानक एहसास हुआ कि मेरे हाथ में भूरा लिफाफा है, जिसे मैं उलट पुलट रहा हूँ। मैं एक बार फिर हकीकत की दुनिया में वापस आ गया। भूरा लिफाफा सत्य के साथ मेरी इकलौती कड़ी था। साइमन के साथ मेरी इकलौती कड़ी, यह प्रमाण की उसका सचमुच अस्तित्व था। मैंने पाया कि मैं पैकेट को इस तरह मल रहा हूँ जैसे अलादीन के चिराग की तरह मेरे छूने से बूढ़ा आदमी एक बार फिर प्रकट हो जाएगा। मैं थोड़ा रिलैक्स हुआ। अगर उसने पैकेट भेजा है तो मैं पागल नहीं था। साइमन का अस्तित्व था। साइमन, साइमन, भगवान के लिए तुम कहाँ हो? मेरे साथ ऐसा मत करो। मैंने ऐसा क्या किया है जो तुम मेरे साथ इस तरह का बर्ताव कर रहे हो? मैं सदमे की कगार पर था और मैं अपने सामने रखी तीन खाली नारंगी कुर्सियों पर बुरी तरह चिल्ला पड़ा। आखिरकार मैंने भूरे लिफाफे को लिया, इसके कोने को फाड़ा, अंदर हाथ डाला। अंदर से कई टाइप किए हुए कागज निकले जिन पर पेपर क्लिप लगी हुई थी। जब मैंने ऐसा किया तो लिफाफे से निकलकर एक छोटी सी चीज मेरी मेज पर गिरी। मैंने उसे उठाया। आधे इंच सफेद रैग का टुकड़ा जो एक छोटी सेफ्टी पिन से बंधा हुआ था। मैंने पिन को निकाला। पेपर क्लिप में कागजों के साथ ही मेरे लिए एक पत्र भी था जो उसी लिखावट में था जिसमें कि बाकी पेज थे। पत्र पर कोई तारीख नहीं थी। लेसन एट। प्रिय ऑग, अंतिम इच्छा की वसीयत और कानूनी दस्तावेज बनवाने में बहुत वक्त लगता। मैं इस झंझट से बचना चाहता था, इसलिए मैं तुम्हें यह पत्र लिख रहा हूँ। पिछले साल के दौरान आप एक बूढ़े रैग पिकर के जीवन में प्रेम, साहचर्य, हँसी और यादगार चर्चाओं की सौगात लेकर आए, और हाँ, एक अमरलाल जेरेनियम भी।
अपने चुने हुए व्यवसाय की प्रकृति के कारण रैग पिकर्स को तोहफे पाने की आदत नहीं होती। न ही उनके लिए यह अच्छा होता है कि वे उनसे करीबी रूप से जुड़ जाएँ, जिनकी वे मदद करना चाहते हैं। परंतु ऐसे भी समय होते हैं जब शिक्षकों को सिखाया जाना चाहिए, डॉक्टरों का इलाज किया जाना चाहिए, वकीलों को अदालत में बचाया जाना चाहिए, कॉमेडियनों को हंसाया जाना चाहिए और रैग पिकर्स को प्रेम किया जाना चाहिए। मैं जानता हूँ कि आप मुझसे प्रेम करते हैं, उतना ही जितना कि मैं आपसे करता हूँ। इसलिए यह उचित है और सही है कि मैं इस पत्र के साथ ईश्वर का मेमोरेंडम की मास्टर कॉपी आपके नाम किए जा रहा हूँ। ऐसा करके मैं केवल अपना वादा ही पूरा नहीं कर रहा, बल्कि उन चमत्कारी संयोगों की लंबी श्रृंखला का अंतिम कार्य कर रहा हूँ, जो आपकी पुस्तक के महान salesman और मुझमें है। शायद आपने हमारे रिश्ते के बारे में काफ़ी सोचा होगा। शायद आप पिछले बारह महीनों को उनके उचित परिप्रेक्ष्य में रखकर देख पाए होंगे और आप इस अंतिम निष्कर्ष पर पहुँचे होंगे कि मेरे लिए ईश्वर का मेमोरेंडम लिखना इतना कठिन काम नहीं था जितना कि इसके अस्तित्व को स्वीकार करना आपके लिए था। क्योंकि मैं जानता हूँ कि आप एक उतावले इंसान हैं, इसलिए मुझे विश्वास है कि पत्र के इस हिस्से पर आने से पहले आप मुझे खोज चुके होंगे और अब आप मेरे बारे में चिंतित और दुखी होंगे। परंतु चिंता न करें, अपने मस्तिष्क से सारे डर और चिंता निकाल दें। अपने मस्तिष्क से सारे डर और चिंता निकाल दें। एक और रैग पिकर के शब्दों में मैं आपसे कहूँगा कि आप दुखी न हो, क्योंकि जहाँ मैं जा रहा हूँ, वहाँ आप अभी मेरे पीछे नहीं आ सकते। परंतु एक दिन आप वहाँ ज़रूर आएँगे। यह न भूले कि हमारे बीच एक समझौता हुआ था। ईश्वर का मेमोरेंडम अब आपके हाथ में है और मेरी इच्छा है कि आप इसे संसार के साथ बांटें। परंतु तभी जब आप इसके सिद्धांतों को मेरे निर्देशों के हिसाब से अपने जीवन में उतार लें। याद रखें, सबसे कठिन काम ऊर्जा या प्रयास के एक ही विस्फोटक झटके में पूरे नहीं होते, बल्कि अपनी सर्वश्रेष्ठ क्षमताओं के लगातार और लगन से रोज किए गए प्रयासों से पूरे होते हैं। अपने जीवन को बेहतर बनाने के लिए, अपने शरीर और मस्तिष्क को जीवित मृत्यु से बचाने के लिए कई सकारात्मक कदमों की ज़रूरत होती है, जिन्हें एक के बाद एक उठाना पड़ता है, जबकि आपकी नज़रें आपके लक्ष्य पर हमेशा जमी हुई हो। ईश्वर का मेमोरेंडम नए जीवन के लिए आपका टिकट है। यह आपके लिए तब तक कुछ नहीं करेगा जब तक आप अपने मस्तिष्क और दिल को खोलकर इसे प्राप्त नहीं करेंगे। अपने आप में यह आपको किसी भी दिशा में एक इंच भी नहीं खिसका सकता। निष्क्रियता को तोड़ने की शक्ति और आपको कहीं भी पहुँचाने की शक्ति आपके भीतर ही है। यह सोई हुई है, परंतु यह आपके भीतर अब भी मौजूद है। इन नियमों का पालन करें और आपकी शक्तियाँ एक बार फिर जागृत हो जाएँगी।
पहला, सबसे पहले तो अपने कैलेंडर में आज की तारीख पर गोला लगा लें, फिर पूरे सौ दिन गिन लें और उस तारीख पर भी गोला लगा लें। इससे आपके मिशन की लंबाई तय हो जाएगी और हर दिन को गिनने की ज़रूरत भी नहीं रह जाएगी। दूसरा, इस लिफाफे में आपको एक छोटा सेफ्टी पिन और इससे जुड़ा वर्गाकार छोटा सा सफ़ेद रैग मिला होगा। पिन और चिथड़े इस दुनिया की दो बहुत ही आम वस्तुएँ हैं। यह आपका रैग पिकर का रहस्यमयी तावीज है। इस तावीज को अगले सौ दिनों में अपने शरीर पर ऐसी जगह पर पहने जहाँ यह आपको अक्सर दिखाई देता रहे, ताकि आपको याद रहे कि आप ईश्वर के मेमोरेंडम में बताए तरीके से जीने की कोशिश कर रहे हैं। आपकी पिन और रैग एक प्रतीक है कि आप अपने जीवन को असफलता के पिनों और चिथड़ों से बदलकर नए और बेहतर जीवन के खजाने खोजने जा रहे हैं। तीसरा, अपने तावीज का अर्थ किसी भी शर्त पर किसी दूसरे को न बताएँ। हालाँकि इस सौ दिन के मिशन के दौरान कई लोग आपसे इसका अर्थ पूछ सकते हैं। चौथा, हर रात सोने से पहले पूरे सौ दिन तक ईश्वर का मेमोरेंडम पढ़ें और फिर शांति से सो जाएँ। यह संदेश धीरे धीरे आपके उस मस्तिष्क की गहराई में उतर जाएगा जो कभी नहीं सोता। एक भी रात न पढ़ने का कोई कारण या बहाना नहीं चलेगा। आपको इसे हर रात बिना नागा किए पढ़ना ही होगा। धीरे धीरे कुछ ही सप्ताह के भीतर आप देखेंगे कि आप बदल रहे हैं। आप में काफ़ी कुछ बदलाव आ रहा है। दूसरे लोग भी यही बात देखेंगे। सौवें दिन तक आप एक जीते जागते चमत्कार होंगे। एक नए आदमी जिसमें सौंदर्य है, चमत्कार है, महत्वाकांक्षा और योग्यता है। तब और केवल तब आप किसी ऐसे आदमी को खोजें जिसे मदद की ज़रूरत है, जैसे कि पुराने दिनों में आपको थी। उसे दो चीज़ें देना, अपना रैग पिकर का गुप्त तावीज और ईश्वर का मेमोरेंडम। और इसके साथ उन्हें एक और चीज़ देना मत भूलना, जो मैंने तुम्हें दिया था। प्रेम। मेरा सपना है जिसमें मैं हज़ारों लोगों को रैग पिकर के तावीज पहनने, पहने देख रहा हूँ। लोग एक दूसरे से बाज़ार में, सड़कों पर, मंदिरों में, बसों में, स्कूलों में, ऑफिसों में मिलेंगे और वे एक दूसरे के पिन और रैग की तरफ़ देखेंगे और अपने भाई बहनों की तरफ़ देखकर मुस्कुराएँगे। वे जान लेंगे कि सामने वाला आदमी भी इसी मिशन पर है। उसका भी वही लक्ष्य है जो कि उनका है, अपने जीवन को बेहतर बनाना और इस तरह पूरे विश्व को बदलकर बेहतर बनाना।
फिर भी मैं बता दूँ कि आपके सामने कई मुश्किल परिस्थितियाँ आएँगी, मिस्टर ऑग। अगर आप ईश्वर के मेमोरेंडम को सार्वजनिक रूप से अपनी भावी पुस्तक में प्रकाशित करेंगे तो आपसे कई सवाल पूछे जाएँगे। आपका प्रकाशक पूछेगा, प्रमोशनल टूर में आपसे इंटरव्यू करने वाले पूछेंगे, आप किस तरह से ईश्वर के मेमोरेंडम को समझाएँगे, जबकि आपके लिए इसके रचयिता को सामने लाना या उसके अस्तित्व को सिद्ध करना असंभव होगा। आप तो यह भी साबित नहीं कर पाएँगे कि ऐसा कोई आदमी जीवित भी था। आपकी ईमानदारी पर भी प्रश्न चिन्ह लगाए जाएँगे। और जो लोग आपकी कहानी में विश्वास नहीं करेंगे, वे आपकी दिमागी हालत पर भी शक करेंगे। हो सकता है कि लोग आपके अनुभवों को सच न माने। और इसके लिए हम उन्हें दोषी कैसे मान सकते हैं? अभी ज़्यादा समय नहीं हुआ है, और जब आपकी कहानी से छोटी चीज़ों के लिए इंसानों को सूली पर चढ़ा दिया जाता था, उनका सिर कलम कर दिया जाता था और उन्हें ज़िंदा जला दिया जाता था। फिर भी मैं इस मेमोरेंडम को पूरे भरोसे के साथ आपके हवाले कर रहा हूँ कि आप प्रिय बच्चे की तरह इसका ध्यान रखेंगे। मैं जानता हूँ कि आपको चुनौतियों का सामना करने में मज़ा आता है और और इसलिए मैं आपको चुनौती देना चाहता हूँ कि आप खुद इसका प्रयोग करें। मैं आपको चुनौती देना चाहता हूँ कि आप इसे प्रकाशित करें और मैं आपको चुनौती देता हूँ कि आप इसे दुनिया तक पहुंचाएँ। एक बार आपने कहा था कि आपको मेरे बारे में पूर्वाभास था। जब आप इन शब्दों को पढ़ेंगे, तब आपको पता चल जाएगा कि हम एक दूसरे से लंबे समय तक नहीं मिल पाएँगे। अब हम इकट्ठे वक्त नहीं गुजार सकेंगे। साथ बैठकर सुकून से सेरी नहीं पी सकेंगे और हमारी दोस्ती की वह गर्मी भी अब हमें हासिल नहीं होगी, जो काल या स्थान की सीमाओं से परे थी। और मुझे इस बात का दुख नहीं है, बल्कि इस बात की संतुष्टि और खुशी है कि काल चक्र के कुछ क्षणों के लिए हम इकट्ठे होकर साथ साथ चले। इससे अधिक की उम्मीद कौन कर सकता है? किसी दिन जब दुनिया आपको दुखी कर दे, जैसा कि समय समय पर होगा तो सेरी का एक गिलास भरना और इस बूढ़े रैग पिकर को याद कर लेना। मेरा आशीर्वाद सदा आपके साथ है। आपसे मेरी इकलौती गुजारिश यही है कि आप लिखना मत छोड़ना, चाहे परिस्थितियाँ कैसी भी हो। आपके पास कहने के लिए अभी बहुत कुछ है। दुनिया को आपकी ज़रूरत है। रैग पिकर्स को आपकी ज़रूरत है। मुझे आपकी ज़रूरत है। मेरे प्रिय मित्र सुकरात ने अपने अंतिम क्षणों में कहा था, मेरे जाने का समय आ चुका है और अब हमें अपने अपने रास्ते पर जाना होगा। मैं मौत की तरफ़ जा रहा हूँ और आप ज़िंदगी की तरफ़। इनमें से बेहतर रास्ता कौन सा है, यह तो ईश्वर ही जानता है। मिस्टर ऑग, मैं जानता हूँ कि कौन सा रास्ता बेहतर है। ज़िंदा रहना बेहतर है। सुख में जियो, अनंत काल की शांति में। प्रेम सहित साइमन।
मेरे हाथ से पत्र छूट गया और मैं टाइप किए हुए पेजों की तरफ़ घूरता रहा। मैंने पिन और सफ़ेद रैक को उठाकर अपनी जैकेट में लगा लिया। मैंने मेज पर रखे अपना पाँच साल का कैलेंडर उठाया। मैंने आज की तारीख पर गोला लगाया और सौ दिन गिनकर वह तारीख ढूंढी जो अगले साल में पड़ रही थी। मैंने सौवें दिन की तारीख पर भी गोला लगा लिया। आज की रात सोने से पहले मैं ईश्वर का मेमोरेंडम पढ़ूँगा, जैसा उसने मुझे कहा था। मेरे हाथ कसकर भिचे हुए थे। मैंने अपना सिर मेज पर इतना नीचे झुका लिया कि मेरा मस्तक इस पर टिक गया। मैं रो क्यों रहा था? क्या इसलिए क्योंकि साइमन मुझे छोड़कर चला गया था? या फिर इसलिए क्योंकि अब बहुत देर बाद मुझे यह आभास हुआ था कि वह दरअसल कौन था? या इसलिए क्योंकि मैं जानता था कि मेरी ज़िंदगी, मेरे सपने, मेरी दुनिया अब पहले जैसी नहीं रहेगी, क्योंकि अब उसने अपना हाथ मेरे सिर पर रख दिया है। मेरी बात ध्यान से सुनो। मैं तुम्हारे रोने की आवाज़ सुन लेता हूँ। यह आवाज़ अंधेरे से गुजरती है, बादलों से होती हुई सितारों की रोशनी में मिलती है और सूर्य की किरण के रास्ते से होकर मेरे दिल तक पहुँचती है। मैं हर दुखियारे की आवाज़ को सुनकर दुखी होता हूँ, चाहे वो जाल में फंसे खरगोश की चीख हो या अपनी माँ के घोंसले से गिर गए चिड़िया के बच्चे की आवाज़ हो, या तालाब में डूबते हुए बच्चे की पुकार हो, या फिर क्रॉस पर अपना खून बहाते हुए मेरे पुत्र की आवाज़ हो। यह जान लो कि मैं तुम्हारी भी आवाज़ सुनता हूँ। शांति से रहो, शांत रहो। मैं तुम्हारे दुख दूर करूँगा, क्योंकि मैं इसका कारण जानता हूँ और इसका इलाज भी। तुम अपने बचपन के उन सपनों के लिए दुखी हो जो उम्र के साथ कहीं खो गए हैं। तुम अपने आत्मगौरव को लेकर दुखी हो जो असफलता के स्पर्श से धूमिल हो चुका है। तुम अपनी संभावनाओं को लेकर दुखी हो जिन्हें तुम इसलिए हासिल नहीं कर पाए क्योंकि तुमने सुरक्षा की राह चुनी थी। तुम अपनी व्यक्तित्वता के लिए दुखी हो जो भीड़ के पैरों तले कुचल दी गई है। तुम अपनी प्रतिभा के लिए दुखी हो जिसका दुरुपयोग करके तुमने उसे बर्बाद कर दिया है। तुम अपने आप को हिकारत भरी नज़रों से देखते हो और जब तुम पानी में अपनी छवि देखते हो तो तुम डर जाते हो। यह कौन इंसान तुम्हारी तरफ़ देख रहा है जो इंसानियत के नाम पर कलंक की तरह दिख रहा है? यह कौन है जिसकी आँखें शर्म से झुकी हुई है?
तुम्हारे व्यवहार की शालीनता कहाँ है? तुम्हारी आकृति की सुंदरता कहाँ है? तुम्हारी गति की चपलता कहाँ है? तुम्हारे मस्तिष्क की स्पष्टता कहाँ है? तुम्हारे शब्दों की प्रतिभा कहाँ है? किसने तुम्हारा यह सामान चुरा लिया? क्या तुम उस चोर को जानते हो? मैं तो जानता हूँ। कभी तुमने अपना सिर अपने पिता के खेत में घास के तकिए पर रखा था और बादलों के गिरजाघर को देखा था और तुमने सोचा था कि बेबीलोन का सारा सोना एक दिन तुम्हारा होगा। कभी तुमने कई किताबें पढ़ी थी और कई कॉपियों में लिखा था और तुम्हें यह पूरा भरोसा था कि तुम में सोलोमन के बराबर या उससे भी अधिक बुद्धि थी। मौसम बदलकर साल बन जाएँगे और एक दिन तुम ईडन के अपने बगीचे में सर्वश्रेष्ठ होगे। क्या तुम्हें याद है कि किसने यह योजनाएँ, यह सपने, आशा के यह बीज तुम्हारे भीतर रोपे हैं? तुम नहीं जानते। तुम्हें वह क्षण भी याद नहीं है जब तुम अपनी माँ के गर्भ से बाहर निकले थे और मैंने अपना हाथ तुम्हारे नर्म सिर पर रखा था। और जब मैंने तुम्हें अपना आशीर्वाद दिया था तो मैंने तुम्हारे छोटे से कान में एक रहस्य बताया था। क्या तुम्हें वह रहस्य याद है? तुम्हें वह रहस्य याद रह ही नहीं सकता। गुजरते हुए सालों ने तुम्हारी याददाश्त को नष्ट कर दिया है, क्योंकि तुमने अपने दिमाग में डर, शंका, तनाव और अपराध बोध और नफरत जैसी भावनाएँ भर ली है। इस कारण तुम्हारे दिमाग में सुखद यादों के लिए कोई जगह ही नहीं बची है। जहाँ ये जानवर रहते हो, वहाँ सुखद यादें कैसे रह सकती है? रोना छोड़ दो। मैं तुम्हारे साथ हूँ और यह क्षण तुम्हारे जीवन का महत्वपूर्ण मोड़ है। जो समय गुजर चुका है, उसे यह मान लो कि तुमने वह समय अपनी माँ के गर्भ में सोकर गुजारा है। जो गुजर चुका, वह मर चुका है। मरे हुए को दफना दो। आज के दिन तुम जीवित मृत्यु से वापस लौटोगे। इस दिन एलिजा और विधवा के पुत्र के प्रसंग की तरह मैं तीन बार तुम्हें छू लूँगा और तुम एक बार फिर ज़िंदा हो जाओगे। इस दिन एलिसा और सुनेमाइट के प्रसंग की तरह मैं अपने मुँह को तुम्हारे मुँह पर और अपनी आँखों को तुम्हारी आँखों पर और अपने हाथों को तुम्हारे हाथों पर रखता हूँ और तुम्हारा जिस्म एक बार फिर से गर्म हो जाएगा। इस दिन जैसा ईसा ने लैजारस की कब्र पर किया था, मैं तुम्हें आदेश देता हूँ कि तुम बाहर निकलो और मौत की अपनी गुफा से बाहर आकर नए जीवन की शुरुआत करो।
यह तुम्हारा जन्मदिन है। यह तुम्हारे जन्म की नई तारीख है। तुम्हारी पहली ज़िंदगी किसी नाटक की तरह केवल एक रिहर्सल थी। इस बार पर्दा सच में उठ चुका है। इस बार पूरी दुनिया देख रही है और तुम्हारी प्रशंसा में तालियाँ बजाने का इंतज़ार कर रही है। इस बार तुम असफल नहीं हो सकते। अपने कैंडल जला लो, अपना केक काट लो, अपनी शराब उड़ेल लो। तुम्हारा दूसरा जन्म हुआ है। जिस तरह तितली अपने कवच से मुक्त होकर उड़ती है, तुम भी उड़ सकोगे। उतना ऊँचा जितना तुम चाहो। मानव जाति के ततैये या दूसरे नुकसान पहुँचाने वाले प्राणी तुम्हारी राह नहीं रोक पाएँगे। तुम्हारे मिशन में कोई बाधा नहीं डाल पाएगा। तुम जीवन की सच्ची समृद्धि की खोज में आगे बढ़ते चले जाओगे। अपने सिर पर मेरे हाथों का स्पर्श अनुभव करो। एक बार फिर उस रहस्य को जान लो जो तुम्हारे पैदा होने पर मैंने तुम्हारे कानों में कहा था। परंतु तुम भूल गए। तुम मेरे महानतम चमत्कार हो। तुम विश्व के महानतम चमत्कार हो। यह पहले शब्द थे जो तुमने सुने थे। फिर तुम रोने लगे थे। सभी रोने लगते हैं। तब तुम्हें मेरी बात पर विश्वास नहीं हुआ था और इतने सालों में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ जिससे तुम्हारा यह अविश्वास दूर हो। तुम किस तरह चमत्कार हो सकते हो जब तुम छोटे छोटे कामों में असफल होते हो? तुम किस तरह चमत्कार हो सकते हो जब तुम्हें छोटी छोटी जिम्मेदारियों को निभाने का आत्मविश्वास नहीं होता? तुम किस तरह चमत्कार हो सकते हो जब तुम कर्ज में डूबे हुए हो और इस बात पर चिंतित रहते हो कि कल का भोजन कहाँ से आएगा? बहुत हो चुका। नाली में बहा दूध अब कभी वापस नहीं आ सकता। परंतु मैंने कितने सारे प्रॉफिट, कितने सारे समझदार आदमी, कितने सारे कवि, कितने सारे कलाकार, कितने सारे संगीतकार, कितने सारे वैज्ञानिक, कितने सारे दार्शनिक और संदेशवाहक तुम्हारे पास भेजे, जो तुम्हें तुम्हारा दैवीय स्वरूप, तुम्हारी ईश्वरीय संभावनाएँ और उपलब्धि के रहस्य बताए, और बदले में तुमने उनके साथ कैसा व्यवहार किया। फिर भी मैं तुमसे प्रेम करता हूँ और मैं तुम्हारे साथ हूँ। मैं उस प्रॉफिट की बात को सच कर रहा हूँ जिसने यह घोषणा की थी कि ईश्वर दोबारा अपना हाथ उठाकर अपने लोगों को मुक्ति देगा। मैंने अपना हाथ उठा लिया है। यह दूसरी बार है। तुम मेरे अपने हो। यह पूछना व्यर्थ है कि क्या तुम्हें पता नहीं था? क्या तुमने सुना नहीं था? क्या तुम्हें यह शुरुआत से ही बताया नहीं गया था? क्या तुमने धरती की नींव से इसे समझा नहीं था? तुमने इसे जाना नहीं था? तुमने इसे सुना नहीं था? तुमने इसे समझा नहीं था?
तुम्हें बताया जा चुका है कि तुम दरअसल छुपे हुए देवदूत हो। तुम ईश्वर की तरह ही हो, परंतु इसके बाद भी तुम मूर्ख की भूमिका निभा रहे हो। तुम्हें बताया जा चुका है कि तुम मेरी अद्भुत रचना हो, जिसमें प्रचुर बुद्धि, अनंत संभावनाएँ, सुंदर और सराहनीय आकृति और गति, देवदूत जैसे कार्य, ईश्वर जैसी समझ है। तुम्हें बताया जा चुका है कि तुम इस धरती के नमक हो। तुम्हें पहाड़ हिलाने का रहस्य है। असंभव को संभव करने का रहस्य बताया जा चुका है। तुमने किसी पर विश्वास नहीं किया। तुमने सुख की राह दिखाने वाले नक्शे को जला दिया। तुमने मन की शांति हासिल करने की सारी संभावनाओं को नष्ट कर दिया। तुमने प्रसिद्धि के पथ पर राह दिखाने वाले कैंडलों को बुझा दिया। और फिर तुम लड़खड़ा गए, डर गए, व्यर्थता और आत्मदया के अंधेरे में खो गए और फिर तुम अपने ही बनाए हुए नरक में गिर गए। फिर तुम रोए और अपनी छाती पीटकर अपनी तकदीर को दोष देने लगे कि तुम्हारे साथ ऐसा क्यों हुआ। तुमने यह नहीं माना कि तुम्हें अपने घटिया विचारों और आलसी कार्यों के कारण घटिया परिणाम मिले। तुमने अपनी असफलता का दोष देने के लिए एक बहाने की तलाश थी और वह बहाना तुम्हें कितनी आसानी से जल्दी मिल गया। तुमने मुझे दोष दिया। तुम रोए कि तुम्हारी सारी कमियाँ, तुम्हारे अवसरों की कमी, तुम्हारी असफलताएँ, तुम्हारी औसत ज़िंदगी, यह सब ईश्वर की इच्छा थी। तुम गलत थे। हम ठीक से लेखा जोखा कर ले। पहले तो हम तुम्हारी कमियों को गिन लें, क्योंकि मैं तब तक तुमसे नया जीवन शुरू करने के लिए नहीं कह सकता, जब तक कि तुम्हारे पास इसके लिए सही औज़ार ना हो। क्या तुम अंधे हो? क्या तुम्हारे देखे बिना सूर्य उगता और डूबता है? नहीं, आप देख सकते हैं। और आपकी आँखों में मैंने जो अरबों तंतु लगाए हैं, उनकी वजह से आप किसी पत्ती, बर्फ़ के टुकड़े, तालाब, पक्षी, बच्चे, बादल, सितारे, गुलाब, इंद्रधनुष को देख सकते हो और आँखों की प्रेम की भाषा भी देख सकते हैं। इसे अपना पहला वरदान माने। क्या तुम बहरे हो? क्या बच्चे का हंसना या रोना तुम्हें सुनाई नहीं देता? नहीं, आप सुन सकते हैं। और आपके हर कान में मैंने जो चौबीस हज़ार तंतु लगाए हैं, वे आप तक पेड़ों से टकराती हवा, चट्टानों पर टकराती लहरों, ओपरा की मधुरता, चिड़िया की चहचहाहट बच्चों की मस्ती पहुंचाते हैं और यह शब्द भी कि मैं तुमसे प्रेम करता हूँ। इसे एक और वरदान माने। क्या तुम गूँगे हो? क्या तुम्हारे होठ हिलने से सिर्फ़ थूक निकलता है? नहीं, आप बोल सकते हैं, जो कोई दूसरा प्राणी नहीं कर सकता। आपके शब्द क्रोधित मनुष्य को शांत कर सकते हैं, निराश आदमी को आशा दे सकते हैं, पलायनवादी को कर्म के लिए उकसा सकते हैं, दुखी को खुश कर सकते हैं, अकेले आदमी का दिल बहला सकते हैं, श्रेष्ठ व्यक्तियों की प्रशंसा कर सकते हैं, पराजित लोगों को प्रोत्साहित दे सकते हैं, अज्ञानियों को सिखा सकते हैं और कह सकते हैं कि मैं तुमसे प्रेम करता हूँ। इसे एक और वरदान माने। क्या तुम्हें लकवा मार गया है? क्या तुम ज़मीन पर रेंग कर चलते हो? नहीं, आप अच्छी तरह से चल सकते हैं। आप पेड़ नहीं है जो किसी छोटी सी जगह पर हवा और दुनिया के थपेड़े बर्दाश्त करने के लिए अभिशप्त हैं। आप दौड़ सकते हैं, नाच सकते हैं और काम कर सकते हैं। मैंने आपके भीतर 500 मांसपेशियाँ, 200 हड्डियाँ, सात मील लंबा नर्व फाइबर इसलिए लगाया है ताकि आप अपनी इच्छा से चल फिर सके। इसे एक और वरदान माने। क्या तुमसे कोई प्रेम नहीं करता और तुम किसी से प्रेम नहीं करते? क्या तुम दिन रात अकेलेपन में रहते हो? नहीं, बिल्कुल नहीं। अब आप प्रेम का रहस्य जान चुके हैं कि प्रेम पाने के लिए आपको पहले बिना प्रतिदान की आशा के प्रेम देना पड़ता है। प्रेम एक ऐसा उपहार है जिसके बदले में कोई मांग नहीं होती। अब आप जान चुके हैं कि निस्वार्थ भाव से प्रेम करना अपने आप में पुरस्कार है और चाहे प्रेम के बदले में प्रेम न मिले, परंतु आपका प्रेम व्यर्थ नहीं जाता, क्योंकि आपका प्रेम आपकी तरफ़ वापस प्रवाहित होकर आता है और आपके हृदय को नर्म करके इसे शुद्ध कर देता है। इसे एक और वरदान माने। दोबारा गिने। क्या तुम्हारा हृदय कमज़ोर है? क्या यह तुम्हारे जीवन को चलाने में समर्थ नहीं है? नहीं, आपका हृदय बहुत शक्तिशाली है। अपने सीने को छुओ और इसकी लय को महसूस करो। दिन रात हर पल यह धड़कता रहता है। यह एक साल में तीन करोड़ साठ बार धड़कता है और चाहे आप जागे या सोए, यह जीवन भर यही करता रहता है। यह साठ हज़ार मील लंबी सिराओं, धमनियों और नसों में आपके खून को शुद्ध करता है। यह हर साल छह लाख गैलन खून को पंप करता है। इंसान आज तक ऐसी मशीन नहीं बना पाया है। इसे एक और वरदान माने।
क्या तुम्हें कोढ़ हो गया है? क्या लोग तुम्हें आते देखकर डर जाते हैं और दूर भागते हैं? नहीं, आपकी त्वचा साफ़ है और यह अद्भुत कृति है। आपको सिर्फ़ इसका ध्यान रखना होता है। इस पर साबुन और तेल लगाकर इसे साफ़ रखना होता है। समय के साथ साथ मज़बूत से मज़बूत लोहे पर भी दाग लग जाएँगे और उस पर जंग लग जाएगी, परंतु आपकी त्वचा के साथ ऐसा नहीं होगा। आखिरकार मज़बूत से मज़बूत धातु भी घिस जाएगी, परंतु वह परत नहीं घिसेगी जो मैंने आपके चारों तरफ़ बनाई है। यह अपने आप को लगातार नया करती रहेगी। पुरानी कोशिकाओं की जगह पर नई कोशिकाएँ आती रहेंगी। जिस तरह कि आप पुराने के जगह नए बन जाएँगे, इसे एक और वरदान माने। क्या तुम्हारे फेफड़े में कोई गड़बड़ है? क्या जीवन भरी सांस को तुम्हारे शरीर में जाने के लिए संघर्ष करना पड़ता है? नहीं। आपने अपने चारों तरफ़ इतना प्रदूषण भरा माहौल बना लिया है कि इसके बावजूद आपके फेफड़े आपके शरीर में आराम से ऑक्सीजन ले जाते हैं। आपके फेफड़े 60 करोड़ मांस की परतों तक ऑक्सीजन ले जाते हैं और अशुद्ध गैसों को शरीर से बाहर निकालते हैं। इसे एक और वरदान माने। क्या तुम्हारे खून में गड़बड़ है? क्या इसमें पानी मिला हुआ है? या पस पड़ा हुआ है? नहीं। आपके पाँच क्वार्ट खून में 22 ट्रिलियन रक्त कोशिकाएँ हैं और हर कोशिका में करोड़ों अणु है और हर अणु एक सेकंड में एक करोड़ बार हिल रहा है। हर सेकंड आपकी 20 लाख रक्त कोशिकाएँ मरती है और 20 लाख नई कोशिकाएँ ज़िंदा होती है और यह आपके जीवन के प्रारंभ में होता आ रहा है। यह हमेशा आपके भीतर होता रहा है। अब यह आपके बाहर भी होगा। इसे एक और वरदान माने। क्या तुम्हारा दिमाग कमज़ोर है? क्या तुम सोच नहीं सकते? नहीं, आपका मस्तिष्क इस ब्रह्मांड की सबसे जटिल रचना है। मैं जानता हूँ, तीन पौंड के इस मस्तिष्क में तेरह बिलियन नर्व सेल्स हैं। आपके मस्तिष्क में इतनी कोशिकाएँ हैं कि यह संख्या धरती पर रहने वाले इंसानों से तीन गुना ज़्यादा है। आपकी हर अनुभूति यहाँ पर दर्ज होती है। हर आवाज़, हर स्वाद, हर गंध, हर काम, यानी बचपन से लेकर आज तक आपको जो भी अनुभव हुए हैं, वे सब यहाँ पर दर्ज होते हैं। मैंने आपकी कोशिकाओं में एक हज़ार बिलियन बिलियन प्रोटीन अणु भी लगा रखे हैं।
आपके जीवन की हर घटना आपके याद करते ही आपको याद आ सकती है। और आपके शरीर पर नियंत्रण करने के लिए मैंने 40 लाख दर्द की अनुभूति देने वाली संरचनाओं को भी रचा है। पाँच लाख स्पर्श सूचक लगाए हैं और दो लाख ताप सूचक भी लगाए हैं। किसी देश का सोना भी इतनी हिफाजत से नहीं रखा जाता होगा जितनी हिफाजत से मैंने आपको रखा है। विश्व के सात आश्चर्य भी आपसे बड़े आश्चर्य नहीं है। आप मेरी सबसे सुंदर और श्रेष्ठ रचना है। आप में इतनी आणविक ऊर्जा है कि आप विश्व के बड़े शहरों को नष्ट कर सकते हैं और इन्हें फिर से बना सकते हैं। क्या आप गरीब हैं? क्या आपकी जेब में सोना या चांदी नहीं है? नहीं, आप अमीर हैं। हमने अभी आपकी दौलत को गिना है। इस सूची को ध्यान से पढ़ें। वरदानों को एक बार फिर से गिनें। अपनी संपत्ति का हिसाब लगाएँ। आपने खुद के साथ धोखा क्यों किया? आप क्यों रोए कि आपके पास कुछ भी नहीं है और मानवता के सारे वरदान आपसे छिन चुके हैं? आप इस मुगलाते में क्यों रहे कि आप अपनी ज़िंदगी को बदलने में सक्षम नहीं हैं? क्या आप में प्रतिभा, योग्यता, सुख, अनुभूति और गर्व नहीं है? क्या आप में आशा नहीं है? आप अंधेरे कोने में अपने सिर को क्यों छुपाए हुए हैं? आप क्यों दुबके हुए हैं? आप क्यों हारे हुए राक्षस की तरह अफसोस कर रहे हैं? आप क्यों भयावह नर्क में जाने के लिए तैयार खड़े हैं? आपके पास इतना कुछ है, आपके वरदान आपके प्याले से छलक पड़ रहे हैं और आपको उन वरदानों का एहसास ही नहीं है। जिस तरह कोई पिता अपने बच्चों को लाड़ प्यार से बिगाड़ देता है, उसी तरह मैंने तुम्हें उदारता से और लगातार दिया है। मुझे जवाब दो, खुद को जवाब दो। कोई भी बूढ़ा और बीमार, कमज़ोर और लाचार आदमी उन वरदानों को हासिल करने के लिए अपनी तिजोरी में भरा सारा पैसा लुटा देगा, जिन्हें आप इतने हल्केपन से ले रहे हैं। सुख और सफलता के इस पहले रहस्य को जानें कि आपके पास इस वक्त वह सब कुछ है जो महान गौरव हासिल करने के लिए ज़रूरी है। यह सब चीज़ें आपका खजाना है, आपके औज़ार हैं, जिनकी मदद से आप आज से नए और बेहतर जीवन की नींव रखेंगे। इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ, अपने वरदान गिनो और जान लो कि तुम मेरी महानतम रचना हो। जीवित मृत्यु से वापस आने के लिए और विश्व का महानतम चमत्कार करने के लिए तुम्हें मेरा यह पहला नियम मानना होगा।
और गरीबी में सीखे हुए अनुभव के प्रति कृतज्ञ रहो, क्योंकि गरीब वह नहीं होता जिसके पास कम है, बल्कि वह होता है जिसे बहुत ज़्यादा चाहिए होता है। और सच्ची सुरक्षा उन चीज़ों में नहीं होती जो आपके पास हैं, बल्कि उन चीज़ों में होती है जिनके बिना आपका काम चल सकता है। वे बाधाएँ कहाँ हैं जिनकी वजह से आप असफल हुए हैं? वे केवल आपके मस्तिष्क में निवास करती है। अपने वरदानों को गिने। और दूसरा नियम भी पहले नियम की ही तरह है। अपनी दुर्लभता को साबित करें। आपने खुद को एक कुम्हार के आँगन में जीने के लिए विवश कर लिया है और आप वहीं पर पड़े हुए हैं। आप अपनी असफलता के लिए खुद को माफ़ नहीं कर पाते। आप अपने आप से नफरत करके, अपने आप को दोष देकर, अपने आप को मिटाए दे रहे हैं। आप खुद के और दूसरों के खिलाफ किए गए अपराधों को लेकर खुद से नफरत कर रहे हैं और खुद को नष्ट कर रहे हैं। क्या आप दुविधा में नहीं हैं? क्या तुम्हें आश्चर्य नहीं होता कि मैं तुम्हारी असफलताओं, तुम्हारे अपराधों, तुम्हारे दयनीय व्यवहार को किस तरह क्षमा कर देता हूँ, जबकि तुम इसके लिए खुद को माफ़ नहीं कर पाते? मैं तुमसे यह बातें तीन कारणों से कह रहा हूँ। तुम्हें मेरी ज़रूरत है। तुम भेड़ों के झुंड की तरह एक भेड़ नहीं हो। तुम्हारा जन्म इसलिए नहीं हुआ है कि तुम औसत जीवन के सूखे चारागाह में विनाश की तरफ़ आगे बढ़ो और तुम एक महान दुर्लभ रचना हो। रेब्रा की पेंटिंग या डेगॉस की कांसे के मूर्ति या स्ट्रेडिवेरियस के वायलिन या शेक्सपियर के नाटक के बारे में विचार कीजिए। यह सब दो कारणों से बहुमूल्य हैं। उनके बनाने वाले बेहद प्रतिभाशाली थे और वे संख्या में बहुत थोड़े थे। परंतु सभी विधाओं में प्रतिभाशाली लोग एक से अधिक संख्या में रहे हैं। इस तर्क के आधार पर आप इस धरती पर रहने वाले सबसे मूल्यवान खजाने हैं, क्योंकि आप जानते ही हैं कि आपको किसने बनाया है और यह भी कि आप अपनी तरह के एकमात्र इंसान हैं। सत्तर बिलियन लोग आज तक इस धरती के शुरू होने के समय से इस पर रह चुके हैं, परंतु पूरी तरह आप जैसा कोई व्यक्ति यहाँ कभी नहीं रहा। न ही विश्व के अंत तक बिल्कुल आप जैसा कोई दूसरा व्यक्ति भविष्य में होगा। आपको अपने दुर्लभ होने का ज्ञान ही नहीं है। आपकी नज़र में इसका कोई महत्व नहीं है। कम से कम आपने अभी तक यह साबित नहीं किया है। परंतु आप यह जान लें कि आप इस संसार में सबसे दुर्लभ वस्तु हैं। अत्यधिक प्रेम के क्षण में आपके पिता से प्रेम के अनगिनत बीज प्रवाहित हुए थे, जो संख्या में 400 मिलियन से अधिक थे। यह सभी आपकी माँ के शरीर में तैरे और मर गए। सभी एक को छोड़कर आप।
केवल आप ही अपनी माँ के शरीर की नर्म आंच में बचे रहे और अपने साथी को ढूंढते रहे। यानी आपकी माँ की एक कोशिका को, जो इतनी छोटी थी कि एक एकॉर्न के छिलके में 20 लाख कोशिकाएँ समा जाए। परंतु अत्यंत विषम और असंभव सी नज़र आने वाली परिस्थितियों में भी अंधेरे और विनाश के उस बृहद समुद्र में आप लगन से तैरते रहे। आपने अपनी साथी कोशिका को ढूंढ ही लिया। आप उसके साथ जुड़ गए और आपने एक नया जीवन शुरू किया। आपका जीवन। आप यहाँ आए और हर बच्चे की तरह आप भी अपने साथ मेरा यह संदेश लेकर आए कि मानवता की तरफ़ से मैं अभी निराश नहीं हुआ हूँ। दो कोशिकाओं से मिलकर एक चमत्कार बन गया। दो कोशिकाएँ जिनमें से हर एक में तेईस क्रोमोजोम थे और हर क्रोमोजोम में सैकड़ों जीन्स थे, जिन्होंने आपके हर लक्षण को निर्धारित किया। आपकी आँखों के रंग से लेकर आपके आकर्षण तक और आपके मस्तिष्क के आकार तक सब कुछ तय किया। आपके पिता के 40 करोड़ शुक्राणुओं से, किसी भी एक शुक्राणु से और आपकी माँ और पिता के क्रोमोसोम के सैकड़ों जीन्स के द्वारा मैं तीन लाख बिलियन इंसानों की रचना कर सकता था, जो सभी एक दूसरे से अलग होते। परंतु मैंने किसकी रचना की? आपकी। अपने आप में अनूठे, दुर्लभ से भी दुर्लभ। एक बेशकीमती खजाना, जिसमें मस्तिष्क और भाषा और गति और स्वरूप और कार्यों के वे गुण थे, जो न तो आज तक किसी में हुए हैं, न आज हैं, न ही भविष्य में होंगे। जब आपकी कीमत किसी सम्राट के खजाने से भी ज़्यादा है तो फिर आप अपने आप को सिक्कों में क्यों तोलते हैं? आपने उन लोगों की बात क्यों सुनी जिन्होंने आपको नीचा दिखाया? और इससे भी बुरी बात यह है कि आपने उनका विश्वास क्यों किया? मेरा कहाँ मानो? अपनी दुर्लभता को अंधेरे में मत छुपाओ, इसे सामने लाओ, दुनिया को दिखा दो। उस तरह चलने की कोशिश मत करो जिस तरह तुम्हारा भाई चलता है। उस तरह बोलने की कोशिश मत करो जिस तरह तुम्हारा लीडर बोलता है। औसत दर्जे के इंसानों की तरह श्रम मत करो, किसी दूसरे की तरह कोई काम मत करो, कभी नकल मत करो, क्योंकि हो सकता है कि आप जिसकी नकल कर रहे हैं वह बुरा आदमी हो। और याद रहे, जो बुराई की नकल करता है वह हमेशा अपने मॉडल से भी आगे निकल जाता है, जबकि जो भलाई की नकल करता है वह हमेशा अपने मॉडल से पीछे रहता है। किसी की नकल मत करो, आप अपने जैसे ही रहें। अपनी दुर्लभता को दुनिया के सामने साबित करें और दुनिया आप पर सोने की बारिश कर देगी। यह दूसरा नियम है, अपनी दुर्लभता को साबित करें। और अब आपके पास दो नियम हो गए, अपने वरदानों को गिनें, अपनी दुर्लभता को साबित करें।
आप में कोई कमी नहीं है, आप औसत नहीं हैं। आप सिर हिला रहे हैं, आप मुस्कुराने पर विवश हो रहे हैं। आप मान रहे हैं कि आपने खुद को धोखा दिया है। अब आपकी अगली शिकायत की तरफ़ आते हैं। अवसर कभी आपके दरवाजे पर दस्तक नहीं देता। मेरी बात मानो और ऐसा होगा, क्योंकि अब मैं तुम्हें हर काम में सफलता का नियम बताने जा रहा हूँ। कई सदी पहले यह नियम आपके पितामहों को पहाड़ की चोटी से दिया गया था। कुछ ने नियम का पालन किया और उनके जीवन में सुख, सफलता, स्वर्ण और मन की शांति के फल मिले। ज़्यादातर लोगों ने उस नियम को अनसुना कर दिया, क्योंकि वे किसी चमत्कारी साधन की तलाश में थे। वे किसी टेढ़े शॉर्टकट की तलाश में थे, या फिर वे भाग्य नामक शैतान का इंतज़ार कर रहे थे कि वह आकर उन्हें जीवन में अमीर बनाएगा। वे व्यर्थ ही इंतज़ार करते रहे, जिस तरह की आप अब तक इंतज़ार करते रहे हैं, और वे रोए, जिस तरह की आप रोए थे, कि किस्मत उन पर इसलिए मेहरबान नहीं है क्योंकि यह मेरी इच्छा थी। यह नियम आसान है। युवक हो या बूढ़ा, भिखारी हो या राजा, श्वेत या अश्वेत, पुरुष या महिला, सभी इस रहस्य से लाभ उठा सकते हैं। सफलता कैसे हासिल की जाए, इस बारे में जितने भी नियम है, भाषण है और सिद्धांत है, उनमें से यही एक तरीका है जो आज तक कभी असफल नहीं हुआ। जो भी आपको अपने साथ एक मील चलने के लिए मजबूर करे, जो भी आपको अपने साथ एक मील चलने के लिए मजबूर करे, उसके साथ दो मील तक जाएँ। यह तीसरा नियम है। एक ऐसा रहस्य जो आपको इतनी अमीरी और शोहरत देगा जिसकी कल्पना आपने सपने में भी नहीं की होगी। एक और मील चलें। सफलता का एकमात्र निश्चित तरीका यह है कि आप आशा से अधिक और बेहतर सेवा प्रदान करें, चाहे आपका काम कोई भी हो। इतिहास गवाह है कि सभी सफल लोगों में यह आदत थी। इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि औसत दर्जे का इंसान बनने के लिए आपको केवल उतना ही काम करना चाहिए जितना कि आपसे कहा जाए या जितने काम की आपको तनख्वाह मिलती हो। आपको जितना वेतन मिल रहा है, अगर आप उससे ज़्यादा काम कर रहे हैं तो यह ना सोचे कि आपके साथ धोखा हो रहा है। जीवन में एक पेंडुलम होता है और आप जितना पसीना बहाएँगे, अगर उसका फल आपको आज नहीं मिलता तो वह पेंडुलम कल घूमेगा और आपको दस गुना फल आने वाले कल में मिलेगा।
औसत लोग एक और मील नहीं जाते, क्योंकि वे सोचते हैं कि ऐसा करना खुद को धोखा देना है। आपको अपनी तरफ़ से एक और मील चलने की पहल करना चाहिए। आपको इससे बचना नहीं चाहिए। आप इससे बच नहीं सकते। अगर आप इसे नजरअंदाज करेंगे, अगर आप उतना कम काम करेंगे जितना कि और लोग करते हैं तो अपनी असफलता के लिए आप खुद ही जिम्मेदार होंगे। अगर आप सेवा करेंगे तो आपको उसके बदले पुरस्कार मिलेगा। यह बात उसी तरह तय है, जिस तरह की यह बात कि आप यदि सेवा नहीं करेंगे तो आपको पुरस्कार नहीं मिलेगा। कारण और परिणाम, साधन और लक्ष्य, बीज और फल, इन्हें अलग नहीं किया जा सकता। परिणाम कारण में पहले से छुपा होता है, लक्ष्य साधन में छुपा होता है और फल हमेशा बीज में छुपा होता है। एक और मील चलें। अगर आपका मालिक कृतज्ञ है तो भी चिंता न करें, उसकी और अधिक सेवा करें और उसके बजाय आप यह मान लें कि आपका यह कर्ज मेरे नाम पर चढ़ा हुआ है, क्योंकि तब आप जान जाएँगे कि आपके हर मिनट, आपकी अतिरिक्त सेवा के हर कार्य का आपको पुरस्कार मिलेगा। और अगर आपको जल्दी पुरस्कार नहीं मिलता तो भी चिंता न करें, क्योंकि पुरस्कार जितनी देर से मिलेगा उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। और चक्रवृद्धि ब्याज पर चक्रवृद्धि ब्याज इस नियम का सबसे बड़ा लाभ है। आप सफलता को आदेश नहीं दे सकते, आप सिर्फ़ इसके काबिल बन सकते हैं। और अब आप जान गए हैं कि सफलता हासिल करने का महान रहस्य क्या है। एक और मील चलें। वह जगह कहाँ है जहाँ से तुम चिल्लाए थे कि कोई अवसर नहीं है? देखो, अपने चारों तरफ़ देखो। देखो, कल तुम आत्मदया के कचरे में किसी बौने की तरह पड़े हुए थे। अब आप सोने के गलीचे पर तनकर चल रहे हैं। कुछ भी नहीं बदला, सिर्फ़ आप बदले हैं, परंतु आप ही तो सब कुछ हैं। आप मेरे महानतम चमत्कार हैं। आप विश्व के महानतम चमत्कार हैं। और अब सुख और सफलता के तीन नियम आपके पास हैं। अपने वरदानों को गिने, अपनी दुर्लभता को साबित करें। एक और मील चलें। अपनी प्रगति को लेकर उतावले न हो, धीरज रखें। कृतज्ञता से वरदान गिनने में, गर्व से अपनी दुर्लभता साबित करने में, एक और मील चलने में समय लगता है। यह काम पलक झपकते ही नहीं हो जाते, परंतु जो आपको बहुत अधिक मुश्किलों के बाद हासिल होता है, आप उसे लंबे समय तक संभाल कर रखते हैं। याद रखें, जिन्हें दौलत विरासत में मिलती है उन्हें इसका महत्व समझ में नहीं आता, परंतु जो लोग खुद की मेहनत से दौलत बनाते हैं, वे इसे ज़्यादा संभाल कर रखते हैं और अपने नए जीवन में प्रवेश करते समय डरे नहीं। हर महान काम के साथ कुछ ना कुछ जोखिम होता है। अगर आप चाहें कि आपको एक चीज़ मिल जाए और दूसरी चीज़ से आप बच जाए तो ऐसा नहीं हो सकता। अब आप जान चुके हैं कि आप एक चमत्कार हैं और चमत्कार में कोई डर नहीं होता। गर्व करो। आप किसी लापरवाह रचयिता की क्षणिक सनक का परिणाम नहीं है, जो जीवन की प्रयोगशाला में प्रयोग कर रहा था। आप उन शक्तियों के गुलाम नहीं हैं जिन्हें आप समझ नहीं सकते। आप किसी छोटी मोटी शक्ति के नहीं, बल्कि मेरी शक्ति की अभिव्यक्ति हैं। किसी दूसरे के प्रेम के नहीं, बल्कि मेरे प्रेम की अभिव्यक्ति हैं। आपको किसी उद्देश्य के लिए बनाया गया है। मेरे हाथ के स्पर्श को महसूस करो। मेरे शब्दों को सुनो। तुम्हें मेरी ज़रूरत है और मुझे तुम्हारी ज़रूरत है। हमें दुनिया को फिर से बनाना है और अगर इसमें चमत्कार की ज़रूरत है तो इससे हमें क्या परेशानी है? हम दोनों ही चमत्कार हैं और अब हम एक साथ हैं। मैंने उस दिन से तुम में आस्था कभी नहीं खोई, जब मैंने तुम्हें एक बड़ी लहर से बुना और रेगिस्तान में तुम्हें उतार दिया। अगर तुम समय का हिसाब लगाओ तो यह 500 मिलियन साल पहले की बात थी। कई मॉडल, कई आकारों प्रकारों के बाद मैं तीस हज़ार साल पहले तुम्हारे निर्माण में पूर्णता तक पहुँचा। मैंने इसके बाद इतने सालों में तुम में सुधार करने का कोई प्रयास नहीं किया, क्योंकि चमत्कार को मैं किस तरह सुधार सकता था। देखने में तुम अद्भुत थे और मैं तुम्हें देखकर खुश होता था। मैंने तुम्हें यह दुनिया दी और तुम्हें यहाँ का शासक बनाया। तुम अपनी पूरी संभावना तक पहुँच सको, इसके लिए मैंने तुम पर अपना हाथ रखा और तुम्हें ऐसी शक्तियाँ दी जो ब्रह्मांड में किसी दूसरे प्राणी के पास नहीं है। मैंने तुम्हें सोचने की शक्ति दी, मैंने तुम्हें प्रेम करने की शक्ति दी, मैंने तुम्हें इच्छा करने की शक्ति दी, मैंने तुम्हें हंसने की शक्ति दी, मैंने तुम्हें कल्पना करने की शक्ति दी, मैंने तुम्हें रचना करने की शक्ति दी, मैंने तुम्हें योजना बनाने की शक्ति दी, मैंने तुम्हें बोलने की शक्ति दी, मैंने तुम्हें प्रार्थना करने की शक्ति दी। तुम पर मेरे गर्व की कोई सीमा नहीं थी। तुम मेरी सबसे बेहतरीन रचना थे, मेरा महानतम चमत्कार, एक संपूर्ण जीता जागता प्राणी, एक ऐसा प्राणी जो किसी भी मौसम के हिसाब से ढल सकता था, किसी भी कठिनाई और चुनौती का सामना कर सकता था, जो मेरे हस्तक्षेप के बिना अपनी खुद की तकदीर बना सकता था।
जो केवल सहज ज्ञान से नहीं, बल्कि विचार और चिंतन से किसी अनुभूति या एहसास में यह फैसला कर सकता था कि उसके लिए और सारी मानवता के लिए कौन सा कार्य सर्वश्रेष्ठ रहेगा। अब हम सफलता और सुख के चौथे नियम पर आते हैं, क्योंकि मैंने तुम्हें एक और शक्ति दी है। इतनी महान शक्ति जो मैंने अपने देवदूतों को भी नहीं दी। मैंने तुम्हें चुनने की शक्ति दी। इस उपहार से मैंने तुम्हें अपने देवदूतों से भी ऊपर स्थान दिया, क्योंकि देवदूत पाप का मार्ग चुनने के लिए स्वतंत्र नहीं है। मैंने तुम्हें अपने भाग्य पर पूरा नियंत्रण दिया। मैंने तुम्हें खुद अपनी स्वतंत्र इच्छा से अपना रास्ता निर्धारित करने की स्वतंत्रता दी। तुम न तो स्वर्ग के थे, न धरती के, बल्कि तुम अपनी इच्छा के अनुसार अपने आप को बनाने के लिए स्वतंत्र थे। तुम्हारे पास यह स्वतंत्रता थी कि तुम चाहो तो निकृष्ट प्राणियों की तरह पतन के मार्ग पर चलो। साथ ही तुम में आत्मा के ज्ञान की वह शक्ति भी थी जो तुम्हें दैवीय शक्तियों वाले ऊंचाई के मार्ग पर ले जा सकती थी। मैंने तुम्हारी महान शक्ति, चुनाव करने की शक्ति को कभी वापस नहीं लिया। तुमने इस प्रबल शक्ति का कैसा प्रयोग किया? अपनी तरफ़ देखो, जरा सोचो, अपनी ज़िंदगी में तुमने क्या चुना था? और उन कटु क्षणों को याद करो, जब तुम घुटने टेक कर यह प्रार्थना करते थे कि काश तुम्हें एक बार फिर से चुनने का मौका मिल जाए। जो गुजर गया, उसे गुजर जाने दो। और अभी तो तुम जान लो कि सुख और सफलता का चौथा महान नियम यह है, अपनी चुनाव करने की शक्ति का समझदारी से इस्तेमाल करो। नफरत करने के बजाय प्रेम का चुनाव करो। रोने के बजाय हंसने का चुनाव करो। नष्ट करने के बजाय रचने का चुनाव करो। बुराई करने के बजाय तारीफ़ करने का चुनाव करो। चोट पहुँचाने के बजाय मरहम लगाने का चुनाव करो। चोरी करने के बजाय देने का चुनाव करो। काम टालने के बजाय काम करने का चुनाव करो। सड़ने के बजाय बढ़ने का चुनाव करो। साप देने के बजाय प्रार्थना करने का चुनाव करो। मरने के बजाय ज़िंदा रहने का चुनाव करो। अब तुम जान गए होगे कि तुम्हारे दुर्भाग्य मेरी इच्छा से नहीं आए, क्योंकि सारी शक्ति तो तुम्हारे ही पास थी। जिन विचारों और कर्मों की वजह से तुम कचरे के ढेर पर पड़े हुए थे, वे सभी तुम्हारे ही थे, मेरे नहीं थे। तुम्हारी छोटी प्रकृति के मान से मेरे शक्तिशाली उपहार बहुत बड़े साबित हुए। अब तुम ऊँचे और समझदार हो गए हो, और अब इस धरती के सभी फल तुम्हें मिलना चाहिए।
यह जान लो कि तुम आदमी ही नहीं हो, बल्कि महान आदमी बन सकते हो। तुम में महान चमत्कार करने की क्षमता है। तुम्हारी संभावना असीमित है। मेरी बनाई इस सृष्टि में तुम्हारे अलावा किस दूसरे प्राणी ने अग्नि को अपना गुलाम बनाया है? किसने गुरुत्वाकर्षण को जीता है? किसने आसमान को चीरा है? किसने बीमारी और महामारी और अकाल को जीता है? अपने आप को फिर कभी छोटा मत समझना। ज़िंदगी के बचे खुचे टुकड़ों से कभी संतुष्ट मत होना। आज के बाद कभी अपनी प्रतिभा को मत छिपाना। उस बच्चे को याद करो जो कहता है, जब मैं बड़ा बच्चा बन जाऊँगा। और उसके बाद बड़ा बच्चा कहता है, जब मैं और बड़ा हो जाऊँगा। और जब वह बड़ा हो जाता है, तब वह कहता है, जब मेरी शादी हो जाएगी। और शादी के बाद क्या होता है? इसके बाद वह विचार बदलकर यूँ हो जाता है, जब मैं रिटायर हो जाऊँगा। और फिर रिटायरमेंट आता है और वह पलटकर अपने पिछले जीवन की तरफ़ देखता है। वह पछताता है और सोचता है कि उसने कितने सारे अवसर गवा दिए और अब उसके हाथ में कुछ भी नहीं बचा। इस दिन का आनंद लो। आज ही, कल भी और परसों भी। तुमने दुनिया का सबसे महान चमत्कार कर दिखाया है। तुम जीवित मृत्यु से वापस लौट आए हो। अब तुम कभी आत्मदया से पीड़ित नहीं रहोगे और हर नया दिन तुम्हारे लिए चुनौती और आनंद लेकर आएगा। तुम्हारा फिर से जन्म हुआ है, परंतु पहले की तरह तुम असफलता और निराशा या सुख और सफलता में से किसी एक का चुनाव कर सकते हो। चुनाव तुम्हारा है। चुनाव पूरी तरह से तुम्हारा है। मैं पहले की तरह सिर्फ़ देख सकता हूँ, गर्व से या दुख से। सुख और सफलता के इन चार नियमों को याद रखना। अपने वरदानों को गिने, अपनी दुर्लभता को साबित करें, एक और मील चले, अपनी चुनाव की शक्ति का समझदारी से इस्तेमाल करें। और हाँ, इन चारों नियमों के साथ एक बात और, इन सभी को प्रेम से करें। यह प्रेम आपके लिए हो, बाकी लोगों के लिए हो और मेरे लिए हो। अपने आँसू पोंछ डालिए, आगे हाथ बढ़ाइए, मेरा हाथ पकड़िए और सीधे खड़े हो जाइए। आप जिन कब्र के कपड़ों में बंधे हुए हैं, उनके बंधन से मैं आपको मुक्त करता हूँ। इस दिन मैं आपको यह प्रमाण पत्र देता हूँ। आप इस दुनिया के सबसे महान चमत्कार हैं।
लेसन इलेवन। मैं सोचता हूँ कि ऑफ़िस में क्रिसमस की जो पार्टियाँ होती हैं, वो नहीं होना चाहिए। परेशान आदमी अपना गम गलत करने के लिए इस दिन थोड़ा ज़्यादा पी लेता है और तमाशा खड़ा कर देता है, लड़ता झगड़ता है या फिर बेहोशी की हालत में कार चलाकर अपनी या किसी दूसरे की जान ले लेता है। इस तरह की घटनाओं को रोकने का कोई तरीका नहीं है। वह बेचारा अपनी कुंठाओं, दमित इच्छाओं और दुख के कारण ज़्यादा पी लेता है। मैं जानता हूँ, मैंने भी यही मूर्खता दो बार की है, बहुत पहले। इसके अलावा ठंडी बत्तख ऑफ़िस के गलीचे पर अपने स्थायी निशान छोड़ जाती है, जिसे किसी प्रकार पूरी तरह साफ़ नहीं किया जा सकता। हर साल मैं संकल्प लेता हूँ, आमतौर पर क्रिसमस के बाद, कि पहले कार्य दिवस पर, कि अब हमारे ऑफ़िस में पार्टी नहीं होगी। हम मूर्खतापूर्ण ढंग से खर्च करने के बजाय इस पैसे को किसी जरूरतमंद परिवार को दान में दे देंगे। और हर साल जब पार्टी मनाने की योजना बनाने वाली समितियाँ बनती है तो मैं कमज़ोर पड़ जाता हूँ और बिना विरोध के हार मान लेता हूँ और ऐसा होने देता हूँ। इसलिए जब रिकॉर्ड प्लेयर पर खराब आवाज़ में व्हाइट क्रिसमस गीत की धज्जियाँ उड़ रही थी तो मैंने दो पैग पिए और मुस्कुराने की कोशिश की। फिर मैं चहलकदमी करने लगा। लोगों के कंधों पर हाथ रखते हुए और गाल चूमते हुए मैं अपने आप को किसी जासूस की तरह महसूस कर रहा था। मैं बार बार खुद को तसल्ली दे रहा था कि सभी लोग सही सलामत घर पहुँच जाएँगे और वे रास्ते में और शराब पीने के लिए नहीं रुकेंगे, न ही ज़्यादा शराब पीकर गाड़ी चलाने के लिए पुलिस उन्हें रोकेगी। आखिर शराब खत्म हो गई और ऑफ़िस जल्दी ही खाली हो गया। पीछे इतना सारा कचरा पड़ा था जो तभी हट सकता था जबकि मैं सफ़ाई करने वाले आदमी को 20 डॉलर का नोट देता। मैंने 20 डॉलर के नोट को पहले ही क्रिसमस कार्ड के साथ पैट की डेस्क पर रख दिया था, जहाँ सफ़ाई करने वाले की नज़र निश्चित रूप से पड़ जाए। मैं शराब के अपने आखिरी गिलास को अपने ऑफ़िस में लेकर गया। मैं थककर सोफे पर बैठ गया। गिलास को मैंने मेज पर रख दिया। गिलास को घूरते समय मैं जैसे सम्मोहित हो गया। साइमन, हमने सेरी के जो गिलास इकट्ठे भरे थे और खाली किए थे, साइमन साइमन तुम कहाँ हो? अचानक मैंने एक फैसला किया और अपने डेस्क पर गया। मैंने अपने टेलीविज़न इंडेक्स गैजेट पर एक बटन दबाया और फ्रेड फेल का नंबर लगाया। जब मैंने कहा, हैप्पी क्रिसमस तो वह तत्काल मेरी आवाज़ पहचान गया। ऑग, तुम्हारी आवाज़ सुनकर कितना अच्छा लग रहा है। तुम कैसे हो? शिकागो का मौसम कैसा है? यहाँ पर बर्फ़ गिर रही है। यहाँ पर दो दिन से पानी गिर रहा है। मुझे लग रहा है जैसे लॉन्ग आइलैंड डूबने वाला है।
तो मियामी की तरफ़ चले जाओ। मुझे लगता है कि अब देर हो चुकी है और तुम्हारे क्या हाल है? हमारे यहाँ ऑफ़िस की क्रिसमस पार्टी अभी हाल ही में खत्म हुई है और तुमने कुछ पैग पी लिए और थोड़े भावुक हो गए और तुम्हें अपने पुराने प्रकाशक की याद आ गई। यह सब तो सही है, परंतु एक और कारण भी है। क्या? मैं एक और पुस्तक लिखने के लिए तैयार हूँ। मुझे यकीन नहीं होता। मैं तो यह सोचने लगा था कि तुम पैसे गिनने में इतने व्यस्त हो गए हो और गौर विडाल की तरफ़ इतने टॉक शो में इतने व्यस्त हो गए हो कि तुम्हारे पास अब और लिखने की फुर्सत ही नहीं है। तुम क्या करना चाहते हो? पुस्तक किस बारे में है? मैं तुम्हें नहीं बताऊँगा। मैं इसे किसी तरह से नहीं समझा सकता, न तो फ़ोन पर, न ही आमने सामने की मुलाकात में। मैं बस इसे लिखने जा रहा हूँ। क्या तुमने इसका टाइटल सोचा है? The greatest miracle in the world. मुझे यह पसंद आया। यह महान चमत्कार क्या है? यह सब मत पूछो। क्या यह the greatest salesman in the world की तरह ही है? उससे भी बढ़िया। मुझे इसमें कल्पना की उड़ान नहीं भरना पड़ेगा। ठीक है ऑग, मैं जानता हूँ कि तुम पर दबाव डालने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। तुम्हें कॉन्ट्रैक्ट चाहिए। कोई जल्दी नहीं है। जब भी तुम ठीक समझो। शर्तें पहले की तरह होगी। ठीक है। मेरे पास किताब कब तक आ जाएँगी? 31 जनवरी 1975 लिख लीजिए। इसका मतलब है आज से एक साल और एक महीने बाद। तुम्हें इतना लंबा समय चाहिए? हाँ। ठीक है, इसे पक्का समझो। हमारा रिश्ता कितना अच्छा है। मुझे हैरत होती है कि कितने प्रकाशक इस तरह पुस्तकों के कॉन्ट्रैक्ट देते होंगे, जबकि उन्हें यह भी पता नहीं होगा कि वे क्या खरीद रहे हैं। मिलर के प्रकाशक, वेलेस के प्रकाशक, अपडाइक के प्रकाशक, फाउल्स के प्रकाशक, मिशनर के प्रकाशक, हैरियट के प्रकाशक। मेरी क्रिसमस ऑग। तुम्हें भी Fred, I love you, I love you too. जब मैं ऑफ़िस से बाहर निकला तो बाहर बहुत अंधेरा था। बर्फ़ अब भी गिर रही थी और मैं पार्किंग स्थल तक अपने पैरों के निशान छोड़ता हुआ गया। मुझे अपने भीतर एक जलते हुए खालीपन का एहसास हुआ और मैं जानता था इसका कारण क्या था। पार्किंग स्थल के पार मैं उस अपार्टमेंट को देख सकता था जहाँ मैंने इतने सुखद घंटे गुजारे थे। गिरती हुई बर्फ़ में यहाँ वहाँ रोशनी की चमक दिखाई दे रही थी। इस समय तक हम लोग एक दूसरे को मेरी क्रिसमस कह रहे होते और गिलास टकरा रहे होते और उसकी सुंदर आवाज़ मेरे कानों में टकरा रही होती जब उसने मेरे खरीदे हुए तोहफे को खोला होता। साइमन, साइमन, मुझे तुम्हारी याद आ रही है, मुझे तुम्हारी बहुत याद आ रही है। मैं ज़ोर से बोल रहा था, हवा से और गिरती हुई बर्फ़ से।
फिर मैं उन आंसुओं और सिसकियों से लड़ने लगा जो अंदर से बाहर निकलने की कोशिश कर रही थी। मैं पूरी तरह अकेला था और मैं हार गया। मैंने अपनी कार की चाबियाँ टटोली और दरवाजे को खोला। मैंने चाबी को लगाया, तभी अचानक मेरे मन में इच्छा हुई कि एक और पैग पी लिया जाए, परंतु मैं जानता था कि क्या होगा। एक पैग की जगह बीस पैग हो जाएँगे। और चाहे मैं कितने ही बार में क्यों ना चला जाऊँ, मुझे साइमन कहीं नहीं मिलेगा। मैंने अपनी कार को पीछे किया और बाहर के दरवाजे की तरफ़ तेज़ी से काटा। इसके टायर ताजी गिरी बर्फ़ पर आवाज़ करते हुए चल रहे थे। मैंने अपनी खिड़की खोली और अपनी चाबी को गेट खोलने के छेद में घुमाया। गेट खुल गया और आसमान की तरफ़ उठ गया। मैंने गियर बदले और गेट के नीचे से होता हुआ बाहर निकल आया। मेरी कार की हेडलाइट दूसरी मंजिल के अपार्टमेंट की खिड़की पर पड़ी, जहाँ अंधेरा था। मैंने अपनी आँख झपकाई और अपने सिर को हिलाया। मैंने दोबारा देखा। मेरी हेडलाइट की रोशनी एक बार फिर खिड़की में रखे बॉक्स पर पड़ी। ओ गॉड! बॉक्स में एक पौधा लगा हुआ था, जो गिरती हुई बर्फ़ में भी लहरा रहा था। एक सुंदर पौधा, एक ब्लू रिबन पौधा, एक लाल कांच का जेरेनियम। मैं आशा करता हूँ कि यह किताब आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। और अगर अच्छी नहीं लगी तो हो सकता है कि मेरे बोलने की शैली से ही अच्छी नहीं लगी होगी, क्योंकि ऑग मंडिनो ने सचमुच बहुत ही ज़बरदस्त बुक लिखी है। और मैं आपसे आग्रह करता हूँ कि अगर सच में आपको ये बुक बहुत ही अच्छी लगी तो आप ये बुक खरीद कर ऑग मैंडिनो को मोटिवेट करो, जिससे वो इससे भी बेहतरीन किताब लिखें। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा, आप वहाँ से भी जाके ये बुक खरीद सकते हो। और अगर आप प्रार्थना करते हो या प्रार्थना में बिलीव करते हो तो एक बार ऑग मैंडिनो के लिए भी प्रार्थना करना। Thank you.